हेलो दोस्तों पुछली हम लोग बात कर रहे थे NCEIT बुक्स के बारे में ठीक है तो इसमें किलाफ सिक्स की छचचचटवीगी हम लोग ने सामाजिक एवं राजनितिक जीवन भाग एक को देख लिया था और आप याद रखिए आपकी जितनी भी NCEIT से समधित लेक्चर होंगे वो सभी आपको NCEIT किताबों का फून कबरेज के नाम से जो आपकी पिलिलिट सुची है उसी में डले हुए है तो इसमें पढ़ने वाले हैं हम लोग हमारा अदीद क्या है हमारा अदीद सामालिक बिग के लिए है थियास की पुष्ट अगे ठीक है याद रखिए कच्छा अठी तक मैं तो यही सिलाए दूँगा या आप एक कहानी की तरह सुनी है यह से क्योंकि इसमें ना तो समझने लाइक कुछ है उना ही समझने लाइक कुछ है बहुत ही सीधे सिंपल सब्दों में लिखी ही ही है और एक-दो बार पढ़ने या सुनने से अपने आप समझ में आ जाएगा किसी को तुम्हें समझाने की जरूरत नहीं है तो हम लोग देखते हैं इसमें पढ़ना क्या क्या है यह देख लीजे भारत का समीधान वोद्देशी का हम भारत के लोग भारत को संपूर प् राज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नाग्रेकों को सामाजिक, आल्थिक, राजनितिक, न्याय, विचार, अभिवेक्ति, विश्वास, धरम और उपासना की सुदंता, पितिष्ठा और आउसर की समता प्रात कराने के लिए तथा उन सम्में बैक्ति की गरिमा, प्राता सुनिष्चित कराने करने बाली बंदूता बढ़ाने के लिए दरोड संकल्प होकर अपनी सम्मिधान सभा में आश्तारी 26 नवंबर 1929 को एंतत द्वारा इस सम्मिधान को अंगीकित, अधिनेमित और आत्मा फिल्ट करते हैं, याद रखें, याको कंठस्त याद हो अच्छिए, याद रखें, आपका 26 नवंबर 1929 को समिधान लाग हो गया था, लेकिन फूर्ण तर ऐसे कुछ भाग हुए थे 26 नवंबर 1929 को, फूर्ण रूप से हुआ था 26 जनवरी 1950 को, ठीक? इसमें हम लोग देखेंगे, पढ़ ले न, यह हम लोग टेलीग्राम पर डाल देंगे, तो वहां से पढ़ती रहना, ठीक? पुरानी जो आपकी सामाजी एवं राजनेते जीवन भागे एक था, वह भी टेलीग्राम पर डाल दी, वहां से डाउनलोड करकर पढ़ती रहना, ठीक? तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे, विश्य सूची है आपकी, तो इसमें देखेंगे हम लोग क्या, कब और कहां कैसे? पर बात करेंगे दूसरे लेक्चर में आखेट, खाद संगर आये, सी भोजन उत्वादर, तक सफर जूरा आये, उसे देखेंगे, आरंबीक नगर देखेंगे हम लोग, क्या बताती है हमें कितावें और कब्रें, इनें भी देखेंगे, राज्य और राज्या और प्राची सहरत देखेंगे, ब्यापारी, राज्या और तीर्थ यात्रे देखेंगे, नई समराज, समराज और राज्य देखेंगे, इमारतें और चित और कितावें भी देखेंगे, इस वुष्टका में याद रखिए, पितेक अद्या में तुम्हारा फरिच्छा या बालिका द्व बात करो कुछ अध्या परिवासा दीगी तिथिया ठीक है तो यह आपकी क्रक्षा छटवी की किताब का नाम है हमारा दीथ फर्ष्ट इसमें पड़ेंगे हम लोग बात कर रहे हैं किताब का नाम है हमारा दीथ फर्ष्ट इसमें पड़ेंगे हम लोग फर्ष्ट अध्याएं क्या कब और किताब का नाम है हमारा दीथ फर्ष्ट इसमें पड़ेंगे हम लोग फर्ष्ट और कहां और कैसे ठीट रसीदा का सवाल रसीदा बैठी अख़वार पढ़ रही थी अचानस उसकी निगाह एक कुर्सी पर पढ़ी सौ साल पहले यह सोचने लगी कि कि सौ साल पहले वह सोचने लगी कि कोई कैसे जान सकता कि इतने बलतों पहले क्या हुआ था तो हम कैसे पता लगाएंगे याद रखना है आपको इसमें स्थमाजने लाइक कुछ भी नहीं है बहुत ही सेल्स अब्दों में लिखी गई है कक चार्ट भी तक की जो एंसी लेक्षर को या किताब को पढ़िए अपने आप आपके समझ में आ जाएगा ठीक कहानी की तरह पढ़ना है जिए कैसे पता लगाएं या जानने के लिए कल क्या हुआ था तुम रेडियो सुन सकते हो टेलिवीजन देख सकते हो या फिर आखवार पढ़ सकते हो साथ ही या जानने के लिए कि पिछले साल क्या हुआ था तुम किसी व्यपती से बात करते हो जिसे वो समय की इसमीती हो लेकर बहुत पहले क्या हुआ था यह कैसे जाना जा सकता है अधीत के बारे में हम क्या जान सकते अतीर के बारे में बहुत कुछ जानना जा सकता है, जैसे लोग क्या खाते थे, क्या कपड़ी बहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे, हम अखेटकों, सिकारियों, अखेटक का अरथ है यहां सिकारियों, पसुपाला कों, कृसकों, सासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, इक में नर्वदा-णदी का पता लगाओ कई लाग पहले, कई लाग वर्स पहले से लोग इस नदी के तठ पर रहते थे, यह रहने वाली आरंबिक लोगों में से कुछ गुसल संग्राहक थे, जो पास-पास के जंगलों की विसाल संपदा से पच्च थे, अपने भोजन के लिए विजडों, फलों तथा जंगलों के अ आखेट मतलब सिकार भी कलते थे, अब तुम यह आपकी नर्वदान थी, मद्वदेश से निकलती है, और आपकी अरब सागर में गिरती है, खंबात की गाड़ी में, ठीक है, देख लेते हैं अभी थोड़ा उपर देख लें, अब कुछ उत्तर पश्चम की सुलेमान और कि यारवसपूर, इस्तिरी पुरुस्न है, सबसे पहले गया हूं, तथा जो जैसी फसलों का जाना आरब किया, उन्होंने भेड़ वक्री, गाय, बेल, बेल जैसे फसलों को पात्तू बनाना शुरूं किया, यह लोग गाउं में रहते थे, उत्तरपूर में गारो, तथा मद् पहाड़ियां को पता लगाना है, यह कुछ अन्या से छित हैं, जहां किर्सी का विकास हुआ है, जहां सबसे पहले चावल उप जाया, गया है, बेस्थान बिंद के उत्तर में हैं, यह आपका, ओ महादीब का प्राक्तिक मानचित, यह आपकी कित्थर, सुलेमान, और यह है आपकी काबुल नदी, यह सभी पाकिस्तान में है, यह आपका पाकिस्तान परांथ है, पहले एक ही उगा करते थे, वो महादीब में सब, यह आपकी याद रखना, यही आपकी जेलम नदी है, चैनाब नदी है, और रावी नदी है, यह आपकी सतलर नदी है, व्यास नदी ह यह आपका थार मरोस्तल है, कुछ भारिस का पाकिस्तान में है, कुछ इंडिया में है, यह आपका हिमाला है, यहां से हिमाला है, यहां तक हिमाला है, यहां आपकी तिबबस से निकलती है ब्रंपुत्थ नदी है, यह गंगा में मिलके, बंगलादे से यह, अब करेंट की बात पहले तो पूरा महादीप्ता यहां आपका नैपाल है यह आपका भूटान है यह आपका म्यानमार है ठीक है तो यह गंगा आपकी उत्राखंड से निकलती है और यह आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरती है यह आपकी महानदी है यह भी बंगाल की खाड़ी में गिरती है ग सथपोडा है या रहतना सथपोडा रेंज जो नरवदा ओं तापती नदी के मदध में इस्थ जी तापती नदी भी आपकी मदधृस्रत में रहता है य्ज आपकी ओनाली हैका भंगाल गलती है इसे पूर विघाट होते हैं ठीक है और यह आपका अंधमान निकोभार दुए है यह आपका स्री रंका है पाभी चल्डंगरुद्वार अलग होता है ठीक है स्री रंका यह आपके लच्छतिव है यह आपका अरशहर लेallas ये देखेंगी लिया ठीक है यह याद रकी है तेर आगे बात करते हैं हम लोग मांचित पर सिंदू तखा इसकी सहाइक नदियों को पता लगाने का प्रयास करो सहाइक नदियां उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी जील में जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं गंगा और इसकी साहजव नदियां, सॉन का मार्म है, गंगा तथा इसकी सायक नदियां सोन का पतल लगा गंगा के दख्षण में इस नदियों के आसपास का चित प्राचीन काल में मगद परतमान में बिहार कहलाता था इसके साथ बहुत सक्ती साली थे उन्होंने एक सम्के साल समराज इस्थाबित किया देश के अन हिस्सों में ऐसे राजियों की स्थापना की गई दच्छड एसिया था इसमें आदोनिक पाकिस्तान था भारत भई था बंगलादिश था नैपाल भूटान और स्री लंका आता था और अफगानिस्तान, इरान, चीन, म्यानमार आदीप पड़ोसी देशों को दर्साता है पड़ोसी थे अपने दच्छड एसिया एक महादीब से छोटा था लेकिन विशालता और वाकी एसिया से समुद्री पाड़ियों परवतों से बटे होने के कारण इसे प्रया ओग महादीब कहा जाता था लोगोंने सदे ओग महादीब के एक से दूसरे हिस्से तक की यात्रा की कभी की भी हमाला जैसे उची परवतों, पहाड़ियों, रेकिस्थान और नदियों समुद्रों के कारण यात्रा जोकिन भरी होती थी फिर भी यात्रा उनके लिए असंभव नहीं थी अता कभी लोग काम की तलास में तो कभी प्राक्तिक आपताओं के कारण एक इस्थान से दूसरे इस्थान जाया करते थे कभी कभी सेनाय दूसरे छेत्रों पर विजय हासेट करने के लिए जाती थी इसके अतरेक्त व्यापारी कभी काफले में भी कभी जहार्यों में अपने साथ मूर लिवान बस्तु लेकर एक इस्थान से दूसरे इस्थान जाते रहते थे धार्मिक गुरू लोगों को सिक्षा और सलाय देते हुए एक गाउं से दूसरे गाउं तथा एक कस्वे से दूसरे कस्वे जाय करते थे कुछ लोग नए और रोशकिस्तानों की खोज की चाय में उत्सुक्तावास भी यात्रा किया गरते थे इस सभी यात्राओं से लोगों को एक दूसरे के वीचारों को जानने का अवसर मला तो आज लोग यात्राओं क्यों करते हैं एक बार फिर से मालचित एक को देख लेना पार्णिया परवत और समुद्ध इस उगमादी की प्राक्षिक सीमा करने धारन करते हैं अलाकि लोगों के लिए इस सीमाओं को पार करना आफसान नहीं था जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके वे परवतों की उचाई को चूछ सके गयरे समुद्धों को पार कर सके और महादीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं बस गए लोगों के इस आवा गमन नहें हमारी सांस्कितिक परंपराओं को सम्रुद्ध किया कई सो बर्स से लोग पत्थर को दरासने संगीत रखने यहां तक की भोजन बनाने के नई नई तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अबनाते रहे हैं ठीमा देश के नाम अपने देश के लिए पुरया इंडिया तथा भारत जैसे नामूं का पयोग करते हैं इंडिया सब्दे इंडस से लिया गया है जिस्से सनस्कित सिंदू कहा जाता है याद रखना इस पॉइंट को इंडिया सद्धेजू आपका हिंडस से लिया गया है जिससे सिंदू संस्कित में सिंदू कहा जाता है अपने एटलस में इरान और युनान का पता लगाओ लगभग 25 सो बर्स पूर्व उत्तर पश्चम की ओर से आने वाले इरानियों और युनानियों ने सिंदू को हिंदोस अथवा हिंदोस और इस नदी के पूर्व में इस्तित भूमी प्रिदेश को इंडिया कहा है तो याद रखे इरानियों और युनानियों ने सिंदू को हिंदोस अथ सिंदिया का भरत नाम का प्यों उत्तरपाश्चि में रहने वाले लोगों की एक समूऑ के लिए दा था यह समूव में उल्लेक का उलेक संस्क्रिटी आरंबे किरति रेकवेद में मिलता है बाद में इसका प्योंग देश के लिए होने लगभग 3500 पौर आ ताम पत्तों से बनी पांडोलुपी का एक पेश्ट यह है ठीक है यह पांडोलुपी लगवा एक जार बरस पहले लिखी गई थी किताब बनाने के लिए ताड़ की पत्तों को काट कर उनके अलग-अलग हिस्तों को एक साथ बांदा दिया जाता है बोच पेड की छाल से बने इसी है पांडोलुपी को यह देख सकते हैं याद रखिक है किताब तो प्वू भी थी नहीं कि उस पर लिख सकते थे इसलिए यह लोग क्या करते थे हिह टाड की पत्तों को काटकर उस पर लिखा. धुक है कि अतीत के वारे में कैसे आसा जाने की अतीत की जाने करें हम कई तरह सिरत कर सकते हैं इन में से एक तरीका अतीर में लिखी गई पुस्ट को ढूरना आप पढ़ना ये पुस्ट के हाथ से लिखी होने के कारण diesem reply कही हाथ है से निकलना ये पांडू लपियां फ्रेया ताड़ पत्तों अत्वा हिमाले छेत में उने वाले भोज नामक पेड़ की छाथ से विसे तरीके से तेयार भोजपत पलिकी जाती थी इतने बर्सों में उनमें से काई पणलोलिपियों को कीड़़ों ने खा लिया तरठा कुछ नश्य कर दी गईंगें एसी कई पणलोलिपिया आज भी उपलब देंगें फिरहां ये पणंडूलिपियां मंदिरो व हार में प्राप्थ होती हुते हैं इन पुस्त्रकों में धारे में माणता हैं वाविवारों राजाओं के जीवन ऑस्दियों तुथा विग्ञान आधी विर्कार के विष्यों के चचा बिनती है। महाकाब कविताएं नाटक भी हैं इन में से कई संस्कृत में लेके हुए हैं जबकि अन्र प्राक्रत और तमिल में हैं प्राक्तिक बासा का प्योग आम लोग करते थे समय तिम हम अवलेकों का भी अध्यन कर सकते हैं ऐसे लेक पत्थर अध्वा धातु जैसे अपेक्षग कठ फोर सत्रों पर उत्कीर किये जाते थे कभी-कभी सासक अध्वा अन्र लोग अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर करवाते थे तक कि लोग उन्हें देख सकें और पढ़ सकें उनका पालंग कर सकें कुछ अन्र पिकार के अबलीक भी मिलते हैं जिसमें राजाओं तुत्रा यह अविलेक बरत्मान अफगानिस्थान के कंधार में यह जो दिख रहा है आपको यह आपका बाइस सो पचास बर्स पुराना अविलेक है जो बरत्मान में अफगानिस्थान के कंधार से परात हुआ है यह अविलेक असोग नामक सासक के आदेश पर उत्कीर करवाया गया दृष ये सांसक की बिसय है में तुम अद्याय 8 में पड़ोगे ऐसोक के पारे में कि ओखते हैं ते हुम लिपी लिपी का पर्युब करते हैं लिपी आ अक्छों अथवा संकेत से सकथ बनी हूती है जब हुम कुछ बोलते आत्वा बलते हैं तब करते हैं यह अविलेग इस छित में प्योग्त होने वाली यूनानी तथा अराम आई नमत दो विवन लिपियों तथा भासा में जैसे हमारी हिंदी भासा होगी और देवनावी लिपियों ठीक है आंगी बात करते हैं क्या तुम बता सकते हो इक टोर सतर पर लेख लिखने के क्या लागते एसा करवाने में क्या कठनाई या अधियों इसके तरीक तनव कई वस्तुओं हैं अतीत में बनी और पेयोग में लाई जाती थे एसी वस्तुओं का अध्यान करने वाला व्यक्ति पुरातत विद कहलाता हैं पुरातत विद पत्थर और इंटों से बनी इमारतों की अवसिस चित्रों और मूर्तियों का अध्यान करते हैं बेगोजारों भतियारों वर्तनों आबूचणों तथा सिक्कों की प्राप्ति के लिए छानमीन तथा खुदाई भी करते थे इन में से कुछ पस्तु हैं पत्थर पक्की मिट्टी कुछ दातू की बनी हो सकती हैं ऐसे तथे कठोर तथा जल्द नश्ट होने वाले होते हैं देखिए मठका है जैसे बाए एक चित इस तरह की पातों का प्योग 47 सोबर्स पूर्व होता था दाए एक पुराना चांदी का सिक्का है इस तरह सिक्कों का प्योग लगवा 25 सोबर्स पूर्व होता था मारे द्वारा आज प्योग में आने वाले सिक्कों में ऐसा सिक्का बेन्द था पूरा तत जानबरों हट्टियों जान पाते हैं यदि अन्य के दाने अत्वल लकडी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूम में बचे रहते हैं क्या पुरातत्त विदों को वहुदा कप्रों के आउसिस मिलते होंगे पांडुलिपियों और अभी लेखों तथा पुरातत्तों से ज्याद जानकारियों के लिए इतिहासकार प्रया सिरोत सब्द का प्योग करते हैं इतिहासकार उन्हें कहते हैं हम लोग जो अतीत का अध्यान कहते हैं जो बीद गया है उसका जो अध्यान कहते हैं उसे हम लोग इतिहासकार कहते हैं सरोत के फ्रात होने होते ही अतीत के बारे में पर्णा बहुत रोचक हो जाता है क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम दीरे दीरे अतीत का पुनर निर्माट करते हैं हम इतिहास का पूरातत विद उन जासुसों की तरह हैं जो इन सभी स्रोतों का प्योग सुराग की रूम में कर अतीत को जानने का त्रियास करते हैं अतीत एक याने, क्या तुम इस पुष्टक के सीशक हमारे अतीत पर ध्यान दिया है। यह अतीत सब्ज का प्यूग बहुवचन के रूम में किया गया है। ऐसा इस्तत की उर्द्यान दिलाने के लिए किया गया है कि अलग-अलग समू के लोग, लोगों के लिए इस अतीत के अलग-अलग मायन थे, उधारन के लिए पसूप अलग अत्मक किर्सकों कब जीवन, राजयाओं तथा रानियों के जीवन, सित तथा ब्यापारियों का कि हम आज भी देखते हैं उस समय भी देश के अलग-लग इसों में लोग अलग-लग बेवारों बीती रजवाजों का पालन करते हैं उधारन के लिए आज अन्वान द्वीव के अधिकास लोग अपना भोजन मचलियां पकड़कर सिकार करके तथा फल-फूल के संग्राय द्व उस समय सासक अपनी बेजयों का लेखा जोखा रखते थे यही कारण है कि हम उन सासकों तथा उनकी द्वारान लड़ी जाने वाली लड़ाईयों के बारे में काफी कोछ जानते हैं जबकि सिकारी, मचवारे, संग्राह, गिरसक अत्वा पसुपालक जैसे आम आदमी फ्रेय आपने कारियों का लेखा जोखा नहीं रखते थे, पुरा तत्त की साहता से हमें उनके जीवन को जानने में मदद मिलती थी, हलाके अभी भी इनके बारे में बहुत कोछ जानना सेस है, तिथियों का मतलब क्या है? अगर हम कोई अगर कोई तुम से तिथी के विशा में पू वर्तक ईशा मसी के जनम की तिथी से की जाती है, यह 2000 बर्स कहने का तात्व है, ईशा मसी के जनम के 200 बर्स के बात से, ईशा मसी के जनम के पूर्ण की सभी तिथियों को इस भी इशा पूर्ण, ईशा से पहले के रूम में जानी जाती है, इस वुश्टक में हम 2000 को अपना आ यह है, यह認 देख रही, आपको इस देन हुआ है इसा मसी का जनम, इसा मसी को छोड़िये, हमारे जनम से पहले इस तरफ जाएंगे, इसापूर जैसे जाएंगे तो इसे जाएंगेopia इस बोलेंगे और इसलिए गए तरह उन के कि जनम के पूर को ईसापूर बोलते हैं, और इस भी बोलते हैं इस बार इसा मसी के जनम के बात को, ठीक है, याद बटना है आपको, इसे इसापूर को BC बोलते हैं, इस भी को AD बोलते हैं, ठीक है, याद बखिये, इतिहास की बात करें, तिथियों की, अंग्रेजी में BC, में E लिखा है पाते हैं यह इनो एनो डोमेनी नामक दो लेटिन सब्दों से बनाए इसका तात्पा है ईसा मसी के जर्ण के वर्स से कभी-कभी AD की जगह CE याद रखना है AD की जगह CE और BC की जगह BC का प्योग होता है CE अक्षरों का प्योग Common Era के लिए होता है हमें सब्दों का प्योग इसलिए करते हैं कि विष्ट के अधिकास देशों में अब इस कलेंडर का प्योग सामान हो गया है भारत में तिधियों के रूप का प्योग लगवग 200 वर्स पूर आरम हुआ था कभी-कभी अंग्रेजी की BP अक्षरों का प्योग होत हैं क्योंकि हमारा एक जैसे कोई बच्चा होता है तो उसे पहले अलफावेट सिखाय जाते हैं क्योंकि उससे उसकी जानकारी थोड़ा मजबूत हो नीव रख जाए इसलिए हम लोगों को थोड़ी नीव रख जाती है ठीक है वेस तैयार हो जाता है अब आप ही बताओ लेकिन उसकी नी है जो नीव है जो वह मजबूत ना हो तो कितने दिन टेक सकेगी बताओ तो इसलिए हम लोग नीव तयार कर रहे हैं जैसा कि हमने पड़ा है कि अविलेक कठो सतय पर कीन करवाई जाते थे इन में से कई अविलेक कई सो वर्स पूप लेके गए हैं सभी हमे के साथ अविलेक हो में परीक भासा भासा हो तकालिक विवियों में बहुत बदलावा आ चुबहा है वृद्वान यसे कर यह केसे जानबाते चाह लेखा है इसका पता अग्यात लीवी का निकालने की एक लिग घिडिया द्वारा लगाया जा सकता है इस्पेकाल से आग तुरी तट पर रुसेटा नामा की एक कस्वा था, यहां ते एक ऐसा उत्रीन पत्थर मिलाए, जिस पर एक ही लेक तीन बिन बिन बासा और लिटूयों यूनानी और मिसलिभी के दोपेकारों में से, में कुछ विद्वान यूनानी बासा पढ़ सकते थी, उन्होंने बताया क कि यहां राजाओं तथा रानियों के नाम एक छोटी से प्रैम में दिखाए गए, इसे कालतूस कहा गया, इससे बाद विद्वानों ने यूनानी था, मिस संकेतों को अलग बगल, प्रक्तिव मिस्त्री अक्ष्रों की समाना तक दोवानियों की पहच्चान की है, जैसा एल अक्षर के लिए से तथा ए अक्षर के लिए चिडिया चित्त बने हैं, एक बार जब उन्होंना यह जान लिया कि बिभिन अक्षर किसके लिए प्यक्त हुए है, तो बे आसानी से अन अवलेकों को भी बढ़ सकते हैं, यहां लोगों ने देख लिया है, यात्रा नगर मगत का बड़ा राज, पच्चीस सो ही सापुन है, पिसन है, यह देख लेना, ठीक है, सौल करती रहेना, यह कुछ पिसन दी हो गया है, ठीक है, यह भी देख लेना, ठीक है, टेलीग्राम पर हमें, इस किताब को डाल देंगी तो वहीं से देखते रहे हैं, ठीक है, पहला देहाद देख लिए हमारा तीत का ठीक, तो इस लेक्चर में हम लोगों ने बात की है, हमारा तीत का पहला चेप्टर था, क्या, कब, और कहां, कैसे पिराफ़ी हुआ, कैसे हुआ है, यह सब देख लिए है, आंगे हम लोग बात करेंगी आ खे, खा, संग्रहे से हमारा अतीद फटश्ट ठीक है बूक्स वा क्या नहाम है हमारा अतीद एक ठीक है तो इसमें हम लोग ने बात की थी क्या कंप कहाँ और कैसे ठीक पहला चप्टर हमारा ता क्या कब और कहां और कैसे इसमें बात करने वाले हम लोग आखेट खाद संग्राय से भोजन उत्पादक तक, ठीक है, आखेट खाद संग्राय से लेकर भोजन उत्पादन तक का सफ़र, तोसार किरेल यात्रा, तोसार एक प्रड़का है, इसकी यात्रा है, याद रखिए, मैं फिर से कहूँगा, कि इसे कहानी की तरह सुनिए कुछ, क्योंकि जानल, जो भी कठन सबा, सब्दोंगे, इसमें समझा दूँगा, और बहुत ही सिंपल सब्दों में लिखी दिया है, सहल सब्दों में, तोसार अपने एक प्रिष्टेदार की साधी में, दिल्ली से चनने जा रहा था, रेल में उसे खिड़की वाली सीट मिली गई थी, वहां से वह बाहर का नजारा देखने में मगन हो गया, तेज दोड़ती गाड़ी से, उसने देखा कि पेड़ पौदे घर खेट खल्यान, बड़ी तेजी से पीछे की और छूटते चले जा रहे हैं, तब ही उसके चाचा ने उसके कंदे पर हाथ रखका कहा, पता है, लोग आने जाने के लिए तेज रखतार वाली सभारियां नहीं होती थी, तो क्या वे यात्रा ही नहीं करते थे, क्या वे अपनी सारी जिंदगी यह जगए पर बता दिया करते थे, नहीं ऐसी बात नहीं है, इसके चाचा ने बुला, ठीक है, बात करते हैं आरभिक मानौः, आख आजम उन्हें अखेटक, खाद संग्राहक के नाम से जानते हैं, भोजन का इंतजाम करने की विधी त्याधार पर उन्हें इस नाम से पुकाला जाता है, आम तोर पर खाने के लिए बिजंगली जानवरों का सिकार करते थे, मचलियां और उचडियां पकड़ते थे, फल करने के कई कारण थे, पहला कारण है इसमें कि अगर बे एक ही जगह पर जाना दिन तक रहते तो आसपास के पहुते फलों जानवरों को समाप्त कर देते थे, इसलिए और बोजन की तलास में उन्हें दूसरी जगह उन पर जाना पढ़ता थे, दूसरा कारण यह है कि कि इन जानवरों का सकार करने वाले लोग भी इनके पीछे-पीछे जाया करते थे, तीसरा कारण है कि पेड़ों और पोधों में फल फूल अलग-लग मौसम में आते हैं, इसलिए लोग इनकी तलास में उप्युक्त मौसम के अनुसार इलाके में गुमते रहते थे थे, और चोत्रा कारण यह है कि पानी के बिना किसी भी प्राणी या पेड़ पोधिक का जीवित रहना संभव नहीं होता है, और पानी जील, जीलों, जहर्नों, नदियों में मिलता है, एक भी कई नदिया और जीलों का पानी कभी नहीं सुखता है, वो कुछ जीलों और नदियों मे पानी बारिश के बाद ही मिल पाता है इसलिए ऐसा जील एसी जीलों और अदियों के किनारे बसे लोगों को सूखे मौसम में पानी की तलास में इधर उधर जाना पड़ता था ठीक बात करते हैं आरंबिक मानों के बारे में जानकारी कैसी मिलती है आरंबिक मानों के बारे में जानकारी कैसी मिलती है पूरा तत्यवेदों को कुछ ऐसी बस्तु में मिली हैं जिनका निर्माड और उपयोग आखे टक खाद संगराहा किया करते थे जाए संभावाज के लोग अपने लोगों ने अपने काम के लिए पत्त्रों लकडियों हड़ीयों के वजार बनाये हो इन में से पत्त्रों के वजार आज भी पचे है इन में से कुछ वजारों का उपयो फल पूल काटने हड़ीयां मास काटने तथा पेडों की चाल और जा और प्यार बनाए जाते थी कुछ वजारोंति लखनिया काटी जाती थी लक्डियों का उपयोंति एधन के सstanding जोपडियान और वजार बनाने के लिए दीक करहे जाता है ठीक से के दिए हैं अब रहने की जगेने धारित करना ला मांचित दो लाजिचत रिकोंड वाले स्थान बेपुराज थल हैं जहां पर आखे टक खाद संग्राहक के होने के प्रिमार्ड बिले हैं इसके अलाबा और भी कई इस्थानों पर आखे टक खाद संग्राहक रहते थे मांचित में सरफ कुछ गिने चुने स्थानी चिन्नित किये गए कई प्राधत नदियों और जीलों के किनारे पाई जाते हैं देखिए यह हैं यह हैं आपका खाद संग्राहक के होने प्रहुगी यह कुर्णूल गुफाए हैं यह हैं आपके पूरा पांसाडिक पुरा इस्तर की बात करें तो यह हैं आपके नव पुरा पांसाडिक पुरा इस्तर हैं हलू फियम पल्ली मेहरगर बोर्जहों पहरे बात यह सभी पाकिस्तान नेपार्णूल सभी म्यानवार बहुटान भंगलादेश सभी भारत के ओं महाधी केसे थे से लंगा फिर बात करें हम लोग महाफासाडिक पुराइस्तल के माहाधर में तो यह ब्रह्मा गिरी आन्दी चन्नलूर तो यह और फिर बात करें हम लोग आरंभी काउं तो यह थी आपके जोलडेक है को यह ब्रहुरां पुर्णी झालोर तो अध्मीक नगर की तो इक कोलकाता है जैसे ऑकि वर जोगाऌनदी टिस्युल या तापती नदी कैमद्जपधे से नकलती है एए गंगा आपकी उत्रकंड़सेनस करनती त्या और यह ना कुसैए है यह आपका लक्षदी आधोनिक मद्वदेश इस पुराष्टल पर गुफाएं वक कंद राय मिली हैं लोग इस गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहां उन्हें बारे से धूप और हवाओं से राहत मिलती थी एक गुफाओं नर्वदागाटी के पास हैं क्या तुम याद बता सकते हो कि रहने के लिए लोगों ने यह जगह क्यों चुनी थी तिर चुकि पत्थर के उपकरेंट बहुत महत्कूर थे इसलिए लोग ऐसी जगह दोड़ते रहते थे जहां पत्थर मिल सकें सेल चित करा हैं इनसे हमें क्या पता चुनता है एक सेल चित इस चित के बारे में बताओ जिन गुफाओं में लोग रहते थे उनमें से कुछी की देवारों पर चित मिले हैं इनमें कुछ सुन्दर उधारन मदपदेश और दच्छी उत्तरपदेश की गुफाओं से मिले हैं इनमें जंगली जानवरों का बड़ी कुसलता से सजीव च किसे करते हैं पुरा इस्थल यह जान लिजिए पूरा इस्थल उस स्थान को कहते हैं जहां और आँजार बरतन और इमारती जैसी बस्तुओं के ऑउसिच मिले हैं एसी वस्तुओं का निर्वांट लोगों ने अपने काम के लिए किया था और बाद में भी उन्हें उहीं छोड़ गए जमीन के उपर अंदर कभी कभी समुद्ध नदी के तल में भी पाये जाते हैं इन पुराइस्थलों के भारे में आपको अंगले अध्याय में बताया मांचित दो में कुर्णूल गुफा देखी है अपने यहां राक की आउसेच मिले इसका मतलब यह है कि आरंबिक लोग आग जलाना सीख गया है आग का इस्तिमाल कई कारियों के लिए किया गया होगा जैसे पिकास के लिए मास्मून्य के लिए खतरनाग जानवरों को दूर आदि भागाने के लिए ठीक नाम और दितियों की बात करें जिस काल में के बारें पढ़ रहे हैं पुरा तत्वे दों ने उनके बड़े बड़े नाम रखे हैं अहरंबिक काल को पुरा पासाण काल कहते हैं यह दो सब्दों का पुरा यानि प्राचीन और पासाण यानि प को बताता है पुरा पासंड काल 20 लाग पहले से 12,000 साल पहले के दोरान माना जाता है इस काल को भी तीन भागों में विवाजित किया गया आरम भी मद्ध और उत्तर पुरा पासंड ठीक मानोव इतियास की लगवव निन्यांवे पितिसत कहानी इसी काल के दोरान गटेत हुई जिस काल में हमें परियावेंड ये बदलाव मिलते हैं उसे मैसुलित यानि की मद्ध पासंड यूप कहते हैं इसका समय लगवग 12,000 साल पहले से 10,000 साल पहले तक माना जाता है इस काल के पासंड और आम तोर बहुत बहुत छोटे थे इन्हें माइक्रो लित का यानि प्रियों के मुठे लगे हसिया और आरी जैसे वजार मिलते थे साथ-साथ पुरान पासंड यूप वाले वजार भी इस दोहरान बनाए जाते थे अंगले यूग की सुरुवात होती है दस अजार साल पहले से इसे नव पासंड यूप कहा जाता है फिर नव पासंड का क्या नहीं है यूश काल में इसकी क्या नाम रहे हो नव पासंड काल का मतलब है यहां और अच्छे वजारों का निर्मार होने लगा खाद संग्राहत से खाद संग्राहत लोग हो गया इस्थाई निवासी हो गया कुछ लोग ठीक है पहले नहीं थे इसे नौकरांती भी कहती है लगबत 12,000 साल पहले दुनिया की जलबाई में बड़े बदलावाए गरिमी बढ़ने लगी इसके पैडाम सरुक कई छेत्रों में घास वालित मैदान बनने लगे इससे हेरन वारे सिंगा भेड वक्री गाय जैसे उन जानवरों की संक्यावडी जो घास खाकर जिंदा रह स जो लोग इन जानवरों का सिकार करती थे इनके पीछे आये उनके खाने पीने की आप्तों और पजिनन की समय की जानकारी नासिल करने लगे हो सकता है कि तब लोग इन जानवरों को पकड़ कर अपनी जरूरतों के अंसार पालने की बात सोचने लगे साथ ही इस काल में मचली भी भोजन का मत्वून सरोध बन गए खेती और पसुपालन की सुरुआ इसी दोरान ओब महादीब के भिन भिन इलाकों में गया हूँ जो धान जैसी अनाज प्राक्तिक रूप से उखने लगे थे साथ महिलाओं पुरसों और बच्चों ने इन अनाजों को भोजन के लिए बटोरना शुरू कर दिया हूँ साथ ही यह भी सीखने लगे होंगे कि यह अनाज कहां ओगते थे और कब पकर तयार हुते थे ऐसा करते लोगों ने अनाजियों को खुद पैदा करना सीख लिया, इसका दीरे दीरे भी किर्शक बन गए, ठीक, 9% काल तकाती आते किर्शक बन गए, ठीक, इसी तरहे लोगों ने अपने धरों के आसपाल, चारा रखका जानवरों को आकर सिख कर उन्हें पालतू बनाया, स तुम्हारे वंडे एक जाम में तो पूछता रहता है, कि सबसे पहले मानों ने किस जानवर को पालतू बनाया था, कुद देगो, ठीक, दीरे दीरे लोग भेड, वक्री गाये, सुगर जैसे जानवरों को अपने घहरों के नदीक आने को उसाइद करने लगे, ऐसे जानवर जुन्ड में रहते थे, जानदातर खात, घास खाते थे, अकसर लोग अन जैंगली जानवरों के आकमड से इनकी सुरक्षा किया गरते थे, इस तरह दीरे दीरे बपसुपालक बन गए, बसने की विक्रिया, लोगों दोरा पौधे हुआने और जानवरों के देखभाल करने को बसने की विक्रिया नाम दिया गया, अपनाए गए बे पौधे, ये पौधे जानवर अकसर जंगली पौधों या जानवरों से भिन्न होते थे, इसकी वज़या यह है कि बसने की विक्रिया की देखा में, अपनाए गए पौधे हुआ जानवरों का लोग चैन करते थे, वो धारण के लिए लोग उन्ही पोधों और जानवरों का चैन करते थे जिनके बीमार होने की संभावना कम हो यही नहीं लोग उन्हें पोधों को चुनते थे जिने में बड़े दाने वाले अनाच पैदा होते थे साथ ही जिनकी मजबूत डंठल अनाच की पके दानों के भार को समाल सके ऐसे पोधे की बीजों को समाल कर रखा जाता था ताकि फिर से उगाने के लिए उनको गुर सुरक्षित रख सके उन्हें जानवरों को आंगे पजनन के लिए चुना जाता था जो आमतोर पर अहिंसक हो अब पालतू जानवरों के दान्त और सिंग छोटे होते हैं बसने की पिक्रिया कुरी दुनिया में दीरे दीरे चलते हैं यह करीब 1200 साल पहले शुरूं भी बास्तों में आज हम जो भोजन करते हैं वह इसी बसने की पिक्रिया की बज़े से किरसी के लिए अपनाई गई सब सबसे पहले पालतू बनाए गए जानवरों में कुट्ते के बाद भेड़ वक्री आते हैं अब बात करते हैं एक नई नवीन जीवन से लिए तुम किसी पौधे के बीच को बू कर देखो तुम पाओगे किसे बिक्सित होने में कुछ बक्त लगता है इसमें कुछ दिन महीन या पिर साल तक लग जाते हैं इसलिए जब लोग पौधे उगाने लगे तो उनकी देखवाल के लिए उन्हें एक ही जगए पर लंबी समय तक रहना पड़ा बीच बौने से लेकर फसलों के पकने तक पौधों की सिचाई करने खर्पदबार रहताने जानवरों चिडियों से उनकी सुरक्षा करने जैसे बहुत से काम सामिलती कटाई के बाद अनाच का उपयूद बहुत समाल करना पड़ता था अनाच को भोजन और बीच दोनों इरूम में बचा कर रखना आवसर था इसलिए लोगों को इसके भंडार की बास सोचनी पड़ी बहुत से इलागों म लोगों ने मिट्टी के बड़े बड़े बरतन बनाए तो फरीया मुणी फिर जमीन में गड़ा को दे जानवर चलते हैं फिर थे खदस बंडार जानवर वच्चे देते थे जिनकी उनकी संख्या बढ़ती गए अगर जानवरों की देखवाल की जाए तो उनकी संख्या तो बड़ती ही है साथ ही उनसे दूर भी प्राप्त हो सकता है जो दूर का एक अच्छा सरो थे यही नहीं जानवरों ने से हमें मास भी मिलता है दूसरे सब्दों में कहें तो पसुपालन भोजन के भंडार का एक तरीका है अब बात करते हैं हम लोग आरंबिक क्रिस्पों और पसुपालकों के बारे में मांचित दो देखा ही आपने क्या तुमने कभी कई नीले बर्ग देखे देख रहे हैं है पता है इनमें से पित्रीक बिंदू उस जगए को दर्था था जहां पुरातत विदों को सुरुवाती किरिस्कों और पसुपालकों की होने के साथ चमिले पूरे उम्माद इनमें पाए गए हैं इनमें सबसे महत्पूर पश्मूतर छे आदुनिक कस्मीर और पूर्वी तथा दच्छिन भारत में पाए गए हैं बास्तों में निर्देश्ट स्थानों किरिस्कों और सुबालकों की वस्तियां थी या नहीं इसे जाचने के लिए विग्यानिक खुदाई में मिले फोदे और पसुओं की हड़ियां के नम्यूने का द्यान करते हैं इनमें से सबसे रोचक चले हुए अनाज के दानों के आउसे से ऐसा लगता है कि ये गलती से या फिर जानगूच कर जलाए गये होंगे विग्यानिक इन अनाजों के दानो की भी पहिचान कर सकते हैं इस था ही जीवन की ओर पुरा तत्य विदों को कुछ पुरा इस्तलों पर जोबड़ियों और घरों के निसान मिले जैसे बोड़ यहों वर्तमान कस्मीर में यहांके लोग गड़े की नीचे घर बनाते थे जिन्हें गलतवास कहा जाता है यह उत आने की जगें मिली हैं ऐसा लगता है कि लोग मौसम के अंसार घर के अंदर और बाहर खाना फकाते होंगे बहुत सारी जगें से पत्थर के ओजार भी मिले हैं इनमें से कई एसे हैं जो पुरा पासनाड़ी हुए उपकरणों से बेने इसलिए उन्हें नव पासनाड़ी का माना गया है वे ओजार भी हैं जिनकी धार को और अधिक पहना करने के लिए उन पर फॉलिस चड़ाई जाती थी ओखली और मूर्सल का प्योग अनाज तथा वनस्पतियों सुपराप्त अन्ने चीजों को पीछने के लिए किया जाता है आज हजार हजारों साल बाद भी ओखली मूर्सल का प्योग अनाज पीछने के लिए किया जाता है उसी तरह फिराचीन फिर्स्तर यूगें ओजारों का निर्मान और प्योग लगातार होता रहा है कुछ ओजार हट्डियों से भी बनाए जाते थे यह नौपासाण यूग के कुछ ओप करने ठीक है नौपासाण यूग के पुराइस्तलों से कई बगार के मिट्टी के बरतन भी मिलें कभी कभी इन पर अलंतरन भी किया गया था बरतनों का उप्योग चीजों को रखने के लिए किया जाता था धीरी धीर लोग बरतनों का बनाने के लिए भी करते ने लगें चावल गया हुं दलेंड जैसे अनाज अब आहार कमात्पूर इससा बन गए इसके साथ साथ अब लोग कपड़े भी बुनने लगे इसके लिए कपास जैसी आवस्थक बौधे हुगाए जा सकते थे क्या ये बरतन हर जगाए एक साथी आगे थे ऐसी बात नहीं है एक तरब जहां कई जगाओं पर इस्तरी पुरसों पुरुस्यकार वोजन संग्राह करने का काम करते थे वहीं अन्ड लोगों ने हजार सालों के दरम्यान धीरे-धीरे खेती और पसुपालन को अपना लिया बहुत जगे लोगमोसम के मताबिक बदल बदल कर अपनी जीविका चलाय करते थे सूप्छ निरिच्छन मेहरगण मैं मित्यू जीवन मित्यू हूं यह आपका मेहरगण के घर का चलते थे इरान जाने बाले सबसे मत्रून रास्ते बोलन दर्रे के पास एक घरावरा समतल स्थान है मेहरगण संभौताय वह सबसे पहले जो, गैम, उगाना और भेड़ वक्री पालना सीखा है यह विविन पकार के जानवरों की हट्डियां मिली है इनमें हेरन तत्था सूर जैसे जंगली जानवरों भेड़ और वक्रियों की हट्डियां मेहरगण में इसके अलावाद चौकोर तत्था आयताकर घर की मित्तियों के बाद भी जीवन होता है इसलिए चल्कब्रों मैं मित्तों के साथ कुछ सामान भी रख देते चाहिते हैं कि इसतारा की आजबी क्यें कि मात्त की गठना या इस तरह की चलती रहते हैं आप नहीं देखा होगा गाहों में इस तरह की कई अभी भी काम होते रहते हैं इन माननताओं को मानते रहते हैं कब देखे हैं मेहरगर की कब काई चित्व अब बात करते हैं अन्यत फ्रांस में गुफा में कई की कई की गई चित्वकारी हमने अटलस में फ्रांस डूंड़ों यह चित्व फ्रांस की गुफा है इस पुराज थल की कुछ लगवग सौ साल पहले चार स्कूली छात्रों न की थी इस तरह के चित्व लगवग 20,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले के बीच बनाए गया है इनमें कई जन्वरों की चित्व हैं इनमें जंगली गोड़े गाय बैस गेड़ा रेंडियर वारे सि सौरों को गहरे चमकीले रंगों से चत्तित किया गया है इन रंगों को लोह एस्क और चार कोल जैसे खनिच पदार्शों से बनाया गया था या संभाव है कि इन चित्रों को उत्सवों के आउसर पर बनाया गया था फिर भी इन्हें सिकारियों द्वारा सिकार पर निकलने स कि नौपा तुर्की नौपासनाड के सबसे पिसेद पुराश्थलों में से एक चाताल ह्यूग तुर्की में हैं यहां दूर दराज इस्थानों में से कई चीजों लाई जाती थी और उनका उप्यूग किया जाता था जैसे सीरिया से लाया गया चमक चमक पथर लाल सागर की कौनियां भूमद सागर की सीपियां देहान रहेगी उस समय तत्विये वाले वहान का विकास नहीं हुगा था लोग सावान खोड़ जानवरों की पीट पर लाते थी तो इसमें हम लोग ने उप्योगी सब्दों की बारे में देखी लिया आखेटक फुरा इस्तल वो देव गुस्तल आपासी इस्तल और आपासाण मद्दपासाण लगू पासाण केसा पसुपालक नौपासाण और कम ठीक है यापकी एक कुश्चन से लगाते रहेगे अभ्यास के लिए याद रखिए कुश्मात पुंड़ति थी याब है मद्द पासाण लग रहा है बारे बारह अजार तक दस तजयार साल पहले ता बसने की क्रिया हुई थिए यहां 12 साल 12,000 साल पहले नौफासाड़े हूँ 10,000 साल पहले मेहरगर में की बस्ती आरम 8,000 साल पहले यह कुछ आपके कुश्चन दिये गए तो यह था हमारा आखेट खाद्रसंग्राय से बोजन उत्पादक तक आगे बात करेंगे आरमभी नगर के बारे में ति आरमभी नगर नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कप्छचचटबी की हमारा अतीत के नाम से जो आपकी बुक से उसी के बारे में बात कर रहे हैं इससे पहले हम लोग सामाजे के वम्राजनितिक जीवन भागे को देख चुके हैं और हम लोग हमारे अतीत फर्ष्ट मैं दो लेच्चर अभी तक खतम कर चुके हैं दो चेप्टर पहला था क्या कब और कहां और कैसे दूसरा था आकेट्स खाद्य संग्राय से बोजन बादन तक इसमें बात करने वाले हैं आरंबिक नगर के बारे में आरंबिक नगर याद रखिए फिर से बोलूँगा यही कि कच्छा आटवी तक की जो भी आपकी NCIT की बोक्स हैं उसे कहानी की तरह फिर चाहे सुनिए फिर चाहे पढ़िए क्योंकि यह केवल बेस आपका म लाद सकी ठीक है इसमें जान्दा कटिन सब्द कोई भी नहीं है बहुत ही नौर्मल सब्दों में लिखी गई है पुरान ने भवनों का रख्चन जस्पाल और हरपीत अपने घर के पास की गली में किरकिट खेल रहे थे उन्होंने देखा कि कुछ लोग उस खंडर खंडर क गर की तारीफ कर रहे थे जिसे गली के बच्चे वो था घर कहा करते थे एक नहीं कहा कि इसकी बास्तुकला को देखो क्या आपने कहीं लगडी पर इतनी सुन्दर नकासी देखी दूसरी महला ने कहा कि हमें मंतरी जी को पत्त लिक कर कहना चाहिए कि वह इस खुबसूरत घ करानी की विवस्ता करें यह सुनकर जस्पाल और हर्फी सोचने लगी कि इस पुराने खंडर से लोगों को इतना लगाओ क्यों उसकता है अब बात करते हैं हड़पा की कहानी अकसर पुरानी एमारतें अपनी कहानी बताती हैं लगवक थे 150 साल पहले जब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइन बिचाई जा रही थी तो इस काम में जुटे इंजिनेरों को अचानक हड़पा पूरा इस्थल मिला जो आधुनिक पाकिस्तान में है अब ठीले उन्हो पूचकर भी हडपा के खंडरों से हजारों इंटें उखाड ले गए जिसके जिससे उन्होंने रेलवे लाइन विचाई इससे कई इमारतें यांकी नश्ट हो गई पूरी तरह थी ठील उसके बाद लगवक 80 साल पहले पूरा तत्य बिदों ने इस इस्तल को ढूड़ा की बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पूरा इस्तलों में जो इमारतें और चीजें मिली हैं उन्हें हडपा सब्विता की इमारतें कहा जाता हैं इन सहरों करने माल लगवक 4700-4700 साल पहले होगा था ठीक है यह सभी नगर आपके पाकिस्तान में आदूने को पाकिस्तान के पंजाब और सिंथ प्रांतों में भारत के गुजरात राजिस्तान हरयाना और पंजाब प्रांतों में मिले इस सभी इस्तलों से पुरातत विदों को अनौकी बस्तुए मिले जैसे मिट्टी के लाल बरतन यह पर काले रंग के चित बने हैं पत्थर के बाट मुरे मन के त नगरोंस मेंसे कई दो या उससे जान्दा हिस्सों में विवाजित किया गया, फ्रेया पश्चिम भाग छोटा था लेकिन उंचाई पर बना था, पूर्वी हिस्सा था जो ये बड़ा था, लेकिन ये निचले हिस्स इलाके में था, उंचाई वाले भाग को पुरातत विदों नगर द्रोग कहा, और निचले हिस्से को जो था उसे निचला नगर कहा, दोनों हिस्सों की चार दीवारिया पक्की इंटों की बनाई गए जाती थी, इसकी इंट इतनी अच्छी पकी थी कि हजारों साल बाद आज तक उनकी दीवारें खड़ी रहे, दीवार बना लें के ये इंटों की चिनाई इस तरह करते थे, जिससे की दीवारें खोब मजबूद रहें, देखिए ये आपका मोंजोद रो, सूत का कोर, ये आपका चंद रो, दौला मीरा, सुरकोटदा, लोथल, गंबेरी वाला, ये हडपा है, राखी गड़ी और काली बंगा, काली बंगा और राकी गड़ी, ठीए, कुछ नगरों के नगर द्रोग में, कुछ खास हिमारतें बनाई गए थी, मिसाल के तौर पर मोहंजोड़ों में, खास तालाब बनाए गया था, जिसे पुरातत बिदों ने महान इसनानागार था, इस तालाब को बनाने में, इंट और पर चार कॉल की परचड़ाई थी, इस सरोबर में दो तरफ से उतरने के लिए सीड़ियां बनाई गये थी, चारों और कमरे बनाए गये थे, इसे भरने के लिए पानी कुए से निकाला जाता था, उपयोग के बाद इसे खाली कर दिया जाता था, सायद यहां विस्ष्ट न पर लूथर जैसे कुछ नगरों में बड़ी-बड़ी भंडार गिरह मिली है, यह है महान इसनानागार, भावन नाले उसटके, इन नगरों की घर आमतोर पर एक या दो मंजले होते थे, घर के आंगन के चारों और कमरे बनाए गये जाते थे, अधिकांस घरों में एक अलग इसनानागार होता था, कुछ घरों में कुए भी होते थे, कुछ घरों में कुए भी होते थे, कई नगरों में ठकी हुए नाले थे, इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाये जाता था, हर नाली में हलकी ढहलान होती थी, ताकि पानी आसानी से बैसके, अपसर घरों की नालियों को सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था जो बाद में बड़े नालों में मिल जाती थी नालों के धके होने के कारण इनमें जगए जगए पर मैन हॉल बनाए जाते थी जिनके जरिये इनकी देखबाल और सफाई की जा सके घर नाले और शड़कों का निर्मार योजनावद तरीके से एक साथ ही किया जाता था ठीक है नगरी ये जीवन रप्पा के नगरों में बड़ी हजचल रहा करती थी यहां पर ऐसे लोग रहते थे जो नगर की खास एमालते हैं बनाने की यह उजना में जुड़े रहते थे इस संभावता यहां के सासक थे यह भी संभाव है कि यह सासक लोगों को भेज भेज कर दूर दूर से धातू बहुमूल पत्थर और अन्नोपयोवी चीज़ें मखवाते थे साइद सासक लोग खुबसूरत मनकों तथन सोने चांदी से बने अभूसर जैसे कीमती चीज़ों को अपने पास रखते होंगे इन नगरों में लिपिक भी होते थे जो मुहरुपल तो लिखते ही थे और साइद अन्ने चीज़ों पर भी लिखते होंगे जो बच नहीं पाई है इसके अलावा नगरों में सिल्फकार इस्तिक्रोस भी रहते थे जो अपने घरों या किसी उद्द्यों के स्कल पर तरह तरह की चीज़ें बनाते थे लोग लग भी यात्राइं भी करते थे इस समय और वहां से उप्योंगी गस्तुएं लाते थे साथ ही लाते थे सुदूर देश की किस्से कहानियां मीट्टी से बढ़ने कई खेलोने भी मिले जिनमें बच्चे खेल देंगे यह सबसे उपर मोहन जोड़ों की एक सड़क उसमें बना एक नाला है तो यह उपर यह उपर यह कुगा है कि वाई ओर यह अपका हड़ापा की एक महर रहे है इस महर के उपर चन्न एक खास लेपी में होते हैं वह महादी में पाए गए लेकर राचिंतम उधाराने विद्वाने से पढ़ने की कोशिश की लेकिन अभी तक यह पता नहीं चल पाया कि इसका आज़त क्या है और दाई और यह नीचे आपकी खिलोने हैं आगे बाद कलते हैं नगर और नई सिल्प की बारे में आओ अब हम कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में अध्यन करेंगे जो हडपा के नगरों से तराप हुई हैं पूरा तत तो विदों को भी जो चीज़ें वहां मिली हैं उनमें अधिकतर पत्थर संख तांबे कांसे सोने और चांदी जैसी धातूं से बनाए गये थे तांबे औ करसि बस्तों में मन्के और बांट और ओजा हैं बांट और फलक हैं यह नहीं हम की पत्तर की बांट है इस चर्ट पत्थर से बनाए गया था इने साथ बहुमूल पत्थर उधात्वों को तोलने के लिए बनाए गये होगा मद्द में बाएं मनके मनके इनमें से कई कार्णियर पत्थर की बनाए गए पत्रों को काटकर तरासकर बनके बनाए गए इसके भी चिंदिक गए तकि धागा डालकर माला बनाए जाए जाए मद्द में दाएं पत्थर के धारदार फलक हड़ा अब हडपा सब्दा के लोग पत्थर की मोहर बनाते इन आयताकार मोहरों पर सामानता जानवरों के चित मिनते हैं हडपा सब्दा के लोग काले रंग से डेजाइन किये हुए खुबसूरा लाल मिट्टी के बरतन भी बनाती संभावता साथ हजार साल पहले मेहरग्र में कपास की खेती होती थी मुवंजोदर के कपड़े के टुपणों के आवसे चांदी के एक फूल लान के ढकन तथा कुछ अन्नतामे की बस्तूरों से चिपके हुए मिले हैं या पक्की मिट्टी और फैंस से बनी तकलिया सूत कत का संकित देती हैं इनमें से अधिकांस वस्तूरों का निर्मार विसेसकों ने किया था विसेसकों से कहते हैं जो किसी खास चीच को बनाने के लिए खास विसी चंड लेता है जैसे पत्थर दरासना उसमें चमकाना या फिर मुहरों पर पच्ची कारी करना मुर्ति मुर्ति का चेहरा कितना आकरशक धंसे बनाए गया उसकी दाड़ी कितनी अच्छी तरह दर्साइं या किसी विसेसग मुर्ति का काम हो सकता है हर व्यक्ति विसे संग नहीं हो सकता है हमें यह पता नहीं है क्या सिर्फ पूरसी ऐसे कामों में पिसीछा हासल करते थे या फिर केवल महिलाएं पत्थर और संग प्राक्तिक तोर पर पाये जाते हैं लेकिन फिर्फ को किंतन रोप से त्यार किया जाता है बालू या इस्पेट्रिक पत्रों के चूर को गोध में मिलाकर उनसे बस्तुएं बनाई जाती है उसके बाद उन बस्तुओं पर एक चिकनी परत चड़ाई जाती है इस चिकनी परत के रंग प्रया नीले या हलके समुद्री हरे होते हैं फियंस से मन के चूड़ियां बाले और छोटे बरतन बनाई जाते हैं तिक कच्चे माल की खोच कच्चा माल उन पदार्थों को कहते हैं जो या तो प्राक्तिक रूप से मिलते हैं या फिर किसान या पसूप बालत उनका उत्पादन करते हैं जैसे लकडी या धातूं के ऐस प्राक्तिक रूप से उपलग्द कच्चे माल हैं इनसे फिर कई तरह की चीज़ें बनाई जात मिलती थी लेकिन तामा, लोहा, चानी और बहुमूल पत्थर जैसे पदार्थों को वे दो दोर से आयात करते थे समय हड़ापक के लोग तामे का आयात समोता आज के राजिस्तान से करते थे यहां तक कि पश्चम एसी आई देशों ओमान से भी तामे का आयात किया जाता था कांसा बनाने के लिए तामे के साथ मिलाई जाने वाली दातू, टेन का आयात आधुनिक इरान और अफगानिस्तान से किया जाता था सोनिक आयात आधुनिक करनाटक और बहमूल पत्थर का आयात गुजरात एरान और अफगानिस्तान से किया जाता था अब बात करते हैं नगरों में रहने वालों के लिए भोजन लोग नगरों के अलावा गाओं में भी रहती थे वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे किसान और चरवाही ही सहरों में रहने वाले सासकों लेकों दस्तकारों को खाने को खाने के सामान देते थे पौधे के अवसेसों से पता चलता है कि हडपा के लोग गयों जो दालें मतर धान तिल सरसो उगाते थे जमीन की खुदाई के लिए हलका प्योग एक नई बात थी हडपा काल के हल तो नहीं बचपाई लेकिन क्योंकि बेप्यार लकडियों से बनाये जाते थे लेकिन हलके आकर के खिलोंने मिले हैं समाईटी इस चेत में वारिस कम होती थी इसलिए सचाई के लिए लोगों ने कुछ तरीके अपनाये होंगे संभावता पानी का संचाय किया जाता होगा जरूएद पढ़ने पर उससे फसलों की सचाई की जाती है रपा के लो तक ले जाया करते थे वे बेर जैसे फलों कूपे खटा करते थे मशलियंप करते थे और हिनन जैसे जानवरों का सिकारवी करते थे गुजरात में हडपा खाली नगर का सूक्ष्म नेक्षण कच्छे के इलाकिर में खादिर बेत के किनारे अपका धौला वीरा नगर वसा पानी मिलता था और जमीन उपजाव थी जहां हडपा सब बतागे कई नगरें दो भागों में विवक्त थे वही धौलावीरा नगर को तीन भागों में बाटा गया था इसके हर इससे के चारों पत्थर की उची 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 दीवारें बनाई गये थी इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े तर्वेश द्वार थे इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहां सारुजने करक्रम आयजित किये जाते थे यहां मिले कुछ आउसेसों में हडपाली पीके बड़े बड़े अक्छरों को पत्तर में खुदा पाया गया इन अभिलेकों को संभावत लकडी में जड़ा गया था यही एक अनौखा आउसेस है क्योंकि आम तोर पर हपाप के लिए लेक मोहर जैसे छोटी बस्तों पर बन पाय जाते हैं गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाली सावरगती एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर ऐसे स्थान पर बसा है जहां कीमती पत्तर जैसा कच्छा माल आसानी से मिल जा जाता यह पत्त्रों संखों और धात्यों जिससे बनाएगी चीजों का एक मत्यूंग कें था इस नगर में एक बंडार गर्यर भी मिला है इस बंडार गरय से कही महरें बन मुद डांकन या मौहरवन्दी मिली है लोथल का बंडर यहां बडा ताल— लोथल का बंदर गवार यहां समुद्द के रा क्राष्ते आने वाली नौ रुप्ती थी संभावता यहां पर माल चड़ाया उतारा जाता थे यहां एक इमारत मिली है जहां संभावता मन के बनाने का काम होता था पत्थर के टुगड़े अदवने मन के मन के बनाने वाले उपकरण और तेयार मन के भी आ मिले हैं मुद्रा मुहर और मुद्राकन या मुहरबंदी मुहर का पयोग सामान से भरे हैं उन डिब्बों या थेलों को चिन्नित करने के लिए किया जाता हुगा जिनने एक जग़े से दूसरी जगर भेजा जाता था थेली को बंद करने के बाद उनके मुहानों पर गिली मिंटी पोत सामान के साथ कोई चिर्चाड नहीं हुई है अब बात करते हैं सब्था के अंत का रहस लगबां 4900-4900 साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिला अचानक लोगों ने इन नगरों को छोड़ दिया लेकन मोहर बाटों का प्योग बंद हो गया दूर दूर से कच्छे माल क का आयात काफी कम हो गया मोहन जो दूरों में सड़कों पर कच्छे के डेड़ बनने लगे जलनिकास पेडाली नश्ट हो गई सड़कों का पर भी जुगी नुमाग घर बनाए जाने लगे यह सब क्यों हुगा कुछ पता नहीं कुछ बिद्वाना के कहना है कि नदिया नों से चार अगा है और गास वाली वैदान समाप्त हो गए होगे कुछ इलाकों में बाड़ आ गई लेकिन इन कारणों से यह इस प्रिष्ट नहीं होता कि सभी नगरों का अंद कैसे हो गया क्योंकि बाड़ और नतियों के सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ होगा ऐसा लगता है कि सास्कों का नियंतर समाप्त हो गया जो भी हुआ हो परिवर्तन का साय बिलकुछ साब दिखाई देता है आद्मनीक पाकिस्तान के सिद्ध और पंजाब की वस्तियां उजड़ गई थी कई लोग पूरों उद्दचिड के इलाकों में नई और छोड़ी वस मिस नील लदी के असवास वाले लाकिव को छोड़कर मिस का दिकाजबाग रेगिस्तान है लगबग पंद्राय लगबग पांच जार साल पहली मिस में सासन करने वाले राजाओं ने सोना चांदी हांती दाद लखडी और हीरे जवाहरा लाने के लिए अपनी सेनाएं दूर दूर तक भेजी इन्होंने बड़े-बड़े मकबरी बनवाए जिने पैरामेड की नाम से जाना जाता है राजाओं के मन्ने पर उनकी सवों को इनी पैरामेडों में दपना कर सुरक्चित रखा जाता था इन सवों को ममी कहा जाता था उनके सवों के साथ और भी उने चीज विकायन को भी दफना दिया जाता था दुनिया के इतिहास में सबसे जादा धन दोलत खरच किये जाते थे ठीक है एक क्विश्चन से लगाते रहें अब भ्यास के लिए हैं ठीक तो इन्हें में हम लोगों ने जान लिया है नगर दुर्ग भी देख लियां सासक वरग को देख लिए लिपी देख लिए मोरें देख लिए सिल्फकार देख लिए धातुय विशेशं कच्चामाल हल शिचाई की सुगदा देख लिए ठीक यह सबी आपको देख लेना है मेहर गड़मे कबास की खेती के बारे में जाना है लगवक 7000 साल पहले हुई नगरों का अराम आपका 4700 साल पहले हुगा हडपा के नगरों का अंत की सुरुआ 4900 साल पहले हुई अन नगरों का विकास 2500 साल पहले हुगा ठीक है यह हैं आपके अव्यास के लिए questions थो तो यह था आपका आरमिक नगर आंगे हम लोग बातें करेंगे क्या बताती है हमें किताबें और कब रहें ठीक है चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कचचचटवी की हमारा अतीप के नाम से जो आपकी भुक से इसको देख रहे हैं हम लोग इसमें अभी तक हम लोग तीन चेप्टर खतम कर चुके हैं लाश्ट चेप्टर में बात की थी आरमिक नगर इसमें बात करने वाले क्या बताती हैं हमें कितावें और कबरें ठीक है अब द्यार चार क्या बताती हमें किताबें और कबरें आप लोगों सी उम्मे बार बार यही करएं कि आप लोग इननने एक बार कहानी की तरह बढ़ लीजिए मेरा मानना है कि आपको सत्त से 80% आराम से समझ में आ जाएगा क्योंकि इसमें कुछ भी सम्झाने लाक्त नहीं है ठीक और उसके बाद दोबारा जब आप डिवीजन करेंगे यह बाद दोबारा तो पूरा आपका कबर हो जाएगा ठीक पुस्तक में मेरी जैसे कि घंटी बजी सिक्षक ने चात्नों को अपने साथ आने को कहा आज भी पहली बार पुस्तकाले जा रहे थे मेरी ने देखा कि पुस्तकाले उसकी कच्छा से काफी बढ़ा था और वहां किताबों से बरे कई रहते कौने में एक अलवारी थी जो मोटी-मोटी किताबों से भरी थी मेरी को एक अलवारी खोलने की कोशी करते देख सिक्छकने का उस अलवारी में अलग-लग धर्मों से जुड़ी वही अलग-लग किताबे हैं क्या तुम्हें मालूम है कि हमारे पास बेदों का भी एक संग्रा है? मेरी सोचनी लगी बेद क्या है? चलो पता करते हैं लोग दुनिया की प्याज प्राचींतम गरंतों में सहिए है साहे तुमने बेदों के बारे में सुना होगा बेद चार हैं, रेगवेद, सामवेद, येजुरवेद और अथरवेद सबसे पुराना बेद है आपका रेगवेद जिसकी रचना लगभग 3500 साल पहले गई रेगवेद में 1000 से जाना फ्रातनाएं हैं जन्हें सूक्त कहा जाते है सूक्त का मतलब होता है कि अच्छी तरह से बोला गया ये विविट्न देवी देवताओं कि इस्तिती में रचे गए इनमेंसे तीन देवता बहुत थी मात्पुन हैं कौन-कौन से देवता हैं अगनी इंद सौम अगनी आग कद्युटा इन्द योद्र कद्युटा वो सौम एक पौदा है जिससे एक खास प्याइप बनाया जाता है वैदिक प्राथनाओं की रचना अजिसियों की आचार विद्यातियों को इन्हें अक्षनों सब्दों और वाक्तियों में बाठ कर सस्वर पाठ द्वारां कंठस्त करवाती थे अधिकान सूपतों में कि रचेता सीखने और सिखाने वाले पूरुस थे कुछ प्राथनाओं की रचना महलाओं ने भी किये रेगवेद की भासा प्राथ संस्कित या बैदिक संस्कित कहलाती है तो मिस्कूल में जो संस्कित पढ़ते हो उससे यह भासा थोड़ी बेनने है संस्कित और अन भासा हैं संस्कित भासा भारोपिये भारत इवरोपिये भासा का परिवार है भारत की कई भासा हैं असमिया गुजराती हिंदी कस्मीरी और सिंधी एसियाई भासा हैं जैसे फार्ची जैसे फार्ची तथा इवरोप की बहुत सी भासा हैं जैसे अंग्रेजी फ्रांसीसी जर्मानी युनानी इतालवी इस्पेनिस आधी इसी परिवार से जुड़ी गई है। उन्हें एक भासा परिवार इसलिए कहा जाता है कि आरम में उनमें कई सब्द एक जैसे थे। उधारन के लिए मात संस्कित में माहिंदी में मदर अंग्रेजी सब्द को देखते हैं। हम जिन किताबों को पढ़ते हैं वे लिखी और छापी गई हैं। रिगवेद का अचारन किया गया था। सैवन किया जाता था ना कि पढ़ा जाता था। रचना के कई सदीयों बार इसे पहली बार लिखा गया है। जैसे चापने का काम तो मुश्किल से 200 साल पहली हुआ है। इतिहास का रिगवेद का ध्यन कैसी करते हैं। इतिहास का पुरातत्य विताओं की तरह ही अतीत के बारे में जानेकारी एकटा करते हैं। लेकिन बहुती काॉस्सिसों के अलावा फिरलेकित सिरूतों का भी उपयोब करते हैं। चलो देखते हैं कि रिगवेद को काधियन कैसे करते हैं। रिगवेद के कुछ सूख्त वार्टालाग के रूम में हैं, विस्वामित नामकरिशी। और देवियों के रूम में होजे दो नदियों व्यास और सतलुच के बीच यह संबाद एक ऐसे सूतकान से एक रिगवेद की एक पांडूलीपी है ठीक है भूर्ट बेक्च की चाल पर लिखी गई है पांडूलीपी कस्मीर में पाई गई थी लगवख 150 साल पर बस पहले से यार हुए यह पांडूलीपी आपकी पूरे महराष्ट के एक पुर्ष्ट काला है मिर्स रक्षित थे अभी भी थी अब बात करते हैं विस्वामित और नदियां विस्वामित यह नदियों अपने बच्छों को चाटती हुई दो दमक्ती गायों की तरह हैं दो पुर्द हो और एक दूसरे से मिल जाना चाहती हुई नदियां क्या होती है जल से परिपूर हम देवताओं के बनाए रास्ते पर चत्ती है एक बार निकलने पर हमें रोका नहीं जा सकता है रिसी तो हमसे प्रातना क्यों कर रहे हो नदियां बोलना फिर विस्वामित है बैनो मुझे की फ्रातना सुनो मैं रथों और गाड़ियों से बहुत दूर से आया हूँ खिर्पया करके हकने जल को हमारे रथों गाड़ियों की दुर्यों के उस पर ना उठाओ ताकि हम आसानी से उस पार जा सकये नदिया क्या ऑलती है हम तुमारी फ्रातना सुनेंगे जिसलिए तु कि जिस समाज में विसी रहते थे, वहां घोडों और गायों का बहुत मत दिया जाता था, इसलिए नदियों की तुल्डा घोडों और गायों से की गई है, रगवेद की प्रातनाओं में अन्न दूसरी नदियां, खासकर सरसुती, सिंधू और उसकी साहिक नदियों का भी जिक गंगा यमना का उलेग सरफ एक बार है, याद रखना, गंगा और यमना का उलेग सरफ एक बार है, घोडों की लडाई में रत खींचने, ये काम में गोडों को लडाई में रत खींचने के काम में लाया जाता था, इन लडाईयों में मवेशी जीत कर लाया जाते थे, लड़ाईयां वैसे जमीन के लिए भी लड़ी जाती थी जहां अच्छे चारा हाय चारागाय हो जहां पर जो जैसी जद्ध तियार होने बाली थसलों का उप जाया जा सकता हो कुछ लड़ाईयां पानी के सिरोतों और लोगों को बंदी बनाने के लिए भी लड़ी जाती थी लेकिन सबसे जादा मवेसियों के लिए गायों के लिए लड़ा जाता थी यह उद्ध में जीतने जीते गए धन का कुछ वाकसरदार रख लेती थी तथा कुछ हिस्सा प्रोहितों को दिया जाता था से इस धन आम लोगों में बार्ट दिया जाता था कुछ धन यह करने के लिए भी प्युक्त होता था यह की आग में आहूती दी जाती थी आहूतियां देवी देवताओं को दी जाती थी, घी अनाज और कभी-कभी जानवरों को कि भी आहूति दी जाती थी, अधिकांस फुरुस इन एउत्तों में भाग लेते थे, कोई इस्थाई सहना नहीं थी इस समय तक, लेकिन लोग सभाओं में मिलते जुद्धे थे, एउत् कैसे लोगों को अपना सर्दा चुनते थे, जो बहादर और कुसल ही उत्ता हूँ, लोगों की विसेष्ता बताने वाले सब्दों, लोगों का बर्गीगन काम, भासा, परीवार, या संउगदाय, निवासिस्थान, या फिर सांसकेतिक परमपरा की आदार पर किया जाता रह है रिगवेद में लोगों की विशिष्टा बताने बाले कुछ सब्दों को देखो ऐसे दो समूव हैं जिनका वर्गीगन काम की आदार पर किया गया है पुरो है जिनें कभी-कभी ब्रह्मर कहा जाता था तरह तरह की यग और अनुष्टान करते थे दूसरे लोग थे राजा यह राजा वैसे नहीं थे जिनके बारे में तुम बाद में पड़ोगे यह ना तो बड़ी राजधानिया और महिलों में रहते थे ना इनके पास सेना थी ना ही एक कर्वसोगते थे फ्रेया राजा की मित्तिव के बाद उसका बेटा अपने आप इसासक नहीं बन जाता था जनता या पूरे समुदाय के लिए दो सब्दों का इस्तिमाल होता है एक था जन जिसका पेयोग हिंदी वा अन भासाओं में आज भी होता है दूसरा था विस जिससे बैस सब्द निकला है इस इस विस अपर तुम अंगली चर्टर में पढ़ेंगे ठीक रगबेत में विस जनों के ना मिलते हैं इसलिए हमें पुरू जन या विस या भरत जण विस यदू जन विस जैसे कई उले मिलते हैं जिन लोगों ने इन प्रात्नाओं की रचनागी वे कभी-कभी खुद को आरे करते थे, तथा अपने विरोधियों को दास या दसी कहते थे, दसी वे लोग थे जो यक नहीं करते थे, साय दूसरी भासा बोलते थे, बात के समय में दास, इस्तरी लिंग दासी, सब्द का मतलब गुलाम हो गया, दास बेश्तरी वपुर्स होते थे, जिनने योद में बंदी बनाया जाता थे, उन्हें उनके मालिक की जैदात माना जाता था, जो भी काम मालिक चाहते थे, उन्हें वह सब करना पड़ता था, जिसे योग में, ओ महादीप के उत्परबश्चे में महापासाणों की, यह सिलाखन महापासाण, महा मतलब बड़ा, पासाण मतलब पत्थर, नाम से जान जाते हैं, यह पत्थर दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा बड़े करीने से लगाए गए थे, महापासाण कब्रें बनाने की बिता लगवक तीन हजार साल पहली कुछ महापासाण जमीन के उपर देखे जाते थे, कुछ महापासाण जमीन के बीतर, यह हैं देखी, कई बार पुरातत दिनों को गोला का सजाय हुए पत्थर मिले, कई बार अकेला खड़ा हुआ पत्थर मिलता है, यह एक ही प्रिमार हैं जो जमीन के नीचे कपरों को दर साते हैं महापासाण पासाणों के निर्मार के लिए लोगों द्वारा कई तरह के काम करने पड़ते थे हमने जो कार सुची की बनाई है उन्हें किरम्मत करते हैं यह उपर जो दिया गया महापासाण को ताभूत सवाधान शिष्ट कहा जाता है यहां देखिए यह ठीक है यह कब्र इन सब कप्रों में कुछ समानता है है घ्रित को को खास के मिट्टी के वर्तनों के साथ दपना जाता था जिनने काले लाल मिट्टी के वरतन है यान कि ब्लेक एंड रेड वियर, वियर के नाम से जाने जाता था, इसके साथ, इनके साथ ही, मिले हैं लोही के ओजार और हत्यार, गोड़ों के कंगाल, सामान, और पत्थर और सोने के गहते हैं, देखिए, महापाराण, काल में मिले लोही के सामान, पायूर, गोड़ी के सामान, यह आपके कुलाड़ियां है, और यह नीचे कटार है, ठीक, लोगों की सामाजिक आसमानताओं के बारे में पता करना है, कैसी करेंगे, पूरा तत्ते हैं मानते हैं कि कंगाल, कंगाल के साथ पाई गई, चीज़ें मरे हुए ब्यक्ति की ही रही होगी, कभी-कभी एक कब्र की तुल्ला में, दूसरी कब्र में जाना चीज़ें मिलती है ब्रह्मागिरी की खोल, यहां एक व्यक्ति की कब्र से में 33 सौने की मनके और संक पाए गए, दूसरे कंकालों के पास सिर्फ कुछ मिट्टी के वर्तन में ही पाए गए, दपनाये गए लोगों की सामाजी किस्ति में विन्नता हो, कुछ लोग अमीर थे और कुछ लोग गरीब कुछ लोग सरदार थे, दूसरे अनुयाई थे, क्या कुछ कब्र गाएं खास परिवारों के लिए थे, कभी-कभी महाबासारणों में एक से अधे कंकाल मिले हैं, वे यह दरसाते हैं, इसाइद एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पर अलग-लग समय पर दपनाये ग टांस चिन्नों का काम करते थे, जहां लोग आवस्तक्ता अनुसरा सबों को दखना ने दुबारा आख सकते थे, इनाम गाओं की एक विशिष्ट वेक्ति की कब्र, भीमा की साइद नदी गोड की किनारे एक जगह है, इस जगह पर 3600 से 2700 साल पहले लोग रहते थे, यहां वैस के लोगों को तुरया गड़ों में सीधा लिटा कर दखनाया जाता था, उनका सिरह उत्तर क्यों होते था, कई बार उन्हें घर के अंदर ही दखनाया जाता था, ऐसे वलतन जिन में सायद खाना और पानी हो दखनाया गए सबों के पास लगती जाते थे, एक आदमी को पांच कबरों वाले मकान के आंगर में, चार पेरों वाले मिट्टी के बड़े से संदूप में दखनाया गया, वस्ती के बीच में बसा यह गाओं, यह घर गाओं के सबसे बड़े घरों में से एक है, इस घर में एक अनाज का गोदांबी, सब के पैर मोड़े हुएं, तो छोटे आकार के आदार पर एक कच्छे के कंकाल को असानी से पहचाना जा सकता है, लेकिन बच्चे और बच्ची के कंकाल की भी बड़ा फर्क नहीं ह подар क्या पता लगा सकते हैं कि कंकाल किसी पुरुस का है या इस तरी का कभी-कभी लोग कंकाल के साथ मिले सामानों के आदार पर इसका अंदाजार लगाते हैं वो धारन के लिए यदि कंकाल के साथ गहने मिलते हैं तो कई बार उसे महला का कंकाल मान लिया जाते हैं लेकिन ऐसी समझ के साथ समझ्या हैं, अपसर पूरुस भी इस समझ आभूसान पहें देते हैं। कंकाल का लिंग पहचानने का ये बहतर तरीका उसकी हक्ति इस्त्रियों की जान, क्योंकि महलाओं को बच्चों को जर्म देते हैं, इसलिए उनकी कर्टी पिदेश या कूला पूरुसों से जादा बड़ा होता था। ये समझ कंकालों के आधुनिक अध्यान पर आधारे थे हैं। आज से लगवग दोहजार साल पहले चरक नाम के पिसिद्ध बैद हुए थे, उन्होंने चिकसा सास्त पर चरक सहता नाम की किताब भी लेखी थी, बेर कहते हैं कि मनुस्त के शरीर में तीन सो साथ हत्ती इस्त्रियां होती हैं। ये आधुन एक शरीर की रचना विज्ञान की 206 हर इस्त्रियों से काफी कोशकाओं से काफी हट्डियों से जानदा है। संभावतर चरक ने अपनी गिंदी में दात, हस्त के जोड़ और काटी लेज को जोड़ कर यह देखा होगा। ठीक है। इनाम गाओं के लोगों के कामदंदे। इनाम गाओं में पुरातत विदों को गय हूँ, जो चावल, दाल, वाजरा मतर, तिल के बीज मिले हैं। कई जानबारों की हड्डियां भी मिली हैं। कई हड्डियों पर काटने की निसान से यह अंदाजा होता है कि लोग ने खाते होंगे। गाय बेल, बेड बक्रीव, बैंस, कुत्ता गोडा, गधा सुगर, सामज, चितक बार, हेरन, कृष्ण में, खरहा, नेवला, चिडिया, घडियाल, कच्छुरा, क्यंकडा, मचली की हड्डियां भी पाई यही समय। ऐसे साक्ष मिले हैं कि बेर, आवला, जाउन, खजूर, और कई तरह की रस भरियां 31 की जाती हैं। चीन लगवग 3500 साल पहले हम यहां की लेखन कला के सबसे फुराने उधारन पाते हैं। इस देख़ा है, ठीक है। यह जानवरों की हड्डियों पर लेखा गया था। इन्हें भविस्तमाड़ी करने बाले हड्डियां कहा जाता था। क्योंकि यह मानता थी कि यह भविस्त बताती है। राजा लोग लिपी कारों से इन हड्डियों पर सवाल लगवाते थे क्या विस योद्ध जीतेंगे क्या फसल अच्छी होगी क्या उन्हें पुत्त होंगे फिर इन हड्डियों को आग में डाल दिया जाता था जहां इनमें गर्मी से चटक कर दरार पड़ जाती थी वविस वक्ता इन दरारों को बड़े ध्यान से देखकर वविस्वारी करने की कौसिस करते थे जैसा साथ तुम भी सोच रहे होगे कि बाविस सिता कभी कभी गलती भी हो सकती थी इसमें इस राजा सहरों में महल बना कर थे उन्होंने बेशुमार दौलत एकटी कर ली थी जिन से बड़े बड़े नकासी किये हुए कांसे के बरतन सामित थी लेकिन पिल्लूही का इस्तेमाल करना नहीं जान देती अभी तो ठीक है इसमें हम लोगों ने देखे हैं उपयोगी सब्द जैसे बेद देख ली बेद साल पहले महापासाड निर्मार की सरुवा थीन जार साल पहले हुए इनाम गाउं से करिस्कों का निवास चतिस सो से शताइससो साल मेले चरण इफाइव वेदशार् defl साल पहले अब आपको एक कुश्टण है ठीक है अब ब्यास के लिए लगाती रही है ओ अब तो यह था हमारा फोर्थ नंबर चेप्टर क्या बताती है हमें कप्प्रें किताबें और कप्प्रें अब आंगे बात करें कि राज राजा और एक प्राचीन गर्राज के बारे में कि यादर तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कप्षा चटवी की हमारा अतीद फष्ट के नाम से जुआ की वोक्स है उसी के बारे में ठीक है तो इसके कवर पेज पर जब भी आप लोग खरीदो या कहीं से डाउलोड करो तो उस पर लिखा होगा कवर पेज पर हमारा अतीद फष्ट तो इसमें हम लोग बात कर चुके थे क्या बताती हैं हमें किताबें और कब्रें रबात करना था राज राजा और प्राचीन गर्वराज के वाज में ठीक है याद रखिए मैं फिर से वही बोलूगा कि इसे एक कहानी की तरह पढ़िए या फिर सुनिये क्योंकि इसमें समझने लायक कुछ भी नहीं है बहुत ही साधार्ण सब्दों में लिखी गई है एक दो बार आप लोग सुनोगे या पढ़ोगे अपने आप आपका कॉंसेप् ठीक चुनाव का दिन था जब संकरम उठा तो उसने देखा कि उसके नाना नानी बोर्ट डालने जा रहे हैं दरसल के चुनाव केंद पर सबसे बहले पहुँचना चाहते थे संकरम जानना चाहता था कि आखिर वे इतने उतसाहित क्यों थे उनके नाना जी ने उसे जल्दी समझाने की कौसिप की और कहा आज हमें अपने सासकों का चुनाव करने जाना हैं कुछ लोग सासक कैसे बने हैं लगव पचास बरसों से हम अपने सासकों का चुनाव मद्दान के जरीए करते आ रहे हैं लेकिन बहुत पहले लोग सासक कैसे बनते थे हमने अत्यार चाहर में पढ़ा है कि कुछ राजा संभावता जन यानी लोगों द्वारा चुने जाते थे परन्तु करीब तीन हजार साल पहले राजा बनने की स्पिक्रिया में कुछ परीवतन दिखाई दी कुछ लोग बड़े बड़े यगों को आयोजित कर राजा की रूमें पितिश्ठित हो गए असो मेग यग एक ऐसा ही आयोजिन था इसमें एक घोड़े को राजा की लोगों की देखरेक में सुतंत विचरन के लिए छोड़ दिया जाता था इस घोड़े को किसी दूतरे राजा ने रोका तो उसे वहां असो मेग यग करने बले राजा से लड़ाई करनी पड़ती थी अगर उन्होंने घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब यह होता था कि असो मेग यग करने वाला राजा सबसे ज़्यादा सकती साली है इसके बाद उन राजाओं वो यग में आमंतित किया जाता था यह यग विसिष्ट पुरोहितों द्वारा समपन किया जाता था इसके लिए उन्हें उपहारों से सम्मानित किया जाता था 801, 801 मेग यग करने वाला राजा बहुत 37 साली माना जाता था यग में आमन्ति सभी राजा उनके लिए उपभाल लाती थी यह सभी आयोजना मेराजा का मुक्रिस्थान होता था उसे राज सिंगासन या बाप की खाल के एक विसेश आसन पर बैठाया जाता था योदे छेत में राजा का साल्थी उसका सहचर होता था यग के आउसर पर वह राजा राजा की विजय विजयाओं तथा अन गुड़ों का गान करता था राजा की सगे संबंदी खासकर उस की राणिया तथा पुत्रों को भी कई चोटे-चोटे अनुष्ठान करने होते थे अन्य सारे आमंतित राजाओं का काम सरफ बैठ कर येकी की पूरी पिक्रिया को देखना बर था राजा के उपर पुरोहित पवित्यजल के छिड़काओं के साथ साथ अन्य कई अनुष्ठान करता था विस अथवा वैस जैसे सामान लोग उपहाल लाती थे जन्हें पुरोहित सूद मानती थे उन्हें कई अनुष्ठानों में सामिल नहीं किया जाता था, जैने पूरे हित लोग सूध मानती थी, उन्हें कई अनुष्ठानों में सामिल नहीं किया जाता था, यानि की बेदभाव था इस समय में, वर्ड, इस समय उत्तर भारत में खासकर गंगा यमनाचित में कई के बाद रच्चे होने के कारण यह उत्तरवेदिक ग्रंथ कहे जाते हैं इसके इंतरगत सामवेद आपका यह जूलवेद अथरवेद तथा अन्य ग्रंथ सामिल हैं पुरोहिद द्वारा रच्चे तिन ग्रंथों में विवेन पिकार के अनुष्ठान और उनकी संपादन की विदिया बताई गए हैं इसमें सामाजिक नेमों के बारे में भी बताये गया हैं वो समय समाज में कई समोह थे जिनमें आपका पुरोहिद यह उद्धा, किर्षक, पसुबालक, ब्यापारी, सिल्वकार, सैमिक, मचली पकड़ने वाले तथा जंगल में रहने वाले लोग स सामिल थे जहां कुछ पुरोहिद तथा यह उद्धा बेवावसाली थे कोहीं कुछ किर्षक और ब्यापारी भी धनवान थे दूसरी और पसुबालक, सिल्वकार, सैमिक, मचली पकड़ने वाले, सिकारी तथा भोजन, संग्रायप निर्धन ते गरीब थे तिया काम वेदों का अध्यापन और यग करना था जिनके लिए उपभार मिलता था दूसरा पिधार इस्थान सासकों का जिन्हें छत्तिय कहा जाता था इनका काम योत्य करना और लोगों की रक्चा करना था तीसरे इस्थान पर विश या वैस थे इनमें किर्षक, पसुपालत औ सूद्रों का इनका काम अन्य तीनों बड़ों की सेवा करना था इन्हें कोई अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं होता था इनकी इस्तिति यानिकी बहुत देड़ी है थी प्रया औरतों को भी सूद्रों के समाल माना जाता था यानिकी औरतों की इस्तिति भी बहुत धराप् माहिलाओं तथा सुद्रों को बैद, वेदों के अधिन का अधिकार नहीं होता था पुर्वोहित्तों के अनुसार सभी बरड़ों करने धारण जन्म के आधार पर होता था इस समर बरड़ वेवस्था की जन्म के आधार पर थी उधारन के तोड़ पर ब्रह्मण मातापिता की संतान ब्रह्मिडी यूती थी बाद में कुछ लोगों को अच्छूद माना गए अच्छूद बर्ण में कुछ सिल्वकार, सिकारी तथा भोजन, संगराथ सामिल थी साथ ही इनमें बे लोग भी आते थे जो सबों को दखनाने, जलाने का काम करते थे इन लोगों से संपर्ट आपवित्म माना जाता था कई लोगों ने द्रह्मणों द्वारा बनाई हुई इस विवस्था को सुईकारा नहीं किया कुछ राजा स्वयμά को प्रोहे से सेष्ट मानते थे, कुछ लोग जनम के आधार पर बर्ण नह kaikतारण सही नहीं मानते थे इसके अत्रिक्त कुछ लोग बे उसाय के आधार पर लोगों के भी पेडवाव उचित नहीं समझते थे जबकि कुछ लोग चायते थी कि अनुष्ठान सप्पन करने का दिकार सबका हो कई लोगों ने छुगाचूत की आलोजना किये इस उब महादीप के पूर्वत्तर चित जैसे कई लागों में सामाजिक आर्थिक आसमानता बहुत कम थी या पुर्वहितों का प्रवाव भी बहुत सी मिलता तरह हैं जन्पद आपके यह क्या है यह चित है आपका चित्त दूसर पात इस तरह के पातों में ज्यादा थालियां कटोरियां ही मिलती हैं यह पात बहुत ही पथली सतय की सुन्दर और चिकने थे हैं, थायद इसका पर खास मौकों पर महत्पून लोगों को भोजन परोसने के लिए किया जाता हूँ जनपत में आपकी बात करें तो महायगों को करने वाला राजा आप जन के राजा ना होकर जनपदों के राजा माने जाने लेगी जनपत का साबदेकर जन के बसने की जगए होती है, कुछ महत्पून जनपत पुरा तत्तों ने इन जनपतों की कई बस्तियों की खुदाई की, दिल्ली में पुराना किला, उत्तरपदेश के मेरट के पास हश्तिनापूर, एटा के पास अतरंजी केड़ा, इनमें पिरमुक है, खुदाई से फता चला है कि लोग जोपडियों में रहते थे, और मवेस दूसर और कुछ लाल रंग के होते थे, इन पुरा इस्थलों में कुछ विसेश पेकार की बरतन मिले हैं, जिनें चित्तित दूसर पात की रूम में जाना जाता है, जैसा कि इनके नाम से ही स्वष्ट है कि इन बरतनों पर चित्तिकारी की गई है, यामतोर पर सरल रेखाओ तथा जैमतिय आगतियों की रूम में हैं, महा जनपद, करीब 2500 यानि की 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक मतपूर हो गए, उन्हें महा जनपद कहा जाने लगा, अधिक तर महा जनपदों की एक ही राजधानी होती थी, कई राजधानियों में किलेवंदी की गई थी, इनके राजाओं के आत्मर से डर कर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्मार किया, कुछ राजा भी राजधानी के चारोगोर, विसाल, उची, फिर्भावसाली, दीवार खड़ी कर अपनी समरिदी और सक्ती का पिदर्शन करते थी, इस तरह से किले के अंदर रहने वाले लोगों और छित कर पर नेंतर रखना भी सरल हो जाता हुगा, इस तरह की विसाल दीवार बनाने के लिए ब्यापक युजना किया वस्त्ता थी, और लाकों की संख्या में इंटों, पत्रों का इंतिजाम करना पड़ता था, हजारों इस्तुरी पुरसूं, बच्चों नों इसके लिए अधिक अथक प्रियास परिस्त्यम किया होगा, इसके लिए संसादनों की आवस्त्ता पड़ती होगी, यह हैं आपके महाजनपत और नगाजनपत, ठीक, यह आपकी कावुल नदी है, पहले पता है पाकिस्तान, यह नेपाल, बोटान, म्यादमार, इसके लिए उप महादीव के हिस्ता थे, इस्रीलंका भी, यह आपका अंडवान एकोबार है, दुईप सभू, यह आपकी बंगल की खाड़ी है, यह अरब सागर है, यह आपका लक्चिदीव है, यह आपकी कावेरी दच्छन भारत में, कावेरी नदीव है, यह सभी बंग जयन है, राजगरय, कोसांबी, हस्तिनापूर, यहां जेलम नदी है, तक्छला था यहां, सतलज, रभी, रभी, चैनाव, जेलम, गंधार यहां उपर, यह आपका बैसाली है, यह आपका मगद है, यह आपकी ब्रमपुत नदी, गंगाव ब्रमपुत, यही संदरवन का डि बनाती है, यह आपकी बंगाल की खाड़ी में देती है, चंबा, नदी है, इसे आप चंबल वोलते हैं, तो यह आपके प्रमपुत महाजनपद और नगर प्रमपुन जनपद, आंगे बात करके हैं, अब राजा, अब राजा सैना रखने लगे थे, सेपाहियों को नेमित ब कच्छा आठ, सुरी, अध्याय आठ में पड़ोगी, कोसंभी की दिवार, यह चित आधुनेक उत्तरप्रदेश के इलावात के पास मिली इंट की दिवार काउसे से, इसके एक भाग का निर्मार्व संभोता 2500 साल पहली हुया, देखिए, आंगे बात करते हैं, कर, महाजनपदों के राजा बिसाल के लिए बनवाते थे, बड़ी सेना रखते थे, इसके लिए उन्हें पिचोर संसाधनों की आवस्त्ता होती थी, इसलिए उन्हें करमचारियों की भी आवस्त्ता होती थी, अताह महाजनपदों के राजा लोगों द्वारा समय समर्व पर ल किसान थे प्रया उपच का ये लोग एक बटी 6 बाहिस साथ करके रूम में निर्दारित किया जाता था, जिसे भाग कहा जाता था, कारीगरों के ऊपर भी कर लगाये गए जो प्रया स्रम के रूम में चुकाय जाते थे, जैसा कि एक बुनकर लोहार या सुनार को राजा के लिए महिने के में एक दिन काम करना पड़ता था पसुपालकों को जानवरों या उनके उत्पात के रूम में कर देना पड़ता था ब्यापारियों को सामान खरीदने वैचने पर भी कर देना पड़ता था आखेटकों और संग्राखों को जल से प्राप्त वस्तुएं देनी पड़ती थी बात करते हैं किर्सी में परीवत इसे उकम है किर्सी के छित में दो बड़े परीवत तनाए हलके फाल का अब लोहे से बनने लगे हलके जो फाल होती थे लोहे के बनने लगे अकठोर जमीन को लकड़ी के फाल की तुल्ला में लोहे के फाल से आसानी से जोता जा सकता था इससे फसलों की उपज बढ़ दिए दूसरा लोगों ने धान के पोदों का रोपर सुरू किया अब पहले की तुल्ला में बहुत जाना पोदे जीवित रह जाते थे इसलिए पैदावार भी जाना होने लगी इसमें कमर कोड़ परिस्यम लगता था एकाम जाना तर्व दासी भूमीन खेती मज़दूर करते थे आंगे बाद करते हैं लोग मगत जनपत के बारे में लगबग 200 सालों के बीच बीतर मगत सबसे मत्पूर जनपत बन गया गंगा और सौन जैसी नदियां मगत से होकर बहती थी याताय जल वितरन जमीन को उपजाओ बनाने के लिए बहुत महत्पूर थी मगत का एक हिस्सा जंगलों से भराता इन जंगलों में रहने वाले हातियों को पकड़ कर उन्हें पिसीख चित कर सेना के काम में लाया जाता थी यही नहीं जंगलों से घर गाड़ियां तथा रत बनाने के लिए लकड़ी मिलती थी इसके इलाबा इस चित में लोहे के ऐस्की किखताने मजबूत और जार वर हत्यार बनाने के लिए बहुत उपयोगी थी मगद में दो बहुती सक्ती साली सासक हुए अपका एक बिम्मी चार दूस्तरा था अजात सत्रू अन्य जनपदों को जीतने के लिए हर संभाव साधना अपनाते थे महा पदमनंद एक और मतपूर सा सकता उन्होंने अपने नेतन कचित इस महादीब के उत्तरपश्ची मी भाग तक पहला दिया था बिहार में राजग्रे आधुनिक राजगित कई सालों तक मगत की राजधानी बनी रही बात में पाटली पुत आज का पटना को राजधानी बना गया 2300 साल याने की 2300 साल से भी पहली की बात है कि मेर्शी डोनिया का राजा सिकंदर विस्त विजय करना चाहता था पूरी तरह सफल ना होने पर भी हुए मिस्त और पश्चे में सिया कि कुछ राजधियों को जीतता हुआ भारतियों महादी में ब्यास नदी के किनारे तक पहुँच गया जब उसने मगत की और कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इंकार कर दिया बेशबास से भायवी थे कि भारत के सास्मप के पास पैदल रत और हाथियों की बड़ी सेना थे फिर है वच्ची जैसा कि तुमने उपर पढ़ा कि मगत एक सक्तिसाली राज़ बन गया था उसके नज़दी की वच्ची राज़ था जिसकी राज़दानी थी बैसाली बेहार यहां एक अलग किस्म की सासन विवस्ता थी जिसे गड़ या संग कहते हैं गड़ सब्द का प्योग कई सदस्वाले समूह के लिए किया जाता है और संग अर्था संगठन या सभा के लिए प्योग किया जाते हैं गड़ या संग में कई सासक होते थे कभी-कभी लोक एक साथ सासन करते थे जिसमें विसे पितेख व्यक्ति राजा कहला था ये सभी राजा विभेन अनुष्ठानों को एक साथ संपन करते थे सभाओं में बैटकर ये बात्ची वहस और बादविवा और कम कर इन सभावों में हिस्सा नहीं लेते थे वुद्ध और महाभी जिनके बारे में आप आंगे अध्याए शिक्स में पड़ोगे थे दोनों ही गड़ यह संग से संबंदी थे बहुत सायत में संग की जीवन का बहुत ही सजी बर्डन मिलता है वज्जी संग का बर्डन द दीग निका एक प्रिसिंद बॉद्ध ग्रंत है जिसमें बॉद्ध के कई व्याक्षण दिये गए इनने करीब तेई सो साल पहले लिखा गया तो बात करते हैं अजाद सत्रू और वज्जी संग के वारे में अजाद सत्रू वज्जी संग प्राक्मर करना चाहता था उन्हो उन्हें अपने मंत्री वश्यकार को बुद्ध के पास सलाय के लिए बेजा बुद्ध ने उनसे पूचा क्या हुए वज्जी सवाय निर्मित रूप से होती हैं तथा उनमें सभी सदस उबस्तित होते हैं जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है तो उन्होंने कहा कि वज्ज बातों पर द्यान देते रहेंगे वज्जी महलाओं के साथ जोड़ जवस्ति नहीं करेंगे उन्हें बंदक नहीं बनाएंगे सहरों तथंगाओं में चेत्यों का रख्राख खाओ करेंगे व्युहन मताओं लंभी संतों का संवान करेंगे उनके आने या जाने पर कोई रो को ने गड़ और संग पर विजय प्राप्त करें उन्हें अपने राज में सामिल किया इसके बाद इनके बारे में तुम कच्छा चटवी की इसी अतीत में फर्ष्ट में देखेंगे अध्याय दसमें ठीग यूनान और एंथिस लगवग 25 सौ साल पहले एंथिस के लोगों ने एक सासन विवस्था की स्थापन ती जिसे प्रिजातन्त या गर्तन्त कहते हैं प्रिजाका तन्त यह विवस्था लगवग 200 साल तक चली इसमें 30 साल से उपर के उन सभी पोरुसों को फून नागरिकता प्राप्ती जो दास नहीं थे वहाँ एक सभा थी जो मत्पून बिश सेना नौ सेना में अपनी सिवाएं देनी होती थी औरतों को नागरिक का दर्जा नहीं मिलता था समय ब्यापारियों और सिल्प कारों के रूम में 30 में रहने वाले रहने और काम करने वाले बहुत से विद्येसियों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थी एं 30 में ख़दा है राजा अस्व में भी देखा है वर्ड देखा है जनपद महाजनपद के लिए इवन दी सैना कर पोद पोद रोपन गड़ अबा संग प्रिजादबंद ठीक है यह आपके कुश्चन से यह देख लीजिए अब ब्यास के लिए ठीक है आपके इसकी तो लेजी यह यह फिर आपके टेलीग्राम पर ढाल दूंगा ठीक है बुक्सी यह हैं आपके नेशासर लगबद तीन सो साल पहले महाजनपद आपके सब्सक्राइब तीन हजार साल पहले महाजनपद तीन हजार साल पहले सिकंदर काकमर दीन निकार कर लेकन लगबब तेश साल पहले गड़ इवं संग राज्यों का लगबब पंद्रह सु साल पहले यह हैं आपके देखती रहना तो यह था का पाँचवा जप्टन आंगे बात करेंगे नए विचारों की बारे में ठीक अंगला जप्टर हम लोग देखेंगे नमसकार दोस्तों तो चलिए मोग बात करने हैं एंसी ए आटी बुक्स के बारे में तो हम लोग बात करने कच्च चट भी ही हमारा अतीत के नाम से जो फष्ट के नाम से हमारा अतीत फष्ट के नाम से जो आपकी बुक्स है उसी के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग तो इसमें अभी तक हम लोग 5 चेप्टर खतम कर चुके हैं राज, राजा और एक फ्राचिन गड़राज के बारे में देख चुके थी इसमें बात करने वाले हैं नए विसन नए विचार के बारे में छटबा छटबतर रहे हैं आपका नए विसन और नए विचार ठीक याद रखिए फिर से यही कहूँगा मैं तो कि कप्छा आठवी तक की बुक्स के लिए आप लोग एक कहानी की तरह पढ़िए चाहिए फिर एक कहानी की तरह सुनिए जो भी आपको सुटेवल लगे बैसा करिए लेकिन इसमें समझाने लाए कुछ भी नहीं है इसलिए यह तो किवल बेस तयार करने के लिए आपका एक माद्य में तो एक दो बार आप पढ़ेंगे याद सुनेंगे अपने आप कॉंसेप्ट किलियर हो जाएगा आपका अनगा निकली सेर्व पर अनगा आज पहली बार अपने विद्याले की ओर से सेर्व पर जा रही थी इसके लिए उसने देर रात पूरे महराश्ट से वुवरानसी उत्तरतेज की ट्रेंड पकड़ी इस्टेशन पर अनगा को छोड़ने आई उसकी माने अध्याप्रिका से क कि बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ साथ उस उन्हें साधनात दिखाने भी ले जाईएगा अब बात करते हैं हम लोग बुद्ध की कहानी मातमा बहुत दिखी बुद्ध की कहानी बुद्ध धरम के संस्थाबग सिद्धार थे जिनने गौतम के नाम से भी जाना जाता है उनका जनम लगभग 2500 यानि की 2500 बर्स पूर हुआ था यह हुए समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परीवर्तन हो रहे थे जैसा कि तुमने अध्याय बांच में पढ़ा है जनपतों के गुछ राजा इस समय बहुत सत्ती साली हुए थे हजारों सालों के बाद फिर से नगर उबर रहे थे गाओं के जीवन भी में भी बदलाव आ रहा था बहुत से विचारक इन परीवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे भी जीवन के सच्चे अर्थ को भी ज करके सुखों को छोड़ दिया अनेक बरसों तक भी धिर्मड करते रहे तथा अन्विचारकों से मिलकर चल्चा करते रहे अंत्ता ग्यान पराप्ती के लिए उन्होंने स्वें रास्ता ढूनने का निश्चित किया इसके लिए उन्होंने बहुत गया बिहार में एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की अंत्ता उन्हें ग्यान पराप्त हुआ इसके बाद से बुद्ध के रोम में जाने गए वहां से विबरानसी के निकट इस्तित सार्नात गए और उन्होंने पहली बार के लिए कहां सार्नात में कुसी नारा में मित्तिव से पहले सेज़ जीवन उन्हें पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को सिक्षा देने में बितीत किया ठीक है बुद्ध ने सिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से बरा हुए और ऐसा हमारी इक्षा और लाल्चाओं जो हमेशा पूरी नहीं हो सकती के कारण होता है कभी कभी हम जो चाहते हैं और प्राप्त करने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते हैं और अधिक बस्थूओं को पाने की इक्षा करने लगते हैं बुद्ध ने इस लिप्षा को तृष्णा को कहा बुद्ध ने सिक्षद दी की आत्म सयम अपना कर हम ऐसी लाज़शा से मुक्ती पासकते हैं उन्होंने लोगों को तयालू होने तथा मनुस्यों को साथ जानवरों के जीवन पर भी आधर करने की सिक्षदी वे मानते थे कि हमारे कर्मों के पईडाम चाहे वे अच्छे हों या बुरे हों हमारे बर्तमान जीवन के साथ बात के जीवन को भी फिरभावित करते हैं बुद्ध ने अपनी सिख्चा सामान लोगों की प्राक्प्रत बहसा में दी। इस से सामान लोग भी उनकी संदेज को समझ पाएं। यह आप को दिख रहा है? यह है आपका सारनाथ इस्तूब। इस इमारत को इस्तूप के नाम से जाना जाता है, यह बुद्ध ने अपना सरम पितम उपदेश दिया था यहां, इसी घटना की इसमिती में यहां इस पूद का इस्तूप का निर्मार किया गया, आप अध्याय ग्यारे में इन इस्तूपों के बारे में पड़ेगी, थोड़ अपने बिवेक से मापे हैं, एक किसा गौत्मी की कहानी है, यह बुद्ध के समय में एक किसिद्ध कहानी है, एक समय की बात है कि किसा गौत्मी नामा के किस तरी कपुत मर गया, इस बात से वह इतनी दुखी हुई, कि वह अपने बच्चे को गोध में लिये, नगर की सड़ पर घूम घूम कर लोगों से प्रात्ना करने लगी कि कोई उसके पुद्oney को जीविद कर दे, एक भला बेक्ती उसे बुद्ध के फास ले गया, बुद्ध ने कहा कि मुझे एक मिठी सरसों के बीज ला कर दू, मैं तुम्हारे पुद्ध को जीविद कर दूगा, किसा गोत्म एक दरवाजी से दूसरे दरवाजी गई लेकिन वो है जहां भी गई उसने पाया कि हर घर में किसी ना किसी के पिता, माता, बहन, भाई, पती, पतनी, बच्चे, चाचा, चाची, दाला या दादी की मिद्धी हुई थी अब है ओपने सद तो यहां क्या समझाने का फिर्यास किया गया है कि जो इस धर्ती पर आया है वो जाएगा ठीक है फिर्य उपनसद जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले दूर अन्य चिंतक भी कठिन फिसंद का उत्तर ढूंडने का प्यास कर रहे थे उन में से कुछ मित्तिव के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे जबकि अन्य यगों की उपयोगता के बारे में जानने को सुख थे इन्वे से अधिकांश चिंतकों का यह मानना था कि इस बिस्व में कुछ तो ऐसा है जो की इस्थाई है और जो मित्तिव के बाद भी बचा रहता है उन्होंने इसका वर्डन आत्मा तथा ब्रह्मा अथवा सरव्वम आत्मा की रूम में किया है बिमानते थे कि अंत्ता आत्मा तथा ब्रह्मा एक ही है ऐसे कई विचारकों का संकलन उपनिसद में हुआ है उपनिसद उत्तरवेदिक गरंथों का हिस्सा थे उपनिसद का साब्दिकरत हुता है गुरू के समीब बैठना इन गिरंतों में अध्यापकों और विद्ध्यार्थियों की बीच बातचीत का संकलन किया गया है प्रेया ये विचार सामानता वार्तालाव के रूम में पिस्तुत किये गया है भारतिये दर्सन के छे पद्दिती सड़ दर्सन में से बोलती है सदियों से भारत द्वारा सत्य की बोद्रिक खोच का पित्य नितित्य दर्सन की छे साखाओं ने किया है इस साखाओं वैसे सिफ नियाय सांग के उग पूर मेवांसा और वेदान्त या उत्तर मेवांसा के नाम से जाने जाते है दर्सन की इन छे पदितियों की इस्तापना किरमसा रिसी कड़त, गौतम, कफिल, पतंजली, जैमनी और वियास द्वारा की गई हूँ जो आज भी देश में बहुत धिक चर्चाग को दिशा देते हैं जर्मन मूल के वेटिस भारदवेद फेडरिक मैक्स मूलर के अनसार दर्सन किन छे साखाओं का विकास कई पीडियों के दौरान व्यक्ति गद विचारकों के युगदान से हुआ है यग पी ये एक दूसरे से वेन देखते हैं तदाकी सत्य की इनकी समझ में आधार वो तालमिल दिखता है अब बात करते हैं बुद्धीमान विकारी या वारतालाप छंदोग उपनिसद नामक पिसिद्द उपनिसद की एक कहानी परादा रहे थे सौनक और अभी प्रितार्डि नामक दोरिसी सार बौम आत्मा की उपातना करते थे एक बार ये हुई बे भोजन करने के लिए बैटे एक विकारी आया और भोजन मागने लगा सौनक ने कहा कि हम तुमें कुछ नहीं दे सकते पूच आप किसकी उपातना करते हैं अभी तितारी ने उत्तरदिय के साक बौम आत्मा की उह मतलब आप यह जानते और भी नितिमान है जरिसी ओने कहा हां हां हम यह जानते एं यह अगर यह सार बौम आत्मा संपूरण विषी मैं बिद्वान है तो यह मेरे अंदर भी बिद्वान है मैं कौन हूँ मैं स्विस्ट का एक भाई भाग ही तुम हूँ तुम सत्त बोलते हो वीवा गरमर इसलिए है रिसियां रिसियों मुझे भोजन ना देकर आप उस सारबों आत्मात को भोजन देने से मना कर रहे हैं विखाग में भाग लेने वाले अधिकांस पुरस ब्रहमर तथा राजा होते थे कभी-कभी गार्गी जैसे इस तरही विचारकों का भी उलिक मिलता है विद्वता के लिए पिसिद्द गार्गी राजदरवारों में होने बाले बाद बिवाद में भाग लिया करती थी निर्धन प्य पढ़ पढ़ां सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीप जिग्यासा उपन हुई गोतम नामा के ब्रहमर ने उन्हें अपने विद्ध्यार्थियों की रूम में सुईकार किया थी वह अपने समय के सरवादीक पिसिद्द विचारकों में से एक बन गए उपने सत्य के कई वियाकरण बिद्ध फार्णी इस योग में कुछ अन्न विद्ध्वान भी खोज रहे थे उन्हें पिसित विद्ध्यानों में एक फार्णी ने संस्कित भासा की वियाकरण की रचना की उन्होंने सवरों तथम बेंजनों को एक विशिस क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों से काफी मिलते जुत्ये हैं। इसका पेव करोनों ने संस्कित भासा की प्रयोगों के नियम लगु सूत्रों के रूम में लिखे हैं। अब बात करते हैं हम लोग जैन धरम के बारे में इस योग में अर्थात लगवग 25 सो बर्स पूर जैन धरम के 24 वे तथा अंतिम तीरत कर वर्दमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रिसार किया वह वज्जी संग के लिच्वी कुल के एक छत्री राजकुमार थे इस संग के विशय में तुमने अट्याय पांच में पड़ा हैं तीस बस की आयू में उन्होंने घर छोड़ दिया किसने वह अर्दमान महावीर ने वह जंगलों में रहने लगे वह वारे वरस तक उन्होंने कठिन वा एका की जीवन वितीत किया इसके बाद उन्हें ग्रान प्राप्ति भी उनकी सिक्षा सरल थी सत जानने की एक्षा में रखने वाले पितेक इस्त्रीव अपर उसको अपना घर छोड़ देना चाहिए उनकी सिक्षा में सामिल था उन्हें अहिंसा की नीमों का कडाई से पालन करना चाहिए अर्था किसी भी जीव को ना तुटकष्ट देना चाहिए और ना ही उसकी हत्या करनी चाहिए महावीर के कहना था कि सभी जीव जीना चाहिए सभी के लिए जीवन पिरी है महावीर ने अपनी सिक्षा प्राकृत भासा में दी यही कारण है कि साधारन जन्वी उनके तथा उनके अनुवयाईयों की सिक्षाओं को समझ सके देश के अलग-अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग-अलग रूप पिचलित थे पिचलन्चित के आधार पर ही उनके अलग-अलग नाम थे जैसे मगद में बोले जाने वाली प्राकृत मगदी कहलाती थे जैन नाम से जाने करें महापीर के अनुवाईयों को भोजाएं के लिए भीच्चा मांग कर साला जीवन बितारना होता था उन्हें पूरी तरह से इमांदार होना पड़ता था चोरी ना करने की उन्हें सक्त हिदायत दी जाती थी उन्हें ब्रह्मा चर्म का पालन करना होता था पूरुसों को वस्तों से सब कुछ त्याग देना परता हूं कि जैन जैन सब्ड जिन सब्डसे निकला है जिसका अधुता है बिजेता महाबीर के लिए जिन सब्द का प्योग हुआ है कि उन्हें आपने आपको विज़य कर लिए को अधिकांस अपने आप पर गंट्रोल करनों को जैसे आप अपनी इंद्रियों पर काबू कर लेते हैं उसे विज्जन कहते हैं विजित ठीक अधिकास व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़ी नीमों का पालन करना बहुत कठिन था फिर भी हजारों व्यक्तियों नई जीवन से लिए को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया कई अपने घरों पर ही रहे और भिखो भिखुडी बने लोगों को भोजन पिदान कर उनकी साहता करते रहे मुक्ता ब्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया किसानों के लिए इन नेमों का पालन अतेंद कठिन था क्योंकि फसल की रक्चा के लिए उन्हें कीडे मकोडे को मारना गया महावी तथा उनके अनवयाईयों की सिख्षाएं कई सताफदी तक मौकिक रूप में रही बातमान रूप में उपलब्द जैन धर्म की सिख्षाएं लगवाग पंद्रह सोबर्स पूर्ग गुजरात में बल्लवी नामक इस्थान पर लिखी गई थी त्रयापका संग महावीर तथा बोत दोनों का ही मानना था कि घर का अद्याग करने पर ही सच्य ग्यान की पराप्ति हो सकती है ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संग नामक संगठन बनाया जहां घर का अद्याग करने बाले लोग एक साथ रह सकने संग में रहने वाले बहुत द्विक्चुमों के लिए बनाये गए नियम बीने पिटक नामगरंद में मिलते हैं बीने पिटक से हमें पता चलता है कि संग में फोरोसों और स्त्रीयों के रहने के लिए अलग-अलग विवस्ता थी सभी व्यक्ति संग में प्रवेश ले सकते थे हलाकि संग में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता पिता से, दासों को अपने स्वामी से राजा के यहां काम करने वाले लोगों को राजा से तथा करजदार को अपने देंदारों से अनुमती लेनी होती थी एक इस्तिरी को उसके लिए इसके लिए अपने पती से अनुमती लेनी होती थी संग में प्रवेश लेने वाले इस्तिरी पर उस बहुत साधा जीवन जीते थे बे अपना अधिकान समय ध्यान करने में बिताते थे और दिन के एक निश्चे समय में बे सहरों बागाओं में जाकर भीक्षा मागते थे यही कारण है कि उन्हें भीक्षो या भीक्षोडी साधू भीकारी के लिए प्राक्तिक सब्दे कहा गया है बे आम लोगों को सिक्षा देते थे और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे किसी तरह की आपसी लड़ाई का निप्टारा करने के लिए प्रया बैटकें भी किया करते थे संग में प्रवेश लेने में बालों में ब्रहमर्ट, चत्रिये, ब्यापारी, मजदूर, नाई, गड़काएं, तथन्दास सामिल थी नमें से कई लोगों ने बुद्ध की सिक्षाओं के विसाय में लेखा कुछ लोगों ने संग में अपने जीवन के विसाय में सुंदर कभीताओं की रचना की बिहार पहाड़ी को काट कर बनाईए यह गुफा यह कारले बरत्मान महराथ में विक्खू बिक्कूरी हैं इस सरण में, सरण इस तलों में रहका ध्यान हाथ यह है कारले की गुफा ठीक है विहार विहार जैद बता बहुत बिक्चू पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान गोमते हुए उपदेश दिया करते थे केवल बरसारितों में जब यात्रा कटना कठेन हो जाता था तो बे एक स्थान पर ही निवास करते थे एसे समय में भी अपने अनुयाईयों द्वारा वो द्यानों में बनवाए गए आइस्थाई निवासों में अत्वा पहाडी छित्रों की प्राक्तिक गुफाओं में रहती थे जैसे जैसे समय बीता का विक्खू विक्खुडियों ने स्वैम तथा उनके समर्त्कों ने अधिक स्थाई सरण स्थलों की अवस्चक्ता का अनुपव किया तब कई सरण स्थल बनाए गए जिनने विविहार कहा जबता है अरम भी विविहार लगली के बनाए गए थे बाद में इनकी निर्माड में इंटों का प्योग होने लगए पश्चिम भारत में विशेश कर कुछी विहार पहाडियों को खूद कर बनाए गए एद बहुत ग्रंद से जिराप्त होता है कि जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलगलक पहचान समाप्त हो जाती है ठीक उसी तरह बुद्ध के अनवाई जब भिक्चूओं की सैनी में प्रवेश करते थे करते हैं तो अपना वर्ड सैनी और प्रयुगार सब तयाग देते हैं प्रया किसी धनी ब्यापारी राजय अद्वा भू स्वामी द्वारां दान में दी गई भूमी पर विहार का निर्मार उद्धत हैं इस्थानिये ब्यक्ति भिक्कू भिक्टुडियों के लिए भोजन वस्त दवाईयां लेकर आते थे जिसके बदले ये विक्चू और विक्खुडी लोगों को सिक्षा देते थे आंगे आने वाली सदाब्दियों में बहुत धरम ओ महादी के विविन हिस्सों के साथ साथ बाहरी छित में भी फैल गया अम लोग अध्याय नौ में जानेगी इसके बारे में आस्रम विवस्था जैन तथा बहुत धरम जिस समय लोग पीय हो रहे थे लगवा उसी समय प्रहमणों ने आस्रम विवस्था कभी कास किया यहां आस्रम सब्द का तात्पर लोगों द्वारे रहने तथा ध्यान करने के लिए प्योग में आने वाले इस्थान से नहीं है ब ब्रहमचर के अंत्रगत ब्रहमण चत्रिय तथा बैस से यह फीक्षक की जाती थी कि इस चरण के दोरान वे साधा जीवन बिताकर बेदों का अध्यन करेंगी ग्रहस्त आस्रम के अंत्रगत उन्हें विवाय कर एक ग्रहस्त के रूम में रहना होता था वान प्रहस्त के अंत में लगाने पर बल दिया फ्रया इस्त्रियों को बेद पढ़ने की अनमती नहीं थी समय उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किये जाने बाले आस्त्रमों का ही अनुसरण धर्ना होता था इरान जर्थुस्त एक इरानी पेगंबर थी उनकी सिक्षाओं का संकलन जैन्द अविस्ता नामग्रेंद में मिलता है जैन्द अविस्ता की भासा तथा इसमें बढ़त रिती रवाज पेदों की भासा और रिती रवाजों से काफी मिलते जुते हैं जर्थुस्त की मूल सिक्षा का सूत सदविचार सदवचन सदिकार है ये इसोर वल सद तिधानता और सदविचार तिधान कीजिए जिनके जरी हम सांती बना सकें एक हजार से अधिक बर्सों तक जर्थुस्तवाद इरान का एक प्रमुक धर्म बढ़ा बाद में कुछ जर्थुस्तवाद इरान ने से आकर गोजरात महराष्ट के तट्टिये नगरों में बस गई बेलोग ही आज के पारिसीयों के पूरवज है तो इसमें हम लोगों ने उपयोगी सब्दे देख लिए प्रिफ्टा हो पाक प्राक्त हो आत्मा हो गर्मा हो चाय फिर ओपने सब जैन हो एंसा हो भिक्चू हो संग हो बिहार हो आसमा ठीक है यह आपके कुश्चन दिए गये हैं इन्हें देख लिए ना अब ब्यास के तौरपर यह हैं कुछ ठीक ह यह आपके कुछ मत पूर्तितियां है उपने सथ के विचारक जैन महादवीद तथा बहुत दिर लगवागे 25 सो बार्स पूर हुए जैन गरंथों का लेखन लगवा 15 सो बार्स पूर कुश्च आपके एक कुश्चन है ठीक हो गया तो यह था आपका छट बाले चप्टर न इस चैप्टर पर बात करेंगे हम लोग ठीक है हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे N.C.I.T. कप्छा छटवी की हमारा अतीत फ़ष्ट के नाम से जो किताब है उसी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे तो इसमें हम लोग उन्हें अभी तक 6 चैप्टर खतम कर चुके हैं 6 चैप्टर इसमें 6 चैप्टर था आपका नए विचार नए पिसन नए विचार इसमें बात करने वाले हम लोग असोक एक अनौका समराठ जिसमें योदिकार त्रेयार किया मैं हर वार आपको यही सलाय दूँगा कि आपके पास जिस तरह की सुगदा है या अगर आप लेक्चर किसी के सुन रहे हैं तो उसमें आप लोग कच्छा आठवी तक की NCIT को एक दो बार सुनें उससे आपका कॉंसेप्ट किलियर हो जाएगा या पिर एक दो बार पढ़ें क्योंकि इसमें नातू ज्याद़ टर्म्स ऐसे हैं कठिन हैं नहीं समझाने लाइक हैं बहुती सल सब्दों में लिखी गई हैं ठीक है असो एक अनौखा समराड जिसने योद्ध का तेया किया रोसन की रुपिय है जनम दिन पर रोसन को दादा जी ने कड़क नोट मिले दा पा रखा था उसे एक नया सेड़ी खरीदने का बहुत मन था लेकिन साथ ही वह बिल्कुल नए कड़क नोटों को देखना और चूप कर महसूस करना चाहती थी तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ गांदी जी का मुस्कराता चेहरा बना हुए था बाई तर पड़ा राज एक संबराज हम जिन सेरों के चित और रुपयों पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतियास है उन्हें पत्रों को काटकर बनाया गया और पर उन्हें सादनात में 12 साल इस्थम्भ पर इस्थापित किया गया इतियास के महान राजाओं में से एक कापका असोग के निर्देश पर इसके जैसे कई इस्थमब और पत्थरों पर अभिलेख उत्फिरेन किये गए इसके पहले कि हम यह जाने की अभिलेखों में क्या लेखा है यह समझने की कोशिस करें कि उनके राज़ को समराज क्यों कहा जाता था असोग जिस समराज पर सासन करते थे उसकी इस्थापना उसकी दादा चंदगुप्त मौर ने 2300 साल पहले यानि की 2300 साल पहले की थी इसकी स्थापना चाडक या कोटल नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंदगुप्त की सहायता की थी चाड़क के कई बिचार हमें अरतसास्त नाम की किताब में मिलते हैं। अरतसास्त कित से सम्मंदित है चाड़क की की बुख से टीकुप्ति वंस जब एक ही परिवार के कई सदस एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंस का कहा जाता है मौर बंस में तेन महत्पूर राजा हुए कौन कौन से पहला पचन्द गुप्त उसका बेटा विंदू सार विंदू सार कपुत असोग ठीक है समराज में बहुत सी नगर थे इन में समराज की राधानी पाटली पूर्त और उजयन तक्च सिला जैसे नगर फिर्मुक थे तक्च सिला उत्तर पश्चे मौर्भद देशिया के लिए आने जाने का मार्ग था दूसरी तर उजयन उत्तरी भारत से दश्चिणी भारत जाने वाले वह राष्टे में पढ़ता था साइद नगरों में ब्यापारी, सरकारी, अधिकारी और सिल्वकार रहते थे जिन जगों पर असोक किसे लालेक मिले हैं, उन्हें लाग बिंदूओं से दिखाये गया है इसमें, माचित में, ठीक, ये सारे इलाके समराज के भीतर थे, उन देशों के नाम बताओ, जहां सोक की अविलेक मिले हैं, ठीक, समराज के बहुत बड़े छेत्रों में किसानों उपसुपालकों के गाउं पसे हुए थे, मद भारत जैसे इलाकों में जंदतर रिस्सा जंगलों से भरा हुए था, वहां पर लोग फल, फूल, फूल का संगरण और जानवरों का सिकार करके अपनी जेविका चलाते थे, समराज के अलग-अलग इलाकों में लोग भिन-भि भासा बोलते थे, बेलोग साइद अलग-अलग विकार का बोजन करते थे, यहां तक कि अलग-अलग किस्म की फोसाग भी पहनते थे, मौ समराज, उसे उपके पिरमुकनागर और अभिलिक प्राप्त हैं हो, ठीक है, याद रखना, ओब महादीम में पहले अपना है, पाकिस यह आपका म्यान मार है, यह भी सामिल था, ठीक है, और नीचे आपका स्रीलंका भी सामिल था, यह आपके जो लाल बिंदू में है, अभी लेखों के प्राप्ती स्थल है, और जो काले बिंदू है, यह महत्वोन नगर है, यह आपका अंडबान दूइप समूर है, यह बंग कंधार लंपक, साथ बाजगड़, गड़ा मंस, सिहरा, कल्सी, टोपरा, मेरट, बहापुर, गिरनार, पंगुर रिरिया, सांची, रूपनाथ, गुजर, कोसामबीश, इलावा सारनाथ, लुम्मिनी, यमपुर्वा, लोरिया, अरग, अराज, टी है, फिर आपका दोली है, ये जोगड़ है, सोपारा है, सन्नाथी है, मस्की है, एरा गुड़ी है, ब्रह्मागरी है, ये थे आपके, लाल बिंदु में जो रखे हुएं, अभी लेकों के प्राप्ति, इस थर, बात करते हैं, अगे बात करते हैं, राज समराज से कैसे बिनने है, समराज से, चूकि समराज राजियों से बड़ी होते हैं, और उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की जरूरत होती है, इसलिए समराटों को राजाओं की तुला में, जान्दा संसादनों की जरूरत होती है, इसी करेकटिक करने वाले अधिकारियों की जरूरत होती है समराज का पिसासन चुकि मौर समराज बहुत बढ़ा था इसलिए अलग-अलग इस्सों पर अलग-अलग ढंग से सासन किया जाता था पाटलीपुत और उसके आसपास के इलाकों पर समराज का सीधा नियत्र था इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गाउं और सहरों के किसान, पसुपालक, सिल्वकात और व्यापारियों से करेकट्था करने के लिए राजा अधिकारियों की नेवति करता था जो राजा के आदेसों का उलगन करती थे अधिकारी उनको सजा भी देते थे इन में से कई अधिकारियों को बेतन भी दिया जाता था संदेश बाहक एक जगह से दूसरे जगह गूमते रहते थे राजा के जासूस अधिकारियों के कार कलाब पर नजर रखते थे इन सब के उपर समराट था जो राजपरीवार एवन वरिष्ट मंत्रियों की साहता से सब पर नेंतर रखता था मौर समराज के वीतर कई छोटे-छोटे छेत या प्रांते इन पर तक्छिसिला या उज्जनी जैसे प्रांतिय राजधानियों से सासन किया जाता था खुछ हद तर फाटली पोत से इन छेतरों पर नेंतर रखा जाता था अक्तर राजकुमारों को वहां का राजपाल गवर्नर बना कर भेजा जाता था लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगों पर इस्थानिय परंपराओं और नीमों को ही माना जाता था फ्रादे से केंद्रों के बीच बिस्त तच्छेत थे इनके इलापों में मौर सासक तरे मारगों और नदियों पर नियंतन रखने की कौसिस करते थे जो की आवागमन के लिए महत्पूर थे यहां से उन्हें जो की संसाधन कर और भेंट की रूम में मिलते थे उसे एकटा किया जाता था उधारन के लिए अरत स्थास्त मेया लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दच्छिड भारत सोने केमती पत्रों के लिए पिस्त था संभावई की संसाधन नजराने की रूम में एकटित किया जाते थे नजराना क्या होता है जहां कर नेमित धंग से एकटित किया जाते थे वह नजराना आनेमित रूप से जहां भी संभावई एकटा किया जाता था ऐसे नजराजनाय बिवित पतार्थों के रूम में फ्रेया ऐसे लोगों के लिए जाते थे जो स्विक्षा से इसे देते थे राजदानी में समराट, मैगस्तनी चंदगुप्त के दर्वार में पश्चे मेसिया के युनानी राजा सेलुकस नेकेटर का राजदूद था मैगस्तनीज ने जो कुछ देखा उसका विर्वरण किया है यहाँ उसके विर्वरण का एक अंस दे रहे हैं समराट जनता के सामने आने के अवसर पर सोभा यात्रा के रूम में जसन बनाय जाता था उन्हें एक सौने की पाल्की में ले जाया जाता था उनके अंगरक्चत सौने और चांदी से अलंकरत हातियों पर सवार रहते थे कुछ अंगरक्चत पेड़ों को लेकर चलता थे इन पेड़ों पर पिसिक्षित तोतों का एक जुण रहता था जो समराट के सिर के चारों तरब चक्कल लगाता था राजा सामान था हतियारवन महलाओं से गरे होते थे वे हमेशा इस बास पर डरे रहते थे कहीं कोई उनकी हत्या करने की कौसिश ना करे उनकी खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चकते थे बल भी लगाता दो रात एक ही कमरे में नहीं सोती थे पाटली पुत्र आधुनी पटना के बारे में यह एक विसाल और खुबसूरा नगर है यह एक विसाल प्राची से गिराए जिसमें 570 बुर्ज और 64 द्वार है दो और तीन मंजले वाले घर लकडी और कचीन्टों से बने है राजा का महल भी काट से बनाए जिस पत्तर की नकासी से अलंकित किया गया है यह चारों तरब से वो ध्यानों और चिडियों के लिए बने सब बसेरों से गिराए और अंत में जंगल वाले इलाके आती थी वहां रहने वाले लोग काफी हद तक सुदंत थे उनसे यह उमीद की जाती थी कि अभी मौर यदिकारियों को हाती लगडी मदू और मौम जैसे चीजें ला कर दे असोग एक अनोखा समराथ असोग मौर वेंच का सबसे पिसिद साशकता वह ऐसे पहले सा सकते जिन्होंने अभीलिकों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कौसिस की असोग के ज़्यादा अभीलिक त्राक्रत भासा और ब्रह्मी लिपी में कलेंग योद का बर्डन करता हुआ असोग का एक अभीलिक अपने एक अभीलेकन में असोग ने यह बात कही कि राजा बनने के आठ साल बात मैंने कलेंग बिजय की लगबख डेल लाख लोग बंदी बना लिये गए इसमें एक लाख से भी जाना लोग मारे गए इससे मुझे अपार दुख हुआ क्यों जब किसी सुतंत देश को जीता जाता है तो लाख में लोग मारे जाते हैं और बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं इसमें ब्रमण और सेमण भी मारे जाते हैं जो लोग अपने सगे संबंदियों और मित्तों को बहुत प्यार करते हैं तत्हां दासों मेंत्कों के भी तयाव बान होते हैं बेभी यूद में या तुम्हारे जाते हैं या अपने फीयेजनों को खो देते हैं इसलिए मुझे पश्चाताथ हो रहा है अग मैंने धम पालन करने हैं येवं दूसरों को इसकी सिख्चा देने का निश्चे किया है मैं मानता हूँ कि धम की माद्याम से लोगों का दिल जीतना वलपूरग विजय पाने से जानद अच्छा है मैं एवली एक भविस्थ के लिए एक संदेश के रूम है इसलिए उत्तेश कर लाओ कि मेरे बात मेरे बेटे और पोते भी योद ना करें इसके बदले उन्होंने यह सोचना चाहिए कि धम को कैसा बढ़ाया जाए धम आपका संस्कित धर्म सब्द धर्म का प्राक्तिक रूब है प्राक्तिक रुदू असोग का कलिंग योद कलिंग तटवर्ति उडिशा का प्राची नाम है असे उन्हों असोग ने कलिंग को जीतने के लिए एक योद लड़ा लेकिन योद जलित हेंसा और खून खराबा देखकर उन्हें योद से गितिशना हो गई उन्हों ने नेड़ए लिया कि विभाद वेस्व में कभी युद नहीं करें असोग का धं क्या है असोग के धं में किसी देउता की पूजा अधवा किसी करमकान की आवस्त्ता नहीं थी उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे वेवार की सिक्षा देते हैं वैसी ही यह उनका करता बथा कि अपनी प्रजा को निर्देश दें वे बोद्र के उपदेशों से भी पेरित हुए उत्करेश्टर पॉलिस वाले पत्थर की इस मूर्थी को दें यह आपकी यह बिहार के रामपुर्वा के मैं मिले एक मौर कालीन इस्थम का है अभी इसे राष्टपदी वहमन में रखा गया है या उस समय की मौर्तिकला का एक नबूना है ठीक है आँगे बात करते हैं ऐसी कई समस्या है थी जिनके लिए उनमें संबेदन संबेदना थी उनके समराज में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे इससे कई वार प्रौसियों के भी जगड़े होते रहते थे असोक ने यह मैसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उनका करतब है इसलिए उन्होंने धम महा मात नाम के अधिकारियों की निउक्ति की जो जगय जगय जाकर धम की सिख्छा देते थे इसके अतरिक्त असोक ने अपने कई इस्थानों पर सिलाओं और स्थम्मों पर खुदवाई अधिकारियों को यह निजदेश दिया गया कि विराजा के संदेश को उन लोगों को पढ़ कर सुना जो खुद पढ़ नहीं सकती थे असोक ने धम्मे के विचार को फिसाड़ित करने के लिए सीरिया में सिग्रीस तथा सिलिलिंका में भी दूद बेजे उन्होंने सड़कें बनवाई, कुये कुदवाई, विसराम ग्रह बनवाई इसके अधरेक्ट उन्होंने मनुस्तों बाद जानवरों की चिकिस्सागी विविवस्ता की अपनी प्रजा के लिए असुक की संदिश लोग विवेना उसरों का अनुस्ठान करते हैं उदारण के लिए जब विविमार होते हैं तब उनके बच्चों का विवाई होता है बच्चों के जनम पर जब यात्रा सुण करते हैं तब बित तरह तरह के अनुस्ठान करते हैं एक करमकंड किसी काम के नहीं है इसके वदिले यदि लोग दूसरी रितियों को मानें तो यह जाला फ्ल्दारी होगा ये अन्य पिकार की रितियां क्या हैं? ये हैं अपने दासों अनुपरों के साथ अच्छा बिवार करना बड़ों का आदर करना सभी जीवों पद दया करना ब्रह्मणों तथा सेमणों को दान दिना अपने धम्य की पिसंसा या दूसरों के धम्य की निंदा करना दोनों ही बात गलत है हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए यदि कोई अपने धर्म की बढ़ाई तो दूसरे के धर्म की बुराई करता है तो यह बास्तों में अपने धर्म को नुकसान पहुंचाता है इसलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुक्ष विस्वासों को समझने की कौसिश करते हुए उसका आदर करना चाहिए भारत के पिथम पिधार मंतरी पंडे जवालाल नहरूर ने लिखा है कि उनके धर्मादे आज भी हमसे एक ऐसी वासा में बात करते हैं जिने हम समझ सकते हैं और जिन से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं असोक ने धम के विचार को दूर दूर तक फैलाने के लिए उन बातों को बताया जो आपके अंसार आज भी प्रासंगिक हैं असोक के संदेश उस हिस्सों को बताया जो आज भी प्रासंगिक हैं ब्रह्मी लिफी आध्वनीक बारत की जान्दातली लिफी है पिछले सेक्टो बरसों में ब्रह्मी लिफी से उत्पन्वी यहाँ आख्छर को अलगलग भासाओं की लिफीयों में देख सकते हैं तीर यह आरंभी ब्रह्मी है देवनागरी हिंदी है यह वंगला है मलयालम और है आपका तमिल तीर आपका अन्यत मौर समराज के उभनने से थोड़ा पहले लगवक 2400 पहले 2400 पहले चीन में समराटों ने चीन की दीवार का निर्माट शुरू किया इसे बनाने का उदिश उत्री सीमा की पसूपालक लोगों से रक्षा करना थी अंगली 2000 वरसों तक इस दीवार का निर्माट कारे चलता रहा क्योंकि समराज की सीमा बदती रही है यह दीवार लगवक 6400 किलो मीटर लंबी है तथा यह पत्थर और टींट से बनी है इसकी उपरी सत्य सडक जैसी चौड़ी है इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों को खाम करना पड़ा हर 100 से 200 मीटर की दूरी पर इस पर निगरानी के लिए बोज बने है पड़ोसी देशों के पिती असूप का रविवा चेनी समराटों के रवे से बिन नता तो इसमें हम लोगों ने बात किये ओफ योगी सब्स देखें कौम समराज अधिकारी संदेश बाग प्रांद दम यह आपकी कुश्चन्स हैं देख ली न अभ्यास के लिए ठीक है यह आपकी कुश्चन्स है मौसमराज की सुरुआत 2300 साल पहले शी यह भी आपकी कुछ कुश्चन है यह भी आपकी कुश्चन्स है यह आपका मैप्स क्या बताता है जो इसमें यह लाल रंग है यह मार्ग चीनी सासकों की नियंतर में थी और यह आपका मार्ग कुशानों की नियंतर में थी यह मार्ग मात्पूंड समुद्री मार्ग थी यह आपके मार्ग इरान फारस के सासकों की नियंतर में थी और इन मार्गों पर रोमन सासकों का नियंतर था तुकौन की से है यह आपकी यूरा लंदी है बॉल्गा नदी है यह आपका डॉन नदी है बाल्टिक शाब ब्यापारिक मार्ग है यहीं आपका काला सागर है काकिसस परवत है केस्पियन सागर है आपका फारस की खाड़ी है यहां यहां है आपका यहां यहां तक एसीया लगा हुआ है यहां फिर अपका लाल सागर है यहां एक जम सागर एक जम का समराज है मेव सार्मों से यहां सिकंद्रिया है ठीए फिर आपका यहां उपर यूरोप है ठीए चीनी भारती एरानी अरवी युनानी रोमन व्यापारियों ने इस आधान पतार में भाग किया दश्चन भारत के पतन काली मरेच तथन अन्न मसालों के निर्यात सिद्रश्टी सिम्हत्मूर थे यह है आपका भारत वो महादी उस समय का ठीए पाकिस्तान यह सभी पता है यहां से हिमाले परवत यहां इस सब भारत का ही हिस्सा था वो महादी ठीए मुस्ली वट्रम भारत में पुडू का मुझीरिम बेरी गाजा यह आपकी गंगा नदीव पर सिंदू पाकिस्तान में यह आपका इसी में था यह रपसागर है आंगे किवाल लगवग बाइस सो बस पहले मौसमराज का पतन हुए इसके साथ इस्थान पर साथी अन्न जगयों पर भी कई नए राज्यों का उद्याग हुए पश्च मोत्र में तथा उत्तर भारत की कुछ बागों में करीब एक सो साल तक हिंद यवन राजाओं का सासन आया इसके बाद पश्च मोत्तर उत्तर तथा पश्चमी भारत पर सक्षासक मद्देशियाई लोगों का सासन इस्थाबित हुए इसमें से कुछ राज लगवग 500 बर्स तक टिकी रहे जब तक कि सक्षासकों को गुप्त सासकों ने से पराज़त नहीं मिली पराज़त नहीं मिली सक्षाण के बाद कुसाण आये लगवग 200 बर्स पहले का सासन इस्थाबित हुए इनकी बारे में हम लोग बात करेंगे उत्तर तथा मद्ध भारत के कुछ इलाकों में मौर सैननाइट पुस्ट मित्थ सुंग ने एक राज की स्थापना की यह आपका हिंद यवन सिक्का है यह आपका कुसाण सिक्का है सुंगों के बाद कन तथा कुछ और बंजों का सासन तक चला जब लगभग 1700 बस पहले गुप्त समराज की स्थापना हुई हमने देखा कि पश्टिम भारत के कुछ हिस्सों पर सकों का सासन था वहां पश्टिमी भारत तथा मद्ध भारत पर सासन कर रहे साधवाहन सासकों के साथ इनके कई योग दूए लगभग 2100 साल पहले इस्थापिस साधवाहन राज लगभग 400 साल तक टिकारा लगभग 1700 बस पहले मद्ध तथा पश्टिमी भारत में हुआ काटक बंस का सासन था इस्थापित हुआ यह याद रखना सक सिक्का है यह आपका साध्वाहन सिक्का है इसके अलाबा ओर भी कही रज्ज और आजा थी इसके बारे में में उनके सेकों पांडूली पियों तथा पुस्तकों से पता चलता है इन सब के साथ अनेक ऐसे परिवातन भी हो रहे थे जिन में सामान इस्ति परोसों का महत्वूनी उदालता इनमें किर्सी का प्रिसाल नए सहरों का विकास और दो तथा व्यापार में प्रग्रिती थी व् जमीर के रास्तों की खोज की वहीं पश्चिम एसिया इवरोप पश्चिम एसिया पूर्वी अफीका तथा दच्चिर पूर्वी एसिया कि समुत्री रास्ते भी खुली मंदिरों इस्तूपों तथा अन्यमारतों का नहर्माड हुआ किताबें लिखी हैं साथी विज्ञान खोजाल गाउं आँ पूर्षेश्या खैल दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे हमाणा एक नाम से यो खेल्ष। कि नम से जो आपकी book से इसी के बारे में लोग बात कर रहे हैं तो इसमें हम लोग बात कर चुके थे साथ charger कथै आट भाःव का हमारा चेप्टर है खुषाल गाओं और समध सहर के बारे में मैं जानना है निक् heures खुषाल गाओं और समर्द सहर फिर बोलता हूँ वही कि कख्छा आठ भी तक आप लोग बड़े मन से सुनिए या फिर पढ़िए क्योंकि इसमें जानदा कोई भी ऐसा सब्द नहीं है जो आपको समझना पर ना है और जो ऐसा सब्द है समझना ना है उसे मैं बता दूँगा लेकिन इसमें रटने लाइक औ कोई भी सब्द नहीं है ऐसा कानी की तरह सुनिए से एक दोवा अपने आप किलियर हो जाएगा लोहार की दुकान पर विभाकर विभाकर को काम करते देख रहा था एक छोटी से बैंच पर कोलाडी और हसिया जैसे कुछ औजार बैंचे बैंचने के लिए रखे हुए थी द दाल लग रहा था लोहे और वजार और खिती लोहे के वजार और खिती लोहे का पयोग आज एक आम बात हैं लोहे की चीजह हमारी रोज मरिया की जिंदिगी का हिस्सा बन गहिए तो महाधी में लोहे का पयोग लगबग 3000 साल पहले शुरूबा महापासाण कप्रों में लोहे के वजार और हत्यार बड़ी संख्या में मिले है करीब 2500 2500 वर्स पहले लोहे के वजारों के बढ़ते उपियों कप्रमाड मिलता है इनने में जंगलों को साप करने के लिए कुलहाडियां जुताई के लिए धलों के फाल सामेल है यह है आपके देख रहे है कुलहाडियां यह फाल है किसी उत्फादन बढ़ाने के लिए उठाए गए अनकदम सचाई सम्रत गाओं के बिना राजाओं तथा उनके राज्यों का बने रहना मुस्किल था सचाई भी काफी उपयोगी उपयोगी साबित की इस समय सचाई के लिए नहरें कुए तालाब और किंतिम जलासर बनाएगी लोग इस चार्ट में तुम सचाई से आई परीवातन देखे गए लोगों द्वारा परिस्यम किया गया किसानों को लाब मिला क्योंकि अब उत्वादन की अनिश्टा घटी कर अदा करने के लिए किसानों को उत्वादन बढ़ाना था राजाओं में ने सचाई किये उजनाय बनाई और धाट घच किया राजा को सैना महर किले बनवाने के लिए धन चाहिए था वे किसानों से कर लेती थे इस देखते रहना बात करते हैं गाओं में कौन वहते थे इसो महादीप के दश्चडी तथा उत्री हिस्सों के अधिकांस गाओं में कम से कम तीन तरह की लोग रहती थे ते कौन कौन से तमिल्चित में बड़े वूस्वामी को बिललाला कहा जाता था साधान हलवाओं को उड़वार भूमी हीन को मजदूर दास केड़े सियर और अधीमई कहलाते थे देश के उत्तरी हिस्से में गाओं का बिधान बेखती ग्राम बोजक कहलाता थे अक्सार एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीडियों तक बने रहते थे यानि की यह पद अनुवांसिक था ग्राम बोजक किपद फराम तोर पर गाओं का सबसे बड़ा भूस्वामी होता था साधान था इनकी जमीन पर इनके दास और मजदूर काम करते थे इसके अत्रिक फ्रभावसाली होने क कारण फ्रया राजा भी कर्वसूलने का काम इन्हीं को सौंपते थे नियाजीस का और कभी-कभी पुलिस का काम भी यही करते थे ग्राम बोजकों को के अलावा अन्न सुतंत कर्षक भी होते थे जिन्हें ग्रह पती कहते थे इनमें ज्यादा तर छोटे किसान ही होते इसके कुछ ऐसे इस्तरी पुरुष थे जिनके पास अपनी जमीन नहीं होती थी इसके दास इसन में दास करमकार आते थे जने दूसरों की जमीन पर काम करके अपनी जीव का चलानी पड़ती थी अधीकांस गाउं में लोहार कुमार बढ़ई तथा बोनकर जैसे को सिल्फकार भी र इने संगम इसलिए कहा जाता है क्योंकि मदूरे कि कभीयों के संवेलनों ने इनका संकलन किया गाउं में रहने वाले बालों के जिन तमिल नावों का उल्ले किया गया है वे संगम सायत में पाय जाते हैं नगर क्या कहती है कहानिया लियात्रा विवर्ण मूर्दिकला और प एक चुओं ने इसका संकलंग किया यहां एक जातक कथा दी गई हूँ जिसमें यह बताए गया है कि एक निर्धन किस तरह धीरे-धीरे धनी बना एक निर्धन की चत्राई एक सहर में एक गरीव युवक रहता था उसके पास एक मरे चुओं के अलाव़ा कुछ नहीं था उसने उस चुओं को एक सिक्के में एक बोजनालाय बाले की बिल्ली के लिए बेंद दिया त्रेट दिन बड़ी जोर की यादि आई और राजा का बगीचा तूटी टहनियों और पत्तों से भर गया उसका उनका माली इसे इसाब करने की बास से परेसान हो था युवक ने माली से कहा कि अगर लग्टियां और पत्ते उसे मिल जाए तो वह बगीचे की सफाई कर सकता माली तुरंद मान गया युवक ने पास खेल रहे बच्चों को यह करकर इखटा कर लिया कि पितेक टैनी और पत्ते के बदले उन्हें एक-एक मिठाई मिलेगी देखते ही देखते उन्होंने बगीचे से एक-एक तिन का चुनकर केट के पास इखटा कर दिया तबी उदर स उसने एक और युजना मनाई एक बड़े वरतन में पानी बरकर वह नगर के द्वार पर गया और वहां उसने गास काटने वाले पांसो पांसो किसा लोगों को पानी पिलाया खुसोकर उन लोगों ने कहा कि तुमने हमारे लिए इतना अच्छा काम किया बताओ हम तुमारे उसने कहा मैं आपको यह तब बताऊंगा जब मुझे आपकी सहयता की जरूरत होगी उसके बाद उसने एक व्यापारी से दोस्ती ही एक दिन उस व्यापारी ने बताया कि कल एक घोड़े का व्यापारी पांसो गोड़े के साथ सहर में आ रहा है यह सुनकर उसी वक ने उन घास कातने वालों के पास जाकर कहां किर्पिया तुम सब एक झास का गठर मुझे दू और अपने घास तब तक मत बैंचो जब तक मेरी नमें बहुत जाए उन्होंने उसे घासों के पांसो गठर दे दिय है जब गोड़े के सारी को कहीं भी घास ना मिली तो उसना इस प्र आगे बात करते हैं एक कुश्चन से इन्हें देख ली न इस कहानी में आप व्यक्ति के वेवसाय की सूची बनाओं ठीक है जो जो उसने बिरुक्चाय की बिदेख लिए तैकरो कि का सहर में गागाउं में फिर गा सहर ततंगाउं दोनों में रहती थे गोड़े का बयापारी कहानी कि का यह सकती थी उत्तर के कारण आंगे पराचीन की जीवन के में में कुछ अंन शरोदों से भी पता चल सकता हैं सहरों गाउं या पिर घंगलों के जीवन से जुड़ी घटनाओं को मूर्टी का कलात्मक धंग से उकेरते थे इन मूर्टीं को ऐसी हिमालतों की रेलि पर सजाय जाता था जहां लोग आते थे यह दिल्ली में मिला वले को खड़ापावी जल निकास विवस्था से यह बिनने नीचे आपको यह सांची कि सांची की मूर्तिकला यह मत्यप्रेश के सांची की स्थूम में मूर्तिकला का नमूना है इसमें सहर का जीवन एक अध्रस है सांची इन दीवारों को देख क्या इन इंट की वनी थे रेलिंग्ट यह देख लेना अनेक सहर महाजनपतों की राददानी थे जैसा कि तुमने पड़ा है इन में से कुछ सहर फरकोटों से गरे हुए थे यह क्या कि तुम उपर के चितन में देख रहे हूं इन अनेक सहरों में वल्यकूप मिले हैं यह वल्यकूप गुसल खाने नाली या कूडे दान के लिए प्यूक्त होते थे प्रिया एक बल्यकूप लोगों के घरों में होते थे महलों वाजारों या आम घरों के आउसेज बहुत कम मिले हैं संभावत लगड़ी मिटी या कच्ची इंटे या छपपर से बने होते थे यह होने के कारण यह ज्यादा समय तक टिक नहीं पाई भवे अज़ा ही एक विस्तित विवरन किसी आज्यात युनानी नाविक कार्य जिन पत्रों पर होए गया उन सभी के बारे उसे निलिखा है ठीक है आगे बात करते हैं वेरी गाजा वरुज का युनानी नाम की कान में वेरी गज्या की संक्री खाड़ी में समोधी से आने वाली हो के लिए एक नाव का नाव चलापाना बहुत मुस्किल होता थी राजा के दवारा निकुसल और अनुभवी इस्थानिये मच्वारी यहां जाज ला सकते थी वेरी गाजा में सराप तामा टिन सीजा मुगा पोखराज कपड़े सोने और चांदी के सिक्खों का आयात हुता था हिमाले की जड़ी बूटियां हाती दात गुमेद कार्नी लियन सूती कपड़ा रेसम तथा इत यहां से निर्यात किये जाती थी राजा के लिए ब्यापारी विसेश और बहार लाती थे इनमें चांदी के बतन गायक के सोर सुन्दर और ते अच्छी सराप तथा उत्केष्ट महीन कपड़े सामित थे थी बात कर लेते हैं कुछ आहट सिक्के आहट सिक्के सामनता आयातकार और कभी-कभी वरगाकार या गोल होते थे यह या तो धात धातु की चादर को काटकर या धातु के चट्टे गोलिकाओं से बनाये जाते थे इन सिक्कों पर कुछ लिखा हुआ नहीं था बलकि इन पर कुछ चिन ठप्पे से बनाये जाते थे इसलिए यह आहट सिक्के कहला थे इस सिक्के आपके ओ महादीप के लगवक अधिकान से स पाए जाते थे और इसा की अहरंबिक सदियों का तद एक बिचलन में रहे हैं ठीक बात करते हैं हम लोग सिख्के क्या सिख्के पूरा तक्तों का कुछ इस योग के हजार सिख्के मिले सबसे पुराना आज सिख्के थे आज सिख्के जो करीब 500 साल चले इनका चित नीचे दिया गया है चांदी या सोने के सिख्कों पर विविने आगतियों को आहर्ट कर बनाये जाने के कारण इन्हें आहर्ट सिख्का कहा जाते हैं ठीक है आपके आहर्ट सिख्के बीनमय के अनसादम संगम सायत की इस छोटी सी कविता को पड़ो खेतों के सफेद दान गाड़ियों पर लादे जा रहे हैं नमक के लिए लंबे लंबे रास्ते चांदी सी सफेद रेत पर फुरीवार को समेटे कहीं पीच्छे चूट ना जाए सहरों से नमक की सोधागर के यूँ चले जाने से सरेफ सन्नाटा रहे जाता है समोद्य के किनारे नमक का पहुत जाना उत्वादन होता था ब्यापरी किस चीज में इसका बीनिवाय करते हैं किस इता है यात्रा कर रहे हैं त्यूं देख लिए नमक पर कहानी यह पूं कारणों से मत्वूर थे उधारन के लिए मत्वूरा यह 25-2500 साल से जाना भी समय से एक मत्वूर नगर रहा है क्योंकि यह यातायात और व्यापार के दो मुख रास्तों पर इस्तित्ता इनमें से एक रास्ता उत्तर बश्चन से पूरब की और दूसरा उत्तर से दच्चन क की ओर जाने बाला था सहरों के चारों के लिए बंदी थी इसमें अनिक मंदिर थे आसपास किसान तथा पत्सुपाल सहर में रने बालों के लिए भोजन जुटाते थे मत्वूरा वेहत्रीन मूर्तियां बनाने का कैंद भी था लगवक 200 साल पहले मत्वूरा कुसानों की मत्वूरा में इस्तर खंड़ों तथा मूर्तियों पार अनेक अभिलेक मिले हैं जो इस्तरियों तथा पोरसंद्वारों मठों या मंद्रों को दिये जाने वाले दान का उलिक करते हैं फ्रेया सहर के राजा रानी अधिकारी ब्यापारी तथा सिल्पकार इस पेकार के दान करते थे उधारन के लिए मत्रा के अब लेखों में सुना रहा हूं लोहारों वनकरों टोक्री बनाने हैं बुनने वालों माला बनाने बालों और इत्व बनाने वालों का वो लेख भी मिलता है कि सिल्फ तथा सिल्फ का पूरा तत पूरा स्थलों से सिल्फों के नभूने मिले इनमें मिट्टी के बाव थी फतले और सुंदर बरतन मिले हैं जिने उत्री काले चमकीले पात कहा जाता है क्योंकि ज्यादातर ओह महाधीब के उत्री भाग में मिले उत्री काले चमके पात क्या है एन्वी फी डब्लू ये कठोर चाक निर्मे धातूं की तरह देखने वाले तरह चमकदार काली सतर वाले पात तहीं इसे बनाने के लिए कुमार मिट्टी के बरतनों को भत्तों पर उच्चे तामान पर रखते थे जिसके परडाम सवरोफ इन बरतनों भी बाहरी सतर काली हो जाती थी इन पर एक पत्ली काली रेब लेप भी लगाई जाती थी, जो इस बरतन को सीसे जैसी चमक पिदान करती थी, द्यार आए कि अन्य दूसरे सिल्फों के आउसिस नहीं बचे होंगे, जैसा कि विभिन गिरंथों में हमें पता चलता है, कि कपड़ों का उत्पादन बहुत महत्पूर था, उत्तर में बनार सी वो दच्चन में मदूरे इसके पिसे दिखेंद थी, यहां इस तरी प्रोस दोनों काम करती थी, अनिक सिल्फकार तथा ब्यापारी अपने संग बनाने लगे, जिनने सैनी कहते हैं, क्या अनिक सिल्फकार तथा ब्यापारी अपने संग बनाने लगे, इन संगों को सैनी कहत तरहीं सिल्फ कारों की सेणियों का काम कि सीख्षन देना कच्छा माल उपलब्द कराना तथा तेयार माल का विजरण करना था जबकि व्यापारियों की सेणियां ब्यापार का संचालन करती थी जांडी बैंक्षा जमा रखते थी इन धन का निवेस लाप के लिए किया जाता उससे मिली लाव का कुछ हिस्सा जमा करने वालों को लोटा दिया जाता था या फिर मठ आधि-धारमिक संस्थानों को दिया जाता था सूथ कातने अपन्ने की नियम ए नियम अथ्षास्त के अध्याय साथ में अर्थ-साथ का उले किया गया है चाणक की कि ठीक चंदगुप्त के समयर में चाणक कद्वारा लिखी गई इसमें बार्डन किया गया है कि किस पेकार इट बिसेश पतादिकारी की देख रेक में कारखानों में सूद की कताई उपनाई की जाती थी उन पेड़ों की चाल कफास पटुआ तता सन को तियार करने के काम में विदिभाओं सक्चम अक्चम महिलाओं विखोडियों तता बिद्धा वैस्याओं राजा की आवकास प्राप्त दासियों सेविकाओं और आवकास प्राप्त देवदासियों गो लगाया जाता था इस काम इन्हें अनिक काम और गुडवक्ता और के अनुसार फरीसमिक देना चाहिए जिन महलाओं को बाहर निकलने की अनुमती नहीं थी वे अपनी दासीयों को बेज कर कच्चे माल को मंगवा सकती थी तियार माल उन्हें भीजवा सकती थी वे अपना माल कारखाने तक तड़किस ल के रोशनी रहती थी अगर निरिच्चक उस औरत की तरफ देखता या इधर उधर की बातने करता हो तो उसे सजा मिलनी चाहिए अगर औरत ने अपना काम पूरा नहीं किया तो उसे जुर्माना देना होगा इसके लिए उसका अंगूठा भी काटा जा सकता है आगे बात करते हैं सूप छुनी रेचा अरीका मेडू यह आपका पूरुचेरी में लगबग 2200 से 1900 साल पहले अरीका मेडू का एक पतल था यहां दूर दूर से आये जहाजियों से सामान उतारे जाते थे यहां इटों से बना एक धांचा मिला जो संभावता गोदाम रहा ह हुआ यहां भूमत सागरी अच्छेत के एंपोरा जैसे पात मिले हैं इनमें सराव या तेल जैसे तरल पदात रखे जा सकते हैं इनमें दौनों तरफ से पकड़ने के लिए हत्ते लगे हैं साथी यहां एरेटाइन जैसी मुहरें मुहर लगे लाज चमकदार बरतन भी मिले इनहें इटली के एक सहर के नाम पर एरेटाइन पात के नाम से जाना जाता है इसे मुहर लगे साचे पर गीली चिकनी मिट्टी को दवा कर बनाया जाता था कुछ ऐसे बर्तन भी मिले है जिनका डेजायन तो रॉम का था किंतु यहीं बनाय जाती थे यहां रॉमल लेम सीसे के बर्तन तथा रतन भी मिले साथी छोटे-छोटे कुंड भी मिले जो संभावता कपड़े के रंगाई के पात तु रहे होंगे यहां पर सीसे और अर्द मू पत्फनों से मन की बनाने की परयाप्त साथ भी मिलें अभी लेकत मिट्टी के बरतन कई बरतनों पर ब्रह्म में लीपी में अभी लेक मिलें प्यारम में तमिल भासा के लिए इस लीपी का प्योग किया जाता है इसलिए इने तमिल ब्रह्म में अभी लेक भी कहा जाता है ठीक रॉम यह यूरोप के सबसे पुराने सहर में से एक है रॉम इसका विकास लगवक तभी हुआ जमकांगा के मैदान के सहर बस रहे थे रॉम एक बहुत बड़े समराज की राधा नी था यह यह यूरोप उत्रियपी का तथा पश्चमी एसिया तक फैला हुआ थे इसके सबसे महत्वे सासकों में से एक ऑगस्टस ने करीब 200 साल पहले सासन किया था उसने कहा था कि रॉम इनटों का सहर था जिसे मैंने संग मर्मर का बनवाई अगस्टस उसके बाद के साथ को ने कई मंदिर तता महल भी बनवाई अगस्टस ने बड़े संग रंगमंडल एमफी थेटर बनवाई इनने में चारों तरफ दर्सकों को के बैठने की सेड़ी नुमा जगें होती थी यहां लोग बिबिन पिकार के कालतम देखे सकत थी उन्होंने इसनानगार भी बनवाई जाए इस तरिया था पुर्सों के लिए अलग लग समय निर्दारित थी यहां लोग एक दूसरे से मिलते थे और आराम करते थे बड़े बड़े जलवाही से तू कि जरिये सहर के इसनानगार फबारों और गुसल खानों के लिए पा पता है आपको इन्ही सब्दों की जानकारी हो जाए या हमारी नी नियू जो हमारा मजबूत हो जाए बेस इसलिए इन सब्दों की साल परिवासा में समझाया गया आपको इस चेप्टर नों ठीक है जैसे लोहा कहा मिला क्या काम बढ़ते है फिर आपका यह कुश्चन्स है उनके आंसर्स नेयों आपके अभ्यास के लिए कुश्चन्स दीे गएं लगाते रहें अ क्या आपके कि आए क mesure या दिम ing है कुश्च है तो यह दिये हूई अ ए ता आपका आठ्वा चेप्टर आगए बात करेंगे मत ब्यापारी हमें राजा और तीर्थ ट्यात्री के बा मसकर दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे एंसी आइटी कि छटटबी की हमारा अतीत के नाम से जो अपनी बहुत से उसे देख रहे हैं हमारा अतीत फर्ष्ट ठील तो इसमें अभी तक हम लोग आठ चेप्टर खर्तम कर चुके हैं आठपा चेप्टर आपका खोसाल गा हमांओ और संवद्ध सहर्तर इसमें बात करने वाले हैं वेयापारी ओर राजा और तीर थियात्री ठीक है श्यात्री कि जगनी पहां जगनी अपने गाउं के महले में कि कासद लगाए बैठ इचीद या इस टील के चमकधार बरतन रंग बीरंगी व्लार्टिक говорить सोख रंगों के फूलों के प्रेंटों वाले कपड़े चाबी से निक चलने वाले मज़ेदार खुलोने उसे बहुत अच्छे लगते थे इन चीजों को बेंचने में वाले दुकानदार बसों और ट्रेकों पर आते थे और रात को अपना सामान प्रमेट कर बापास चले जाते थे जगनी को हैरानी होती थी कि ये लोग हमेशा इस तरह क्यों गुमते रहते हैं उसकी मा ने बताया कि लोग वे लोग ब्यापारी हैं वे चीजों को उन जगों से खरीदते हैं जहां ये बनाए जाते हैं फर उन्हें मेलों में बेंचते हैं बात करते हैं ब्यापार और ब्यापारियों के बारे में जाए जैसा कि आपने अध्याय आठ में पढ़ा है कि उ उसुरह बरतन और खास तोर से इनकी कटोरियां तथा थालियां इस महादीब के अनेक पुराश्टलों से मिले हैं सवाल उठता है कि इन जगों पर ये बरतन कैसे पहुंचे होंगे ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि यहां बंते थे वहाँ सब बैपारी इन ले जाकर अलग-अलग जगों पर बेज़ते थे दत्शिन भारति सोना मसाले का खास तोर पर काली मिर्च तथा कीम्ती पत्त्रों के लिए बिसे थे था काली मिर्च की रोमन समराज में इतनी मांगती किसे काली सोने के नाम से जाना जाते थे किसे कादी में रिच्खू ब्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाजों वो सड़कों के रास्ते रोम पहुंचाते थे दच्छिन भारत में ऐसे अनेक रोमन सोनने की सिक्के में लिए इससे यह अंदाजा लगाया जाता है कि उन दिनों रोम के साथ बहुत अच्छे ब्यापार चलता था ब्यापार से जुड़ी एक कविता ब्यापार के फिमाड में संगम कविताओं में भी बिनते हैं नीचे लिखे गई कविता में पूर्वी समुद्र पर इस्तिक्वार पतनपल लाए जाने बाले माल का बर्डन मिलता है समुद्री जहाजों पर लाए गए तेज तर्रार घोड़े गाडियों पर कारीमेज की गठरियां हीमालय से मिले रतन और सोना तच्छन की पाड़ियों से चन्दन की लखडियां दच्छडी सागर के मोती और पूर्वी सागर के मुंगे गंगा और कावेरी की फसलें स्री लंका से आए खाद्यान मैरमार के बने मित्टी के वर्तन और दोरलब कीमती आया कविता में उल्ले के चीजों की एक सूची बनाना है आपको क्या तुम बता सकते हो कि इन चीजों का उप्योग किसलिए किया जाता है ठीकर देख लेना है आगे बात करते हैं ब्यापारियों उन्हें कई समुद्री रास्ते खोजे इन में से कुछ समुद्र के किनारे चलते थे कुछ अरबसागर और बंगल खड़ी पर पार करते थे नाविक मांसोनी हवा का फायदा उठा कर अपनी यत्रा जल्दी पूरी कर लेते थे वे अफीका या अरब के पूर्वी तट से इस महादीब के पश्चमी तट पर पहुचना चाहते थे तो दच्चर पश्चमी मांसोम के साथ चलना प्यारम करते थे इन लंबी यात्राओं के लिए मजबूत जहाजों का निर्मान किया जाते थे थे समुद्री तटों से लगे राच इस महादीब के दच्चडी भाग में बड़ा तटीय फिदे से इन में बहुत से पथार पहार पथार और नदी के मैदान है नदीयों के मैदानी इलाकों में कावेरी का मैदान सबसे उप जाए हुए मैदानी इलाकों तटीय इलाकों की और राजाओं के पास धीरे-धीरे कापी संपत्ती हो सक्ती हो गई थी। संगम में कभीताओं में मुख बेंदार की चैचा मिलती यह तमिल सब्सक्ति जिसका अधूता है मुकिया। इसका फ्युक 3-5 सब फरीवारों के मुक्रियाओं के लिए किया जाता है किया गया है यह हित्थे चोल चेर पानवाद जो करीब 2300-2300 साल पहले दच्छिन भारत में काफी सक्ति साली माने जाते हैं इन तीन मुक्रियाओं के अपने दो सक्ता केंटे इन में से एक तपिये जिसे मैं वो दूसरा अंदरोनी से में इस तरह च्छे केंटों में से दो बहुत मत्पूर थे एक चोलों का पतन पुहार या कावेरी पट्टी नम दूसरा था आपका पान्डेओं का किराधानी मदूरे ये मुकिया लोगों से नेमित करके वज़ाए वो पहारों की मांग करते थे कभी-कभी ये सैनिक अभियानों पर भी निकल पड़ते थे और आस-पास की इलाकों को से सुल्ग-बसूल कर लाते थे इन में से कुछ धनबे अपने पास रख लेते थे बाकी अपने समर्खों नाते रिष्टे राओं सिपहारियों और कभीयों के बीच बाट देते थे अनेक संगम कभीयों ने उन मुकियाओं की पिसंसा में कभी ताय लिखी जो ने कीम्ती जवारात सोने, भोडे, हांती रत या संदर कपड़े दिया करते थे इसके लगभग दो सो बरसों के बाद पश्चिम भारत में सादवाहन नामक राजवन्स का प्रभावपन पड़ गया है सादवाहनों का सबसे प्रोख राजा था गौतमी पुत्य स्री साथ करनी इसके बारे में हमें उसकी मा गौतमी बलसीरी द्वारा दान किये के अब ये कबलेग से पता चलता है और और अन सभी सादवान सासकों के सासक दच्छडापत के स्वामी कहता थे दच्छडापत का साथ दे करते हुँता है दच्छड की और जाने वाला रास्ता होता पूरे दच्छडी छेत के लिए भी यही नाम पिचलत था स्री साथ करणी ने पूरवी पश्चिम तथन दच्छडी तटों पर अपनी सेनाय भी भेजी है बात करते हैं रेसम मार्ट की कहानी कीमती चमकिले रंग और चिकनी मुलायम वनावट की वज़े से रेसमी कपड़े अधिकांस माजमें पहुँ वोल माजन जाते थे रेसमी कपड़ा तैयार करना एक जटिल पिक्री है रेसम के कीटे से कच्छा रेसम निकालकर सूथ कताई होती है और फिर उससे कपड़ा बना जाता है रेसम बनाने की तकनीकी काविस्काद सबसे पहले चीन में करीब साथ हजार साल पहले हुए कहां हुआ चीन में सबसे पहले साथ हजार साल पहले हुए इस तकनीक को उन्होंने हजारों साल तक बाकी दुनिया से छुपाए रखा पर चीन से पैदल गोड़ों या उंटों पर कुछ लोग दूर दूर की जगहों पर जाते थे और अपने साथ रेस्मी कपड़े भी ले जाते थे जिस रास्ते से वे यात्रा करते थे वह रेसमार्ड सिल्क रोट के नाम से पिस्द हो गया कभी कभी चीन के सासक इरान और पर्ष्मी एसिया के सासकों को उफ़ार के तोर पर रेस्मी कपड़े भी बेचते थे यहां से रेसम के बारी में जानकारी और भी पर्ष्म की ओर फैल गई करीब 2000 साथ पहले रोम के सासकों और धनी लोगों की बीच रेसमी कपड़ें पहनने का एक फैसन बन गया इसकी कीमत बहुत ही जानदा होती थी कि यहीं चीन से इसे लाने में दुर्गम पहाड़ी और रेविस्थानी राष्टों से उपकर जाना पड़ता था यहीं नहीं राष्टी के आजपास रहने वारे लोग व्यापारियों से यात्रा सुल्क भी मांगते थे इसमें सिल्क रूट तथा उसकी साखाओं को दिखा रहे हैं कुछ सासक इसके बड़े हिस्सों पर अपना नेंतर करना चाहते थे क्योंकि इस राष्टे पर यात्रा कर रहे व्यापारियों से उन्हें कर्व, सुल्क तथा तोबों के जरिये लाभ मिलता था इसके बदले ये सासक इन व्यापारियों को अपने राज से गुजरने वक्त गुजरते वक्त लुटेरों के आकमर उसमे सुरक्षा करते थे सिल्क रूट पर नेंदर रखने वाले सासकों में सबसे फिसिद कुसाड थे करीब 2000 साल पहले मद्देशिया तथा पश्चमों तर भारत का इनका सासन था फेसावर और मत्वरा इनके दो मुख सक्ती साली कें थे कुसाडों के तक्ष सिला भी इनके ही राजी का हिस्सा था इनके सासनकाल में ही सिल्क रूट की एक साका मद्देशिया से हुपर सिंदू नदी के मुखाने की पत्नों तक जाती थी फिर यहां से जहाजों दोवारा रेसम पश्चिम की ओर रोम समराज तक पहुंचता था इस मुखानेम में सबसे पहले सोने की सिक्चे जारी करने वाले मुखाने की सिल्क रूट पर यात्रा करने वाले ब्यापारी इनका व्यूग किया करते थी अब बात करते हैं बौध धर्म का फिर्षार कुसारों का सबसे फिस्द्र राजा था कनिस्क उसने करीब 1900 साल पहले सासन किया उसने एक बौध परिशत का गठन किया था जिसमें एकत्तित होकर विद्वान मत्वों बैसों पर पिचार विमर्ष करते थे बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित की रचना का कभी अस्वोस कनिस्क के दरवार में रहते थी याद रखना है बुद्ध की जीवनी किसने लिखी है बुद्ध चरित ने एक किसके दरवार में रहते थी कनिस्क की तिम अस्वोस तथा अन्न बौध बिद्वानों ने संस्कित में लिखना सुरू किया था इस समय बौध धर्म की एक नई धारा महायान का भी कास हुआ इसकी दो मुक्विस सिस्ताई थी पहले मूर्थियों में बौध की उपस्ति थी सरफ कुछ संकितों की माद्यम से दर्साई जाती थी मिसाल के तोर पर उनका उनकी निर्वाण प्राप्ती को पीपल के पेड़ की मूर्थी द्वारा दर्साई जाता थी पर अब बुद्ध की पित्माय बनाई जाने लगे इनमें से अधिकांस मत्रा में तो कुछ तक्ष सिला में बनाई जाने लगे दूसरा परिवर्तन था बुद्धी सत्त में आस्थागोलिकर बुद्धी सत्त उन्हें कहते हैं जो ज्ञान प्राप्ती के बाद एकांत हुआस करते हुए ध्यान साधना कर सकते थी लेकिन ऐसा करने के वज़ाए बे लोगों को सिक्षा देने और मदद करने के लिए संसारिक परिवेश में ही रहना ठीक समझने लगी दिरे दिरे बुद्धी सत्त की पूजा कापी लोग पीए हुगी और पूरे मद्धेस या चीन और बाद में कोरिया तथा जापान तक भी फैल गई बहुत धर्म का प्रिशार पश्चमी और दच्च्डी भारत में वहाद जहां बहुत विक्षूम की रहने के लिए पहाड़ों में दरजनों गुफाएं खोदी गई यह आपका सांची के स्थूप पर एक मूर्टी चत यहां इस ब्यक्षोस के नीचे के खादी आसन को दे आगे बात करते हैं लोग इनमें से कुछ गुफाएं राजा और रानियों के आदिस पर बनाई थी तो कुछ ब्यापारियों तुथां क्रिस्त कों द्वारां इनमें से ज्यादा तर गुफाएं पश्च्चिमी घाट के दर्रों के पास बनाई गी थी दक्कन के सहरों और त को फाओं में बादे मठों में विस्तराम के लिए रुखते थे बौत धरम के दश्चिनपूर की ओर स्री लंका में अनमाद थाइलेंड इंडोनेसिया से दश्चिनपूर इसिया के अन्नभावों में फ्यला यह आपका बाय में मत्वरा में बनी बोद्धिकी एक पिदिमा उद्धाय में तक्छला में बनी बोद्धिकी पिदिमा इंचित ते यह है आपकी तुर्वाद नामगवद धरम का आरभिक रूप इस चित में कहीं अधिक पिछले था यह है आपकी कारली की गुफा महराष्ट ते थे यह आपक्तियों की जिग्यासन ब्यापारी काफिलों में तथा जहाजिओं पर दूर दूर तक जाया करती थे बहुत से तीरथयात्री उनके साथ यात्रा पर निकलते थे तीर थेयात्री वेस्थीर पुर्स होते थे जो प्रात्ना के लिए पवित्ति इस्थानों की यात्रा किया करते थे दोदैसो साल पहले भारत आये और उसके करीब पचास साल बाद इत सिंग आया ये सब बुद्ध कि जीवन से जुड़ी जवों और पिसिद्ध मठों को देखने के लिए भारत आये थी लोग इनमें से पितेक तीर्थ यात्री ने अपना यात्रा का बर्डन लिखाए इन्हों अपनी यात्रा के दौरान आई मुश्किलों के बारे में भी लिखाए इन यात्राओं में कई बरस लग जाये करते थे चिन देशों मठों को उन्होंने देखा उनकी बारे में उन्होंने लिखा और उन किताबों के बारे में भी उन्होंने लिखा जिने भी अपने साथ ले की वह ब्यापारियों के एक जहाज पर चड़ा मुस्किल से वो वे दो दिन ही चल पाए थे की समुद्री तूफान में फ़स गए ब्यापारी अपने जहाज को डोगे उने से बचाने के लिए उसमें से अपने माल को फेकने फेक कर जहाज को हलका करने की कौसिश करने लगी थासीयन ने भी अपने सामान को फेक दिया पर अपनी उन पांडूलिक्वियों और बौदी की मूर्तियों को नहीं फेका जिने उसने अपनी भारत यात्रा के दोरान संक्लित की थी अंधता तेरे दिनों के बाद आंधी रुकी उसने समुद्र का वैडन इस पेकार किया समुद्र असी में सूर चांद या तारों का की गती को देखे बिना या पता लगाना असंभव है कि पूर के धर है या पश्चिम किस दिसा में अगर बरसा तो अंधेरा हो तो जहाज को हवा की रूप में ले जाने के अलाबा कोई और चारा नहीं होता जावा पहुंचने में उसे 90 दिन से भी जादा समय लगा वहां हुआ पांच महीने के लिए रुका इसके बाद दूसरे व्यापारी जहास्त में चड़कर हुआ चीन पहुंचा तिर फैस्वेन तेसांग भूब मार्क से उत्तरफश्यम और मद्देसिया होकर चीन बापस ल इन्हें होए 20 गोड़ों पर लाद कर ले गया पर इसमें से 50 पांडूलपियां उस समय खो गई जब सिंदू नदी पार करती है उसकी नाव उलट गई अपने जीवन का बाकी हिस्सा उसने बची हुई पांडूलपियों वर संस्क्रित सिच्चीनी अरवार करने में लगा द नालंदा बिहार में अध्यन किया उसन नालंदा के बारे में इस्पिकार लिखा यहां के सिक्षक एवगता तथा बुद्धी में सबसे आंगे हैं बुद्ध के उप देशों का वगए पूरी इमानदारी से पालन करते हैं मट के नियम कापी सक्त हैं जिने सब को मानना पड पूर करने यहां आते हैं नए आगुंतकों से पहले द्वारपाल की कठें प्रिसन पूंचते हैं उन्हें अंदर जाने के अनुमती तभी मित्ती है जब द्वारपाल को सही उत्तर दे पाते हैं दस में से साथ आठ सही उत्तर नहीं दे पाते हैं भक्ति की सुरुआत भक्त जैसे देवी देवताओं सामिल थे इन देवी देवताओं भी पूजा भक्ती परंपरा के माध्यम से की जाती थी भक्ती उस समय काफी लोग प्रिये परंपरा बन गई किसी देवी या देवता के किती सिद्धा को ही भक्ती कहा जाता है भक्ती का पत सबके लिए फुलाता है चाहे हो अधनी हो या गरी उची जाती का हो या फिर नीचे जाती का भक्ती मार की चचाएं हिंदों के पवित ग्रंत भागवद गीता में की गई है इसमें भगवान किष्ण अपने भगत और मित्त अर्जुन को सभी धर्मों को छोड़कर उनकी सरण में आने का उतिस देते हैं क्योंकि केवल किष्णी अर्जुन को सारी बुराईयों से मुक्ति दिला सकते हैं पूजा के यह रूप धीरे दिर्वेदेश के विवन भागों में फ्यलने लगा यह आपकी वराय के रूम में विश्णु एरन मद्वदेश के कि यह सांदार मूर्ती विश्णु वराय के रूम में है पुराणों के अंसाथ जल में डूबी पितिवी को बचाने के लिए विश्णु ने वराय रूप धारन किया थे यह पितिवी को एक इस्त्री के रूम में दर्सा आए गया है बक्ति मार्ग अपनाने बाले लोग आडंबर के साथ पूजा पार करने के वज़े इस सुर्कपिती लगन और बेक्तिगत पूजा पर जोड़ देते थे बक्ति मार्ग अपनाने बालों का यह मानना है कि अगर अपने अराद्ध देवी या देवताओं कोई सच्चे मन से पूजा की जाए तो वह उसी रूम में दर्स दर्सन देंगे जिसमें भगत उसे देखना चाहिए इसलिए अराद्ध देवी या देवताओं मानों के रूम में भी हो सकते हैं या फिर सिंग पेड या अनकिसी भी रूम में जैसे जैसे इस बिचार को समात्वारा सुखिती मिली कलाकार और देवी देवताओं की एक सिच बढ़कर एक खोबसूरत मूर्थियां तयार करने लगे बग्ती भजत सब्से बनाए जिसका ररत होता है विभाजित करना या है इस्तिदारी जिसका ररत ये है कि भग्ते बगवान और भक्त के बीच परसपर एक अंतरं yapıyorsun भग्ती भगवत या भगवान के पिती जुकाओं है भगवत का एक अरत यह भी है जो अपने एस्वर तथा सुखो भगतों के साथ मारता है यानि भगत या भगवत अपने देवी देवताओं के भग का हिस्था होता है एक भगत द्वारा लिखी गई यह कभीता अधिकांच भगती साहत हमें यही बताते हैं कि धन एस्वर या उ लिखी गई एक कभीता का यह एक अंसें अखपार एक बिल्लाल नट होते यंगों वाला कुष्ट रोगी ब्रहणों की नजर में निचली जाती कभीती कूड़ा करकर बटोर कर अपनी जीव का चलाने वाला इंसान अगर एक लोग भी गंगा को अपनी जटावयू में छिप कि देवताओं का विसेश सम्मान होता था इसलिए विसेश जगाओं पर ही इनकी मूर्तियां को रखा जाता था यह स्थान क्या करेते मंदिर कहलाते थे भक्ति परंपरा ने चित्त कला सिल्वकला और स्थापत कला के मात्यम से अभी व्यक्ति की पेड़ा की हिंदू की तरह सिंदू या इंडस से निकला है हिंदू सब्द हिंडिया सब्द की तरह सिंदू या इंडस से निकला है यह सब्द अरवों तथा इरानियों तो उन लोगों के लिए उपयोप किया जाता था जो सिंदू नदी के पूर में रहते थे यही सब्द उनके धार में विश विश्वास तथा सांस्केतिक परंपरा के लिए भी फ्यक्टो होता था याद रखिए। करीब 200 साल पहले पश्ची मेसिया में एक इसाई धरम का उद्धार्वा इसा मसीह का जनम बेथ लेहम में हुआ जो समय रोमन समराज का इसा था इसा मसीह विश्वास करने का उद्धार्व बताया उनने दूसरों को प्यार देने और उसी तरह दूसरों पर विश्वास करने का उद्धेश दिया जिस तरह हरव बैक्ति दूसरों से प्यार और विश्वास की उम्मीद करता है बाईवल में इसा मसीह के उद्धेश की बातें लिखें होंगे हैं यहाँ इसका एक अंस्त दिया गए है और धीरे-धीरे यह पश्चे मेसिया अफिका ये उरोब में पहल गई इसा मसीख की मित्युक्त के सौ साल नों के अंदर ही भारती और महादीक के पश्चमी तरपत पहले इसाई धरमपिचारक पश्चे मेसिया से आये केरल के इसाईयों को सिरियाई इसाई कहा जाता है क्यों ब्यापारी मुमेंदार रास्ता यामार्ग रेसम कुसान महायान बौद्दीसत थेरवार तीर्थ्यात्री बक्ती ठीक है यह आपके अभ्यास के लिए कुश्चन से वेने भी देख लेना ठीक है एथाप का नौबा चप्टर ती आंगे बात करेंगे नए समराज और दाज जी की बारे में नमस्का दोस्तों तो चली हम लोग बात के रहेंगे एन सी यार्टी कच्छा छटवी की हमारा ती एक के नाम से जो आपकी कुश्च तक है उसी के बारे में हम लोग देख रहें तो लाश्ट लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी इसके व्यापारी और राजा और तीर थी आपरी जो चैप्टर था इससे देखा था इसमें बात करेंगे नए समराज और राज्य की बारे में याद रखिए वह जानदर टेंसल लेने वाली बात नहीं है क्योंकि फिर से बता रहा हूं कि रक्षा आठवी तक इतनी सब्दों में लिखी गई है कि आपको आराम से समझ में आ जाएंगी एक दो बार सौने से या पढ़ने से ठीक जो सब्द नहीं आएंगे वो बता दू के लिए चुनागो उसने सोचा था कि वजसाही बेजबूसा में मूचों पर ताव देते हुए रूप पहले कागज में लिप्टी तलवार कुसांग से पकरकर चहल कर्मी करेगा जरा सोचाओ उसे कितनी हैरानी हुई जब उसे बताया गया कि उसे बैठकर बीड़ा भी अभीता का बाठ पाधकी करना होगा एक संबी तक रांजा कौन हो सकता है वह है अरंवेंद सोचने लग क्या बताती है मैं पिसस्तियां दरसल अरdoorsंद गुप्ध बंस के पिसित्यरा जा समुद्ध समुद्ध गुप्ट के बारे में हमें इलावाद में सोक इस्थम पर खुद एक अभिलेग से पता चलता है कि इसकी रचना समुद्ध गुप्ट के दरवार में कभी वा मंत्री रहे हरी सेंड द्वारा एक काब्व के रूप में किया कि गई थी यह एक विशिष किसम जिस कारत होता है पिसंसा पिसंसा किसी की पिसंसा में लिखा गया कोई बात अब लिए उसी कहते हैं पिसंस्ति अब लिए पिसंस्ति या लिखने का पिचलन पहले भी था जैसा कि आपने अध्याय नौ में गौत्वी पोत्व श्रीव साथ करनी की पिसंस्ति की बारे में प पता थी, कभी ने इसमें राजा की एक युद्धा युद्धों को जीतने वाला राजा, विद्धा एक उत्कृष्ट कभी के रूम में भरपूर पिसंसा की है, यहां तक कि उसे ईसोर के वराबर बताए गया है, फिसस्ति में लंबे लंबे बात की दिये गया है, यहां पैसे एक बात का अंस्ति आगया है नीचे, युद्धा समुद्ध गुद्ध, जिसका सरीर मैदान में कुठारों, कुलाडियों, तीरों, भालों और बर्शों, तलवारों लोहों की गदाओं, नुकिले तीरों, तथा अन्न सेक्टों हत्यारों से, लगे गावत की दाख से, भरे होने के कारण अतिन्त सुन्दर दिखता था, तो ये ये समुद्ध गुद्ध को बहुत बढ़ा के दिखा रहा है, ये बड़न उस राजा की बारे में बताता है, राजा किस पकार योद्ध में लड़ता है, किस पकार वो सक्ति साली था, उसका महिमा मंदल किया जा रहा है, पूर्वी समुद्री तट के साथ साथ एक क्रव में लाग बिंदू देख लीजिए करें प्रमुख नगर और राच फिर बताते हैं यह आपका थानी सोन है यह आपका कंडोल मत्वरा प्रियाग पाटलिकुद नालंदा ओज्यन भरूज यह आपका बल्लवी साथ बहन अजन्ता यहीं महराष्ट अर आप मरावती एहोल चालोग पल्लाव कांची पुरों चोले यहीं मादूरे पांड़क चे ति याद रखना आपको क्या रखना है याद कि पहले उब महादीप भारत एक उब महादीप था इसमें अपका पाकिस्तान भी सामिल था आपका भारत भी सामिल था नेपाल सामिल था गुटान में मलं कि बंगलादिष और श्री लंका इसमें साब्तित कि आवरत में चलिए आप देखती है किम आप तुमने मांचित साथ देखा है तुम्हें पूरवी समुद्धी तड़के साहरी एक रम में लाग बिंदू देखेंगे उसी तरह कुछ छिद में बैंगी और नीले रंग के भी बिंदू देखेंगे यह मांचित इस प्रस्किस्तिक में प्राप्त जानकारियों के आदार पर नाये गया है हरी सेंट चारवेविन पिकार्के राजियाओं और उनके 50EST समुद्धी दूगृत की नीतियों का बर्डन करता हूं मांचित में हरे रंग расс bronze की अनैंसे कोची राद्धानी मांचित पल लालविंदू दिए गया है इन सब नहार जाने पर समुद्ध के सामने समर्पन किया था समुद्ध गुप्त ने उन्हें फिर से सासन करने की अनमती दी थे पड़ोसी देशों का आंतरिक भीरा वैगनी रंग से रंगा हुआ है इसमें असम तटिय बंगाल नैपाल वो उत्तव पश्चिम के कई गड़ या संग आते थे इस समुद्ध गुप सब्सके थे इसमें स्री लंका की सासक भी थे यह उन्होंने समुद्ध गुप्त की अधिनता स्वीकार की अपनी पुत्रियों का विवाय उससे किया यह आप देख रहे होंगे बीड़ा बजाने वाला राज समुद्ध गुप्त के कुछ अन्नकुड़ों कुछ सिक्कों पर दिखाय गया है जैसे इस सिक्के में उन्हें बीड़ा बजाते हुए दिखाय गया है अब बात करते हैं बिक्रम संबत देख लिए तो आंगे देखते हैं अंठावन ईसापूर में कब अंठावन ईसापूर में परम होने बाले बिक्रम संबत को परंपरा गता रूप से गुप्त राजा चंदगुप्त दुतिये के नाम से जुड़ा जाता है और एसा कहा जाता है कि उन्होंने शकों पर विजय के पितिक के रूम में इस संबत की स्थापना की थी दथं विक्रमादित की उपादी धारन की थी छीग來到 वलियां अधिकान्त की सश्तियां सास कों की पूरवजयों के बारें में बताती हैं यर्भी समुद्ध्रमान की पुर्वादा दादा च्पिता और मांता की बारे में की मा कुमार देवी लिच्वी गड़ की थी और पिता चंदगुप्त बंस के पहले सास है जिन्हों ने महाराजा धीराज जैसी बड़ी उपादियां दारन की समुप्त गुप्त ने भी यह उपादी धारन की उसके दादा और परदागा का महाराजा की रूम में भी उल्ले किया ग चंदगुप्त के बारे में हमें उनके बारे बात की सासकों जैसे उनके बेटे चंदगुप्त दुतिये की वंसावली पूरवजों की सूची से भी जानकरी मिलती है इसके बारे में अब लेखों तता सिकों से पता चलता है उन्होंने पश्चिम भारत में से नभीयार में अंतिम सब सासत को परास्त किया बाद में ऐसा विश्वास किया जाने लगा है कि उनका दर्वार बिद्वाने से बराता कभी कालीदास खागोल सास्त्री आरे भट्ट उनकी दर्वार में रहती से इसमाल विशय में जानकारी हैं लोग अध्याय आंगेदेशें के ग्याद हर् एकुटबंस के सासकूं की बारे में अब ली ऐड़ों और सिखों से पता चलता है उसी तरह कुछ अन्य सासकों के बारे में उनकी जीवनी से पता चलता है ऐसा ही एक राजा हर्श बर्धन थे जिन्होंने करीब 1400 साल पहले सासन किया उनके दर्भारी कभी थे वाणबट जिन्होंने संस्कित में उनकी जीवनी हर्श चरित लिखी है किसमें वो आडबट में इसमें हरस की वंसावली देती हुए उनके राजाबन ने तक कप बैडन किया है चीनी तिरित्यात्री स्वेन तेस्यान जिरके बारे में तुमने कप अध्यायनों में पढ़ा है काफी समय के लिए हरस के दरबार मिले उन्होंने वहां से जो कुछ अपने फिता के सबसे बड़े बेटे नहीं थी पर अपने पिता और बड़े भाई की मित्यी हो जाने पर वह थाने सर के राजा बने उनके बहनोई कन्नोच के सासकते जब बंगाल के सासक ने उन्हें माल दिया तो हरस ने कन्नोच को अपने अधीन कर लिया वो बंगाल पर आकमर कर दिया, मगद तथा मंग बंगाल को जीत कर उन्हें पूर में जितनी सफलताएं मिली थी, उतनी सफलताएं अन्न जगों पर नहीं मिली, जब उन्हें नरवदा नदी को पार कर दखन की और आंगे बढ़ने की कौसिस की, तब चालुक नरेश उलकेशन दुदिये ने रोग दिया, किसे हरस को, ठीक है? अब बात करते हैं पल्लो, चालुक और पुलकेशन दुदिये की पिसस्तियां, इस काल में पल्लो और चालुक दख्चिन भारप के सबसे महत्पून राजबंस थे, पल्लों का राज, उनकी राजधानी कांची पुरम के आसपास के छेतरो से लेकर कावे नहीं नदी के डेल्टा तक पहला था, जब दी चालुकों का राजिक किष्णा और तुम भद्दा नदीयों के बीच इस्तिय था, चालुकों की राजधानी एवल थी, याद रखना है, क्या थी? एवल, यह एक पिरमोक व्यापारिक केंद था, धीरे धीरे या एक धार में कैंद भी बन गया, यहां कई मंदिर मिले, पल्ला और चालुक एक दूसरे किसी माओं का अत्तिकिर्मान करते थे, मुक्रूप से राजधानियों को निसाना बनाया जाता था, जो संवर्द सहर थे, इनकी राजधान राजधानिया थी, जो वो संवर्द थे ठीक, पुलकेसन दुतिये सबसे पिसिद्चालुक करा जाते, उनके बारे में हमें उनके दरवारी कभी रवी कीरती द्वारा, रचत पिसस्ति पत्र से पता चलता है, पुलकेसन दुतिये के राज कभी कौंते, दरवारी कभी रवी कीरती, ठीक, उनके पूरवज़ों और खास्तोर से पिछली चार पीडियों के बारे में बताया गया है, पुलकी संदुतियों को अपने चाचार से यह राज मिला था, तर अभी कीरती के नुसार, उन्होंने पूर तथा वश्चिन दोनों समुत्री, तटिये इलाकों में अभियान चलाए, इसके अतरे तो उन्होंन कहना है कि इस पराजय के बाद हरस अभ हरस नहीं रहा, पुलकी संदुतियों ने पल्लाव राजा के उपर भी आक्मन किया, जिसे कांची पुरम की देवार के पीछे सरण लेनी पड़ी, फर चालोकों की बिजय अल्वकालीन थी, लडाई से दोनों बंस, दोल्ला भुतिच पल्लवों और चालोकों को अन्तिता राष्ट कूट तथा चोल वंसों ने समाप्त कर दिया, इसके बारे में हम लोग कच्छा साथ भी की न्सी आएटी में पढ़ेंगे, इन राज्यों का फिसासन कैसे चलता था, पहले के राजाओं की तरह इन राजाओं की लिए भूमी क सबसे महत्पून बना रहा, पिसासन की प्रात्मिक एकाई गाउं थी, लेकिन धीरे धीरे कई नई बदलाव आए, राजाओं ने आर्तिक सामाजिक, राजनितिक या सैन सकती रखने वाले लोगों का समर्थन जुटाने के लिए कई कदम उठाए, उधारन के तौर पर मुख नयाय अधिकारी थे, कभी-कभी एक ही व्यक्ति कई पदों पर कार करता था, जैसे कि हरी सेन, एक महादर ननायक हुने के साथ साथ, कुमारा मात अर्थात एक महत्पून मंत्री, तथा एक संधी विग्रहिक अर्थात योद और सांती के विसें कभी मंत्री था है, यानि ब्यापारियों के काफ लिकाने था, फिथम को लिक अर्थात मुक्ष से लवकार था, कायस्तों यानि की लिपकों के पिर्धान जैसे लोग होती थी, आंगे बात करते हैं, इस तरह की नीतियां कुछ हद तक प्रभाव साली होती थी, पर समय के साथ इन में से कुछ ब प्रगार की सेना, कुछ राजा अभी भी पुराने राजाओं की तरह एक सो संगटे सेना रखते थे, जिसमें हाती रत, गोर्सवार, पैदल सिपाही होते थे, पर इनके साथ साथ कुछ सेनानायक भी होते थे, जो आवस्ता पढ़ने पर राजा कुछ सानिक साहता दिया करत थे, इन सेनानायकों को कोई नेमित बेतन नहीं दिया जाता था, बदले में इन मैंसे कुछ को भूमीदान दिया जाता था, दी गई भूमी से एककर बसूरते थे, जिससे भी सेना तथा गोड़ों की देखवाल करते थे, साथी भी इसके योद्ध के लिए हतियार भी प्रवल होते थे, इस सामंत सुतंत होने की कौसिस करने लगते थे, ठीक, फिर आपका दच्चन के राज्यों में सभाय, फल्वों के अभी लेखों में कई स्थानिय सभाओं की चल्चा मित थी हैं, इन में से एक था ब्रह्मण, ब्रह्मण, ब्रह्मण भू स्वामियों का सं जिसे हम सभा कहते थे सभा, इस सभाय उप संधियों के जरिये से चाहिए, खेती वाड़ी से जोड़े विवे निकाम, सडग, निर्मार, इस्थानिय मंदिरों की देखरे, आधी का काम करती थी, जिन एलाकों के भू स्वामी, ब्रह्मण नहीं थे, वहां और नामग, ग्रा किसे कहते हैं, किस से संबंदित है, तो आपको बता देना है, नगरम व्यापारियों के एक संगठन का नाम था, संभावता इन सभाओं पल, धनी, ततब सकती साली भू स्वामी हैं, और व्यापारियों का नेंतर था, इन में से बहुत सी स्थानिय सभाएं सताबदियों तक क अनने सरोतों से मिलती है, काली दास, अपने नाटकों में राजदर्वार के, जीवन के चितरन के लिए पिसित, इन नाटकों में एक रोजक बात है है, कि राजा और अटिकांच ब्रह्मनों को संस्कृत बोलते हुए दिखाये गया है, जबकि अन लोग तथमहिलाएं प्रा करत बोलते हुए दिखाये, उनका सबसे फिसित नाटक अभिज्यान सकुन्तलम दोसेंथ नामक, एक राजा और संकुन्तला नामक की एक यूगती की तरह्म कहानी है, एक अभिज्यान सकुन्तलम किसका है नाटक, काली दास का याद रखने, इस नाटक में एक गरीव मच्व मानिये, एक मच्वारई को एक कीम्ती अंगूटी मिली, ये अंगूटी राजा ने सकुन्तला को भेंट की थी, पर दुर्गर्णावस उसे एक मच्वारई निगल गई थी, जो मच्वारा इस अंगूटी को लेकर राज महल पहुंचा, तो द्वारपाल ने उस पर चोरी का आरोप लगाया, मुख पुलिस अधिकारी की बहुत बुरी तरह से पेशाया, राजा उस अंगूटी को देखकर बहुत खुश हुआ, उन्होंने मच्वारे को एनाम दिया, फुलिस वाला और द्वारपाल मच्वारे से एनाम का कुछ हिसा हडपने के लिए उसके साथ आने चले, चल पड़े, तो इसमें नया क्या है, देखिए, आज अगर किसी गरीब आदमी को कुछ मिलता है, और वह पुलिस में ख़वर करता है, तो कि आउसके साथ ही इसी तरह का बरताव किया जाएगा, एक पिसिद्ध व्यक्ति का नाम बताव, जिसने प्राकृत में उ प्राकृत में अपने अविलेक लिक्वाए, ठीक, अब चीनी याक्तरी, फास यान का, ध्यान उन लोगों की दुर्गती पर भी गया, जिन्हें उचे और सकती सारी लोग अचूत मानते थी, इन्हें सहरों के बाहर रहना पड़ता था, समझ में आया, बहुत पहले से अगा है करने के लिए ये डंडी के लकडी के टुकडे पर चोट करते रहते थे, ये आवाज सुनकर लोग सतर्प होकर अपने को छू जाने से या किसी भी पकार के संपग से बचाते थे, एक जगए वाडवाट द्वारा अभियान पर निकली राजा की सैना का बड़ा संज आजव सामान लेकर यात्रा करते थे, इनमें हत्यारों के यत्रिक्त रोज मर्रा के उपयोग में आने वाली चीजें, जैसे वरतन असबाब जिसमें सोने की पायदान भी सामिल थे, खाने पीने की सामान, वक्री, हिरन, खरगो, सबजियां, मसाले, आदी सामिल थे, विवेम के साथ साथ संगीतकार और नगाड़े, विगुल तथा बुरही वजाते हुए चलते रहते थे, रास्ते में पढ़ने वाले गाओं वालों को उनका सदकार करना पड़ता थे, वे दही गुल तथा फूलों का उबहार लाते थे, जानवरों को चारा भी देते थे, वे राज वालों को जोपडियां, हाती, कुचल डालते थे, और व्यापारियों के काफ्टलें में जूते बैल, इस हलचल बरे माहुल से डर कर भाग खड़े होते थे, वाड़वक्टर लिखते हैं कि पूरी दुनिया धूल के गयत में डूप जाती थे, इस सम, ठीक? अरव जो मरू भूमी में भी सौस्त रह सकता है, लगवक्ट चौदे सु साल पहले पेगंबर मुहमत ने अरम में इसलाम नामक एक नए धरम की सुरवात की, इसाई धरम की तरह इसलाम से इसलाम ने भी अल्लागों सरुपारी परी माना है, उनके बाद सभी को सामान माना गया है, यहां इसलाम दरम के पवित गरंद कुरान का एक अंस दिखाए है, मुसल्वान इस्तिरियों और पुरसों के लिए विश्वास रखने वाले इस्तिरियों और पुरसों के लिए, बक्ती इस्तिरियों और पुरसों के लिए, सच्चे इस्तियों और पुरसों के लिए धैर और इस्तियों मन के इस्तियों और पुरसों के लिए दान देने वाली इस्तियों और पुरसों के लिए उपहास रखने वाली इस्तियों और पुरसों के लिए अल्ला को हमिशा याद करने बाले इस्त्रियों और पुर्सों के लिए अल्ला ने इन सब के लिए ही छमा और पुर्सकार रखा है अंगले सो सालों के दौरान इसलाम उत्त्रियपी का इस्पैन इरान और भारत में फैल गया अरब नाविक जो उप इस महपदीव की तटीय वर्स्तियों से पहले सही परचे थे अब अपने साथ इन ने धर्मों को भी ले आए अरब की सिपाईयों ने करीब 13 साल पहले सिंध आज का जो पाकिस्तान में को जीता दो इसमें हम लोगों ने क्या-क्या देख लिया सामन्त सभा नग्रम यह आपके कुछ भी कल्पिक कुश्चन्स है अभ्यास के लिए इसकी इन सॉट ले लिए यह आप फिर टेलीगरम पर डाल दूंगा वहां से डाउनलूड करते रहे है तो यह था हमारा नए समराज और राज आंगे अम लोग बात करेंगे इमारते चित किताबों के बारे में ठीक है नमस्कार साथियों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे N-C-E-R-T कर्चा चटवी की हमारा अतीत एक के नाम से जवाब की वोक से उसी के बारे में हम लोग बात कर रहें तो इस में हम लोग 10 चैप्टर कर चुके हैं यह आपकर 11 चैप्टर है इ मालते हैं चित तता किताब हैं देखो वाई मैं तो आप लोगों को एक ही सलाय दूँगा फिर चाहे आप लोग इसे सही समझीए या गलत कि कोई भी बुक सो एक बार नॉर्मलों से पढ़ लिया करिएगा इसे एक पता चल जाता हमें कि इसमें आकर है क्या उसके बाद दिम दिमाग लगाई इसी तरह इसमें आठवी कक्षा आठवी तक की जो भी आपकी एंसी या इटी बुक्स हैं आठवी तक की बहुत ही सिंपल सब्दों में लिखी गई है तो यहां ज्यादा दिमाग लगाने की आपको जरूरत नहीं है तो इसमें यह समझाने की कॉसिस की दिमाग लगाने की जरूरत है इसे तो दो एक दो बार सुनिये या पड़िये खतम हो जाएगा आपका समझ में आ जाएगा मारूत सामी और लोह इस्तम मारूत सामी आज बहुत कुछ था वहियेदार पुलसी में बिठा कर उसका भाई उसे कुतो मीनार दिखाता हुआ फिसित लोह इस्तम के सामने ले आया धोल भरे पत्रीले रास्तों से रेंप के थारे यहां तक आना कापी मुश्किल था अपने इस अनुवाओ को मरूत सामी कभी नहीं बूल पाएगा दातु विज्ञान अब देखिए जिस तरह दातु विज्ञान क्या होती ए इसी तरह समझाने की कौसिस की गई आ फिराचीन भारत की धातु विज्ञान को ने फिस धातु विज्ञान के चित में तिर्मुक इफदा पुरात दात्विक खुदाई ने यह दर्साया है कि अगर की घडपा ववासी कुसल सिल्पी थे उन्हें ताबे की धातु कर्म धातु सोधन की जानकारी थी उन्होंने ताबे और तिन को मिलाकर कासा भी बनाया था जा हडपा ववासी कासे से जुड़े थे वहीं उनके उत्त किस्द किस्म के लोहे का निर्मार करता था खोटा लूँह, पिटवा लूँह और धर्वा लूँह, यह आपका लोहे इस्थम दिल्ली में महरौली में कुत्व मीनार की परीशर में खड़ा यह लोई इस्तम भालतिय सिल्फकारों की कुसलता का एक अधबुत उधारन है इसकी उंचाई 7.2 मीटर इसका बजन है 3 टन से भी जाना इसका निर्मार लगबग 15 साल पहले हुआ इसके बनने की समाई की जानकारी हमें इस पर खुदे अभी लेक से मिलती है इसमें चंद नाम के एक सासा का जिक्र है जो संभावता गुप्त बंस के थे आश्चय की बात है कि इतने वर्सों के बाद भी इसमें जंग नहीं लगी हुए इंट और पत्थ्रों की हमारत हमारे सिल्फकारों की खुसलता कि नमूने इस्तूप जैसे जैसी कुछ हमारतों में देखने को मिलता है इस्तूप का साब्दिकर्द होता है तीला इस्तूप का साब्दिकर्द क्या होता है तीला अब याद रखें यहां देखिए इस्तूप का साब्दिकर्द तीला दिया गया है मतलब तीले से है इनी सब्दों को यहां समझाने की कोशिस किए यहां की तीले बस आपको एक समझना है उन्हीं कर जाना है हाला कि इस तो बिवेनाकार के थे कभी गोल या लंबे तो कभी बड़े या छोटे उन समय एक समानता थी प्रया सभी स्थूपों के वीतर एक छोटा सा डिब्बा रखा रहता था इन डिब्बों में बुद्ध या उनके अनुराईयों के सरीर के जैसे दात, हड़ी या राक या उनके द्वारा फिब्ध कोई चीज या कोई कीमती पत्थर अत्वा सिक्के रखे जात रहते थे जिसे धातू मंजूसा कहते हैं फ्रयारं में किस तो धातू मंजूसा के उपर रखा मिट्टी का टीला होता था बाद में टीले को इंटों से परिक्मा करने के लिए एक बिट्ताकार पत बना होता था जिसे पिदक्षिणा पत कहते हैं इस रास्ते को रेलिंग से घेर दिया जाता था जिसे वेदिका कहते हैं वेदिका में प्रवेश्द्वार बने होते थे रेलिंग तथा तोरण करा मोर्तिकला की सुंदर कलाक्तिय से सजे होते थे यह उपर आपका सांची का महान इस्तूप है कहां है मद्धविदिस में ठीक है अमरावती यहां कभी एक भब इस्तूप हुआ करता था लगभब 2000 साल पहले इस्तूप को सजाने के लिए सिलाओं पर चित्तों केरे गए कई बार पहाडियों को काट कर मूर्तियों तथा चित्रों द्वारा सजाय जाता था इस काल में कुछ आरभ एक हिंदू मंदिरों का निर्माड किया गया इन मंदिरों में विश्णु सिफ तथा दुर्गा जैसी देवी देवताओं की पूजा होती थी मंदिरों का सबसे महत्मुन बाद गरव गरे होता जहां मुख्य देवी या देवताओं की मूर्ति को रखा जाता था इसी इस्थान पर पुरोहे धार्मिक अनुस्टान करते थे और धक्त पूजा करते थे अब सब गरव गरे को एक पवित्थ इस्थान के रूम में दिखाने के लिए यह आपका उत्तर विदेश के बीतर गाओं का एक आरंबीक मंदर है लगभग 15 साल पहले पकी इंट और पत्त्रों से बनाए रहा है और वाई और महावली पुरम का एकास्मिक मंदर है इनमें से पिदेक मंदर एकी विसाल पहाड़ी को उतरास कर बनाए गया है इसलिए इन एकास्म कहा जाता है इंटों से बनाए जाने वाले मंदरों से यह बिल्कुल भिन होती है इंट से बनी इमारतों में नीचे से इंटों की एक तरह जोडते हुए उसे उपर की ओर ले जाते हैं जबकि चट्टा ने तरास कर बनाए जाने वाले मंदरों को पत्थर काटने वा जिसे मंदरों में उसके उपर की काफी मुचाई तक निर्मार किया जाता था जिसे सिखर कहते हैं क्या है यह आपका सिखर सिखर निर्मार के कार के लिए साउधानी से यह उजना बनानी पड़ती थी अधिकतल मंदरों में मंड़क नाम की एक जगह होती थी जहां लोग एकट्टा होता थे, महावली प्रम और इहोल कुरू, इन सहरों में पत्त्रों से बने कुछ उत्रिष्ट मंदिर हैं, इनमें से कुछ यहां दिखाई, यह हैं आपके, इस्तूप और मंदिर किस तरह से बनाये जाते थे, इस्तूप तथा मंदिरों को बनाने की फिक्रिया में कई अवस्थाएं आती थे, इसके लिए कापी धन खरच होता था, इसलिए आम तोर पर राजा या रानी इन्हें बर्माने का निश्य करते थे, पहला काम, अच्छे किस इसम के पत्थर ढूंड कर सिलाखन्नों को खूद कर निकालना होता था, फिर मंदिर या इस्तूप के लिए सोच बिचार करे, तै किये कि इस्तान पर सिलाखन्नों को पहुचाना होता था, यहां पत्थरों को काट छाट कर तरासने के बाद खमों, दीवारों की चौपट, फर्सों तथा छत्तों का आकाय दिया जाता था, इन सब के तैयार हो जाने पर सही स जगयों पर उन्हें लगाना कापी मुश्किल काम था, इस तरह के सांचों का निर्मार करने वाले सिल्फकारों को सारा खर्ष संभोता राजारानी ही देते से, इसके अतरिक तिन इस्तूफों का या मंदरों में आने वाले भक्त जो उपहार अपने साथ लाते थे, उनसे इमारत की सजावटी की जाती थी, जैसे हातिदात का काम क करने वाले सेमकोंस के संगर ने सांची के एक अलंकरत प्रविश द्वार को बनाने का खर्ष दिया था, तोरण, इसके सजावट वर्टी के लिए पैसे देने वाले हो, में ब्यापारी, किर्शक, माला बनाने वाले, इत बनाने वाली लोहा सुनार आदी होते थे, ठीकर, य यह आपका उडिशा का मंदिर है, एक पहाडी को खोद कर इस दो मंजली इमारति को बनाए गए, कंबरेस्ट की प्रिविश द्वारों को द्यान से देखें, इनमें जैन विक्चू रहते थे, ठीकर, यह है हाथ के, राष्टी है संगराला नई दिल्ली में से एक मूर्थी क यह है, जैसे इस तरी पुरुष सामिल थे जनके नाम पर खमों और रेलिंगों तथा दीबारों पर खोदी थे, इसलिए जब तुम इस्थानों को देखने जाओगे तो यहां रखना कि कितने सारे लोग इन्हें बनाने और सजाने में अपना युगदान दिया था, चित कल अजन्ता, यह वह जगह है, जहां कि पहाड़ों में सेगड़ों सालों के द्वारान कई गुफाएं खोदी गई, इनमें से जान्दातर बहुत विक्चुओं के लिए बनाए गए बिहार थे, इनमें से कुछ को चित्रों द्वारां सजाए गया था, यहां इनके कुछ उध द्वारान दिये गए हैं, गुफाओं के अंदर अंधेरा होने की बज़े से, अधिखाज चित मसालों के रोसनी में बनाए गए थे, इन चित्रों के रंग 15 साल बाद भी चमकदार हैं, इन रंग पौधों और तखनेजों से बनाए गए थे, इन महान किर्तियों को बनाने वाले कालाकार आग्यात हैं, आजन दागे चित हैं, ठीक है हैं, पुस्तकों की दुनिया, बात करते हैं, पुस्तकों की दुनिया, इस वगों में कई पिसिद्ध महाकाब्वों की रचना की गई, इन उतकृष्ट रचनाओं में इस तेरी पुरसों की वीर गाताओं तथा देवताओं से जुड़ी कता हैं, करीब 18 से साल पहले एक पिसिद्ध तमिल महाकाब सिल्पी देकारम की रचना इलांगो नामक कभी ने की थी, इसमें कोलं, कोलन नाम के एक ब्याबारी की कहानी है, वह पुहार में रहता था, अपनी पति कन्नगी की उपेक्छा कर, वह एक न कन्नगी पुहार छोड़कर मदूरे चले गए, वहां पांड़ो राजा की दरवारी जोहरी ने कोलन पर चोहरी का जुंटा आ रहुप लगा है, जिस पर राजा ने उसे प्रांड दन दे दिया, कन्नगी जो अभी भी उससे प्रेम करती थी, इस अन्याय के कान दुख और द इस तरह बढ़न किया, ओ मेरा दुख, तो देखो, तुम मुझे ताउना तक नहीं दे सकते, क्या यही है, यही सही है, कि विसुद्ध सौने से भी सुन्दर तुम्हारा सरीर बिना दुला, दूल से सना यूमी पड़ा है, यहां कहा का निया है, कि गोधुली कि स्वर्डिम आभा में फूल माला से डखे, सुन्दर वक्षिस्थल वाले, तुम जमीन पर गिर पड़े हो, मैं अकेली आसा है, और हतास होकर खड़ी हूँ, क्या इस देश में इस तो नहीं है, पर क्या उस इस्थान पर इस तो रह सकते हैं, जहां के राजा की तलवार निर्दोस नाव गंद तुक कि प्राण ले लेती है, क्या इस तो नहीं है, नहीं है, एक और तमिल मा का बैर मड़ी मेख लई, कुकरीब 14 साल पहले सत्त नार द्वारा लेखा गया था, इसमें कोलन तथा मादवी की बेटी की कहानी है, ये रचनायकर कई सदियों पहले ही खो गई थी, उनक जैसे कालिदास संस्कित में अपने अपनी कविताएं लिखते थे, ठीक है, वहा काब, मेख दूत, का एक इस लोग, यहाँ उनकी सबसे पिसित रचना मेख दूत से एक अंस लिया गया है, किनकी कालिदास की, या एक विरही प्रहमी बरसात की बादल को अपना संदेश वाह बनाने की कल्बना करते हैं, देखो इसमें किस तरह कभी ने बादलों को उत्तर की हो ले जाती, ठंडी हवा का बर्डन किया, तुम्हारे बोचारों से मुलायम होट की मिट्टी की भीनी खुसबू से वरें, हातियों की सास में बसी, जंगली गूलर को पकाने वाली, सीतल ब पुरानी कहानियों का संकलब तथा सदक्चन, हिंदु धर्म से जुड़ी कई कहानियां जो पहले से पिछलित में थी, इसी काल में लिखी गई थी, इनमें पुरान भी सामिल है आपका, पुरान का साथिकर्द होता है, प्राचीन या पुरान, पुरान वम विष्णु, दुर्गा, या पारवति, जैसे देवी देवताओं से जुड़ी कहानिया है, इनमें इन देवती, देवी देवताओं की पूजा की विधियां दी गई है, इसके अतरक्टिन में संसार की स्रिष्टी तumes राजाओं के बारे में भी कहानियां दी गई है, अधिकतर पुराण सरल संस्कित इस लोग में लेके गए हैं जिससे सब उन्हें सुन और समझ सकें इस्तरिया और सूध जिन्हें बेद पढ़ने की अनुमती नहीं थी बेबी इसे सुन सकते थे पुराणों का पाथ पुजारी मंदर में किया करते थे जिसे लोग सुनने आते थे दो संस्कित महाकाव एक आपका महाभारत दूसरा रामार्ड लंबे अर्थे से एक लोग पीरी है रहे हैं तुम में से भी कुछ बच्चे इन कहानियों से परचित होंगी कि महाभारत कौर्वों और पांडवों के बीच योद की कहानी है इसे उदकाव इस पुरू बंस की राजधानी अर्ष्टी नापुर्की गद्धी प्राप्त करना था यह कहानी तो बहुत ही पुरानी है पर आज इसे हम जिस रूप में जानते हैं करीब पंदरा सो साल पहले लिखी गई माना जाता है कि पुरानों महाभारत दोनों ही ब्यास नाप के रिसीज ने संकलित किया था महाभारत में ही बगवत गीता भी है जिसके बारी ने तुम कर अब्द्याय आए पढ़ा था आपने ठीक है रामाइड रामाइड की कथा कोसल के राजपुमार राम के बारे में जिसे बाद में लिखित रूप दिया गया संस्कित रामाइड के लेखक बाल मिकी माने जाते है आम लोगों द्वारा कही जाने बाले कहानियों की बात करें तो आम लोग भी कहानी कहते थे कविताओं और गीतों की रचना करते थे, गाते, गाने गाते थे, नाचते थे और नाटकों खुल खेलते थी इनमें से कुछ तो इस समय कि आसपास जातक और पंच्चत की कहानियों की रूम में लिखकर सुरक्चित कर दिये गए जातक कता हैं तो अक्सर इस्तूपों की रेलिंगों तथा अजन्ता के चित्रों में दरसाई जाती है इनमें से एक कहानी अंगलिक्ष्ट पर दी जा रही उसे सुने बंदर राजा की कहानी एक समय बंदरों का एक महान राजा हुआ वह हमाल है पर गंगा के किनारे अपने अस्ती हजा आनुवयाईयूं के साथ रहता था इन सारे बंदरों को एक खा सामके पेड़ के फल बहुत पिरिये थे यह आम बड़े मीठे होते थे इतने स्वायदिश्ट आम धरातल पर नहीं उखते थे एक दिन एक पका हुवा आम गंगा नदी में गिर गए कर बहते बहते वह राण सी पहुंचा उस बगद नदी में वहां का राजा नहा रहा था उसे वह मिला उसे चक्कर हीरा है रहा गया उसने अपने राज के जखलों की देख़बाल करने वालों से कूछा its कि या भे इस पेड को ढूर सकते हैं या नहीं बेराजा को हिमाला की पहाड़ी पर ले गए वहाँ पहुंचकर राजा उसके दरवारियों ने खोब आम खाए राजा में रात में राजा ने देखा कि बंदर भी पके आमों का मज़ा ले रहती राजा को यह बाद बुरी लगी उसने उन्हें माल डालने का फैसला किया बंदरों के राजा ने अपनी प्रजा को बचाने की एक एउजना बनाई उसने आम के पेड की टहनियों को तोड़ कर उन्हें आपस में बांद कर नदी पर एक पुल बनाया इसके एक छोर को वह तब तक पकड़ी रहा जब तक कि उसकी सारी प्रजाने नदी को पार ना कर लिया पर इस प्रयास से वह यतना ठक गया कि मरडा सन्न होकर गेर पड़ा राजा ने जब यह सब दिखा तो उसे उसने बंद राजा को बचाने की काफी कोशिस की हुआ है पर वह सफलना हुआ बंद राजा की मित्वी पर उसे सोक हुआ और राजा ने उसे पूरा समान दिया मद्ध भारत में बहरभूत के एक स्टूप से मिले एक पत्थर उकेरे गए चित वैसे दिखाए गया है देखिए बिग्यान की पुस्त के इस समय गड़े तक तथा खाबोल सास्त्री अरत आरवट्ट ने संस्कित में आरवट्टीम नामक पुस्त की इसमें उसने लिखा है कि दिन और रात पिद्वी के अपनी दुरी पर चक्कर काटने की वज़े से होती है जबकि लगता है कि रोज सूर निकलता और डूपता है उन्होंने गहर के बारे में भी एक विज्ञानिक तर्थ दिया उन्होंने ब्रत की परदी को माप्टें की भी विदी दून निकाली जो लगबक उतनी ही सही है जितनी की आज प्योक्त होने वाली विदी है वारे मिहीर ब्रह्मो गुपत बासकरचार कुछ अन्य गड़तेग और खागुल विता थे जिन्होंने कई होजें की इनके बारे में आप सून क्या है सून अंकों का प्योग पहले से होता रहा था पर अब भारत के गड़तेगों ने सून के लिए एक नए चन्न का विश्कार किया गिंदी किया पदिती अर्वों द्वारा अपनाई गई और तब यूरोब में भी फैल गई आज भी ये पूरी दुनिया में प्रियोग की जाती है आयुबेद अयूरबेद्षा बिख्ञान के उर्दवारत में भी कसिदा रहे पराषिन भारत में आयूरबेयद्वारत के दो पिसेद चक भी में ता ऌल शुसुट यग स्तविह पीस फीए और दिश्म दोर रचanki चर कप सईठा औरह को लोगनी पोस्तर के अपनी रच्णा सुसुक्त सहिता में सुसुक्त ने सलिच चिकिस्था की विदियों का विश्थत बर्डर किया है कागज यज हमारे रोज मरया की जिन्दिगी का हिस्सा बन गया है जो किताब हैं पढ़ते हैं वे कागज पर छपी होती है उसी तरह लिखने के लिए हम कागज का ही प्योग करते हैं कागज का विश्कार करीब 1900 साल पहले काई लून नाम के व्यक्तिन चीन में किया था उसने पौदों के रिसों, कपरों, रस्तियों और पेड़ की छालों को पीट-पीट कर लूगदी बना कर उसे पानी में भगो दिया फिर उस लूगदी को दबा कर उसका पानी निचोड़ा और तब सूखा कर कागज बनाए गया आज भी हाथ से कागज बनाने के लिए इसी बिदी को पनाया जाता है कागज बनाने की तकनीक को सदियों तक गुप्त रखा गया करीब 1400 साल पहले या कूरिया तक पहुँची इसके तुरंद बादी या जापान तक फैल लगी करीब 1800 साल पहले यह बगदाद में भी पहुची फिर बगदाद से यूरोप, अफेका और इसी या के अन भागों में फिली इस महादी में भी कागज की जानकारी बगदास से आई थी इसमें बात की है हम लोग ने उपयोगी सब देखे है इस तो मंदिर चितकला महाकाब कहानी पुराण गड़ित विज्ञान के बारे में आप लोगों को यह अभ्यास पेसन है इन्हें भी देखते रही है टेलीग्राप पर डली हुई है तिकली जो NCEIT थी आपकी कप्चा-атаउ nu जीवन भाग एक वो भी आपकी टेलीग्राम पर डली है और एह हमारा तीथ दोनों आपकी टेलीग्राम पर ड़ ली थी तिथियों पर एक नज़र डाल देते हैं इस पूरी पुष्टक में हमने बर्स 2000 को सुरुवाती बिंदू के रूम में रखकर गटनाओ पिक्रियाओं के होने की अनुमानी तिथियों की जानकारी दे पर अन पुष्टक जो तुम पढ़ते होगे उनमें तिथियां अलग-लग तरह से लिखी हुई हैं इस पुष्टक में तिथियों के पहले करीब या लगवग लिखा गया है जैसे कि पुरा पासाड़ेओं के लिखे गया हैं मेहरगण में किरसी तथा पासुपालन की सुरुवात की ती थी लगवग 6000 एसापूर दी गया है रप्पा की नगरों का विकास लगवग 2700 से 1900 एसापूर के बीच है रगवेत की रचना का लगवग 1500 से 1000 एसापूर में महा जनपदों तथा गंगा की मैदानी एलाखों में नगरों का विकास तथा उपने सद चेंद धरम तथा बौद धरम से जुड़े विचारों का उदय लगवग 500 एसापूर फश्मोत्तर में सिकंदर का अपमण लगवग 327 से 325 एसापूर चंद गुप्त मोर्ग का राजा बनना 321 एसापूर असो का सासंकाल लगवग 272 या 268 एसापूर से 231 एसापूर के वीचरा है संगम साहित की रचना 320 पूर्प से 320 एसापूर तक कनिस्क का सासंकाल 38-100 एसापूर गुप्त समराजी की स्थाप्ना लगवग 320 एसापूर वलिवी की परिशत में चैन साहित का संक्रान लगवग 512 या 521 एसापूर है हैर्स बदन का सासनकाल 66-647 इस वी चीनी यात्री स्वें तेसांग का भारत आगबन 630-643 इस वी पुलके संदुतियस का सासन 609-642 इस वी कुछ घटनाओं के लिए जैसे कि असोग के सासनकाली की सुरुवात की तिथी के रों में तुम्हें एक से अधिक तिथियां देखने को मिल सकती हैं जैसा इसलिए क्योंकि इतिहासकार इस बात पर एकमत नहीं हो पाए कि सही तिथी क्या थी फिसमेवाचक चन्ने के साथ ही द अब जैसा कि आपको बता है जम्मू कस्मी दो भागों में बढ़ गया है 2020 की बात कर रहा हूं करेंट में हम लोग तो यह दो में जम्मू कस्मी है और लंदार फिर आपका यह हिमाचल पिदेश है यहां आपका बता है पी को पीओ के वाला हिससाब का अवगानिस्तान से इस भिहार जहारखंड चत्तिसकर ऊडिसा तेलंगा न आंधर पिदेश माहराष्ट गौँ करुमनाटक केरल त मिलाडु ते यह आपका निचस्तरीलेखा है यहां पुदूचेरी है यहां यहां अमन 150 चेरिव इंडिये से पिदेपदानग यह वंगलादिस है यह आपका बोटान है यह नेपाल है उपर आपका चीन लगा हुआ है और नीचे हम लोगों ने स्री लंका देखी लिए आपको सबसे पहले अपने जितने भी राज चीन एक कंठस्त होना चाहिए याद और पता है इनकी स्तिती भी हमें याद होनी चाहिए क्योंकि कई बार कुश्चन पूँच लेते हैं तो यह थी हमारी कक्छा चटवी की NCEART की हमारा अतीत के नाम से जो आपकी बोक्स है उसे हम लोग complete देख चुक है आगे हम लोग बात करेंगे पिती भी हमारा आवास के बारे में क्या है अंगली NCEART कक्छा चटवी की पिती हमारा आवास के नाम से जो आपकी कुश्च है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे ठीक है